Excellent connection, excellent connection हो गया है क्या? स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है आप सभी का Physics Wallah Foundation YouTube channel पर। आज लेकर के आए हैं भाई आपके लिए वॉरियर का, WARRIOR SERIES का एक और class 10th boards को टारगेट करता हुआ लेक्चर, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं लाइट को, लाइट reflection एंड refraction को। ठीक है जी। तो भाई लाइट, जैसा कि आप सब जानते ही हैं, एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। जितना इंपॉर्टेंस लाइट रख, इलेक्ट्रिसिटी रखता है, उतना ही लाइट भी रखता है, ठीक है ना। तो इस चैप्टर से भी भर भर के सवाल देखने को मिलते हैं। न्यूमेरिकल बेस्ड चैप्टर है तो न्यूमेरिकल सीखने पड़ेंगे, है ना। और न्यूमेरिकल सीखने से पहले आपको सीखनी पड़ेगी साइन कन्वेंशन, और साइन कन्वेंशन सीखने से पहले आपको सीखने पड़ेंगे रे डायग्राम्स, और रे डायग्राम सीखने से पहले आपको सीखने पड़ेंगे रे डायग्राम पर लगने वाले रूल, है ना। तो भाई चैप्टर का नाम है reflection refraction, है ना। reflection और refraction को टारगेट करता हुआ ये लाइट का चैप्टर है, है ना। तो हम लोग लाइट के बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे शुरू में, है ना, थोड़ी सी थ्योरेटिकल बातें करेंगे, उसके बाद हम लोग सीधा जंप करेंगे अपने reflection वाले पार्ट पर, ठीक है ना, और फिर refraction पर, ठीक है। Good evening, good evening, good evening, सभी का स्वागत है, प्रणाम सभी को, सादर नमस्कार। ठीक है, शुरू कर दें, शुरू कर दे तो आग लगा दो फटाफट से। अगर लेक्चर शुरू करवाना है तो कमेंट सेक्शन के अंदर फटाफट से आग लग जानी चाहिए, अभी अभी आग लगानी पड़ेगी। कितने मार्क्स का आता है? 8 नंबर का आता है, लगभग 8 नंबर का, 7-8 नंबर के आसपास का चैप्टर है ये, 25 में से। आग लगवा दो जल्दी से। कितने घंटे क्लास होगी नहीं पता, कोई नहीं जानता, लेकिन हम ज्यादा टाइम बर्बाद नहीं करेंगे, है ना। जितना जल्दी हो सकेगा उतना जल्दी हम लोग खत्म कर देंगे चैप्टर को, ठीक है ना, हर चीज को समझते हुए। अच्छा, ये मैं आपको बता दूं कि सेशन के बीच में ही सवाल हैं और सवालों की प्रैक्टिस क्लास के अंदर ही हो जाएगी, है ना। हम ऐसा ही सेशन लेकर के आते हैं हमेशा, जिसके अंदर हम लोग प्रीवियस ईयर सवाल भी करवा दें, न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस भी क्लास के अंदर ही हो जाए और थ्योरी के कॉन्सेप्ट भी क्लास के अंदर ही दे दिए जाएं आपको, ठीक है। तो आग लग चुकी है, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं फटाफट। हाँ जी, सबसे पहले बात करते हैं कि लाइट होती क्या है। तो लाइट एक एनर्जी की फॉर्म है, सीधी बात बोले तो light is a form of energy. जैसे बहुत सारी एनर्जियां होती हैं, साउंड एनर्जी, ये एनर्जी, वो एनर्जी, न्यूक्लियर एनर्जी, है ना, पोटेंशियल एनर्जी, काइनेटिक, ऐसी है, ऐसी है एक लाइट एनर्जी भी, है ना। लाइट भी क्या है, एक टाइप की एनर्जी है जो क्या करती है, जो हमको देखने की सेंसेशन देती है, है ना, जो हमको इनेबल करती है कि हम अपने आसपास देख सके, enable us to see around us, आसपास की चीजों को देखने का, देखने की हेल्प करती है, इसी को कहते हैं लाइट, ठीक है ना। तो एक एनर्जी की फॉर्म है, ओके जी। और इसको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव भी कहा जाता है, यानी लाइट जो है वो वेव ही है, ठीक है। वेव के फॉर्म में भी लाइट को पढ़ा जाता है और पार्टिकल के फॉर्म में भी लाइट को पढ़ा जाता है। एक्चुअली लाइट के होते हैं डुअल नेचर, LIGHT को दोनों फॉर्म से पढ़ा जाता है, LIGHT को एज अ पार्टिकल भी पढ़ा जाता है और LIGHT को एज अ वेव भी पढ़ा जाता है। अगर कोई आपसे पूछे कि वेव क्या नाम है, अगर वेव है तो उस वेव का क्या नाम है, उस वेव का नाम है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ठीक है। तो LIGHT एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। नेक्स्ट चैप्टर जो होगा human eye and the colourful world, उस चैप्टर के अंदर आपको यह बताया जाएगा कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का कौन सा पार्ट है LIGHT, है ना। तब आपके साथ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का पूरा स्पेक्ट्रम डिस्कस करूंगा मैं, ठीक है, जिसमें गामा भी होगा, एक्सरे भी होगा, माइक्रोवेव भी होगा, रेडियो वेव भी होगा, ठीक है ना। उसके अंदर इंफ्रारेड भी होगा, अल्ट्रावायलेट भी होगा और उसमें विजिबल LIGHT भी होगी, यानी ये वाली LIGHT, ठीक है, जिसका पार्ट है, जिस स्पेक्ट्रम का पार्ट है, वो पूरा स्पेक्ट्रम डिस्कस किया जाएगा। लेकिन उसके लिए आपको एक चैप्टर की वेट करनी पड़ेगी, ह्यूमन आई के अंदर डिस्कस किया जाएगा, टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। तो अगर ये कोई वेव है तो उस वेव का नाम है ईएम वेव, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ठीक है। और अगर LIGHT एक पार्टिकल है तो उस पार्टिकल का नाम क्या है, उस उस पार्टिकल का नाम है फोटोन। हर बच्चा जानता होगा, है ना, हर बच्चा इतना तो जानता ही है कि LIGHT के पार्टिकल को क्या कहते हैं भाई, फोटोन कहते हैं। फोटोन, फोटो मतलब LIGHT ही होता है, है ना, तो बस उसके पार्टिकल को फोटोन कह दिया जाता है, ठीक है, P H O T O N, photon, ठीक है। तो ईएम वेव अगर वेव की फॉर्म में पढ़ना हो तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बोलेंगे, पार्टिकल की फॉर्म में पढ़ना हो तो क्या बोलेंगे, फोटोन बोलेंगे, ठीक है। अच्छा, अब एक कैरेक्टरिस्टिक और सुनो LIGHT का। LIGHT हमेशा सीधी लाइन में चलती है, यानी वो हमेशा दिखाती है rectilinear propagation, rectilinear propagation. Rectilinear propagation का मतलब होता है स्ट्रेट लाइन में चलना। रेक्टिलिनियर प्रोपगेशन का मतलब होता है स्ट्रेट लाइन में चलना, स्ट्रेट लाइन मूवमेंट होना, स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन में क्या करना, मोशन करना, स्ट्रेट लाइन मूवमेंट होती है किसकी, LIGHT की, है ना। जैसे एक रे चलती है ऐसे ऐसे सीधी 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 LIGHT चलेगी हमेशा, ठीक है ना, ऐसे सीधी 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 LIGHT चलेगी, ठीक है जी। तो straight line motion, straight line movement is called rectilinear propagation, ठीक है जी। एक तो हो गई ये बात। दूसरी बात, LIGHT की स्पीड, LIGHT की स्पीड जो होती है, चाहे वो फोटोन हो या वो एक ईएम वेव हो, चाहे आप उसको फोटोन मानो या आप उसको ईएम वेव मानो, या तो आप उसको पार्टिकल बोलो या आप उसको वेव बोलो, उसकी स्पीड थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकंड होती है वैक्यूम में। एयर में भी इतनी होती है लगभग, ठीक है, एयर में भी इतनी होती है, थ्री इंटू टेन की पावर एट। वैक्यूम में देख लो या एयर में देख लो, यही स्पीड होती है, ठीक है ना। और स्पीड को सी से डिनोट करते हैं, सी, ठीक है, सी से डिनोट करते हैं, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकंड, ठीक है, सी से डिनोशन होती है।
सी से डिनोशन होती है, थ्री इंटू टेन की पावर एट। ओके, तो it is an electromagnetic wave that can travel through medium as well as through vacuum. दोनों जगह पर ट्रेवल करती है। ऐसा मत समझना कि वैक्यूम में इतनी स्पीड होती है तो बाकी जगह पर नहीं होती, कुछ ना कुछ स्पीड होती है लेकिन कम होती है। मैक्सिमम स्पीड जो आती है वैक्यूम या एयर में ही आती है ना। This is the maximum speed, ये मैक्सिमम स्पीड है, इससे कमी होगी जहां भी होगी, ठीक है। अगर आप बोलो कांच में ट्रेवल करती है, हाँ करती है, ग्लास के थ्रू भी तो दिखता है हमको, हमें वाटर के थ्रू भी तो दिखता है, ये सब ट्रांसपेरेंट ही तो है। तो जब इनके थ्रू दिखता है यानी इनके थ्रू भी लाइट चल के जाती होगी, इनके आर पार भी लाइट जाती होगी, है ना। तो जब भी मीडियम के आर पार लाइट जाएगी तो भी उसकी स्पीड कुछ ना कुछ होगी, लेकिन इतनी नहीं होगी, थ्री इंटू टेन की पावर एट नहीं होगी, कुछ कम होती है, लेकिन होती तो है, है ना, होती तो है, ठीक है। चलिए आते हैं सीधी बात reflection पर करते हैं, ठीक है ना। reflection of light क्या होता है, तो देखो भाई, it is the bouncing back of light rays on striking the surface. और वो सरफेस कैसा होना चाहिए, वो सरफेस होना चाहिए हार्ड। सबसे पहले तो वो सरफेस भाई ओपेक हो, ठीक है, और दूसरा स्मूथ हो तो बहुत ही बढ़िया। यह एक अच्छे रिफ्लेक्टर की पहचान होती है, एक अच्छे रिफ्लेक्टर की पहचान होती है। कैसा, ओपेसिटी होनी चाहिए अच्छी खासी। ओपेक का मतलब क्या होता है, जिसके आर पार ना दिखता हो, है ना। ओपेक का मतलब होता है जिसके आर पार ना दिखता हो। और दूसरा स्मूथ होना चाहिए, ठीक है ना। क्या रफ होगा तो reflection नहीं होगी क्या, ऐसा नहीं है, लेकिन अच्छी reflection के लिए, बढ़िया reflection के लिए, मस्त reflection के लिए आपको स्मूथ सरफेस भी चाहिए, ठीक है जी। तो क्या लिखा है, bouncing back of light on striking the surface, ठीक है ना। तो भाई मान लो ये कोई सरफेस है, ठीक है ना, मान लेते हैं कि ये कोई सरफेस है, तो इस सरफेस पर आई, इस सरफेस पर लाइट आई, है ना, ये जो लाइट इस पर गिरी, ठीक है, ये जो लाइट इस पर गिरी इसे बोलेंगे इंसिडेंट रे, है ना, पता है ना आपको ये बात, इसे बोलते हैं इंसिडेंट रे, ठीक है ना। और इससे टकरा करके भाग गई, इससे टकरा के भाग गई तो क्या बोलेंगे, इसे बोलेंगे रिफ्लेक्टेड रे। है तो लाइट ही है, तो बेटा लाइट की रही, बस नाम अलग अलग रख दिए, नाम अलग अलग रख दिए, इसका नाम रख दिया इंसिडेंट, इसका नाम रख दिया रिफ्लेक्टेड, ठीक है जी, समझ गए ना। तो इंसिडेंट रे अलग है, रिफ्लेक्टेड रे अलग है, होती लाइट ही है, बस उसके नाम अलग अलग रख दिए, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। आई स्ट्राइक करी और चली गई, है ना। जैसे आप एक बॉल के साथ खेलते हो, आप एक बॉल से खेलते हो, आपने बॉल को फेंक के मारा दीवार पर, टकरा टक्कर मारती है और वापस आती है, बिल्कुल वैसे ही है। लाइट का पार्टिकल भी आएगा, टकराएगा और वापस लौट जाएगा, ठीक है ना, सेम मीडियम में वापस लौट जाना, इसी को बोलते हैं क्या हो जाना, reflection हो जाना। बेस्ट रिफ्लेक्टर किसको बोलोगे, तो बेस्ट रिफ्लेक्टर भाई शाइनी होना चाहिए, शाइन करता हुआ, चमकता हुआ, जैसे कांच होता है, ग्लास, मिरर, मिरर मान लो, मिरर, ग्लास छोड़ दो, मिरर, मिरर कैसा होता है बेटा? शाइनी होता है, है ना। मिरर कैसा होता है? शाइनी होता है। पॉलिश्ड होना चाहिए, पॉलिश का मतलब स्मूथ होना चाहिए, चमकदार पॉलिश्ड होना चाहिए, ठीक है। और तीसरा कैसा? स्मूथ होना चाहिए, ठीक है जी। तो ये कब आएगा? ओपेसिटी आने के बाद आएगा, है ना। ओपेसी, ओपेसिटी होगी तो शाइन भी करेगा, समझ रहे हो इस बात को आप, है ना। तो एक अच्छा रिफ्लेक्टर कैसा होना चाहिए? शाइनी, पॉलिश्ड और स्मूथ होना चाहिए, ठीक है जी। आइए reflection of light का डायग्राम बनाएं। तो भाई डायग्राम के लिए क्या करना है आपने? डायग्राम के लिए आपने सबसे पहले एक ऐसा सरफेस, सीधा सरफेस ले लेना है जो क्या करता हो, रिफ्लेक्ट करता हो, है ना। इसको मिरर मान लो आप, या कोई भी सरफेस मान सकते हो आप, ठीक है ना। ये कोई भी रिफ्लेक्टिंग सरफेस हो सकता है, ठीक है। अब इस रिफ्लेक्टिंग सरफेस के ऊपर क्या गिरा? इस रिफ्लेक्टिंग सरफेस के ऊपर लाइट गिरी, ठीक है जी। तो हम इसे बोलेंगे इंसिडेंट रे, है ना। हम इसको क्या बोलेंगे? हम इसे बोलेंगे इंसिडेंट रे, ठीक है। अब ये इस पॉइंट पर गिरी है, तो बात को समझना, अगर ये इस पॉइंट पर गिरी है तो हम इस पॉइंट से सरफेस के परपेंडिकुलर एक लाइन डालते हैं भाई, ठीक है ना। सरफेस के परपेंडिकुलर क्या डालते हैं? एक लाइन डालते हैं। इस लाइन को बोलेंगे हम लोग एन, एन बोले तो नॉर्मल, एन बोले तो नॉर्मल, ठीक है। और इन दोनों के बीच का जो एंगल होता है वो होता है बेटा angle of incidence, angle I, ठीक है। अब लाइट का खेल ये है कि ये जिस एंगल पर गिरती है ना, ये उसी एंगल से रिफ्लेक्ट भी करती है, ठीक है ना, है ना। जिस एंगल से गिरती है उसी एंगल से क्या करती है, रिफ्लेक्ट भी करती है। तो जो एंगल आई होता है वही एंगल are के बराबर भी होता है, ऐसे, है ना। तो ये वाला एंगल जो होगा this will be angle R, और इस रे का नाम होगा रिफ्लेक्टेड रे आर आर, समझ गए। तो सारी बातें यहां पर लिख रहा हूं। सबसे पहले है I R incident ray, है ना। स्पेलिंग सबकी सही सही लिखनी पड़ेगी भाई, गलत सलत स्पेलिंग मत लिखा करो। मुझे पता है बहुत सारे बच्चे गलत सलत कुछ भी स्पेलिंग लिख देते हैं भाई, नहीं लिखनी, ठीक है। देख दाख के स्पेलिंग लिखनी है ढंग से। एन, एन बोले तो नॉर्मल, नॉर्मल के आगे रे नहीं लगाना, नॉर्मल नॉर्मल है बस, ठीक है। और नॉर्मल क्यों खींचा जाता है? सिर्फ एंगल नापने के लिए। कोई पूछे आपसे भाई नॉर्मल क्यों खींचा, सिर्फ एंगल नपता है उससे और कोई काम नहीं है। नॉर्मल खींचा जाता है केवल एंगल नापने के लिए। इसके बाद एंगल आई, तो एंगल आई होता है एंगल ऑफ इंसिडेंस, है ना। और एंगल are क्या होगा बेटा? एंगल ऑफ reflection, ठीक है जी। अब कानूनों की बात कर ली जाए जरा। ये रहे, ये रहे कानून, ये रहे लॉ। तो इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और normal lie on the same plane, ये सब एक ही प्लेन में लाई करते हैं। प्लेन कौन सा? ये वाला, इसी प्लेन की बात हो रही है, इसी प्लेन पर लाई करते हैं। इंसिडेंट रे यहां गिरी, इधर ही आपने नॉर्मल बनाया और ये चली गई reflected ray, incident ray, reflected ray, angle I, angle R, ठीक है जी। तो इस प्लेन की बात हो रही है, तो incident ray, reflected ray, normal, ये तीनों ही क्या कर रहे हैं भैया, इसी प्लेन पर लाई कर रहे हैं, इसी सरफेस पर लाई कर रहे हैं। प्लेन बोलो सरफेस बोलो, बात एक ही है, है ना। आपको दिख रहा है इसी सरफेस पर ये भी है, ये भी है और ये भी है, इसी सरफेस के साथ चिपके हुए हैं ये, है ना, ऐसा सरफेस है ना, तो इसी के चिपके हुए हैं। एंगल इंसिडेंट रे भी ऐसे है, रिफ्लेक्टेड रे भी ऐसे और नॉर्मल भी ऐसे, सब इसी प्लेन के साथ चिपके हुए हैं, है ना। तो एक ही प्लेन पर क्या करते हैं, लाई करते, ठीक है। और दूसरा क्या हो गया, angle of incidence is always equal to angle of reflection, यानी आई और आर क्या होते हैं, बराबर होते हैं। एंगल आई और आर क्या होंगे, बराबर होंगे, ठीक है जी। इस वाले डायग्राम में भी यही बात हो रही है, ये incident ray, reflected ray, normal है, ये सब एक ही इस वाले प्लेन पर लाई करते हैं। जो बोर्ड बना हुआ है, ये, ये जो प्लेन है, नीचे वाले प्लेन की बात नहीं हो रही है, सरफेस है, ये तो रिफ्लेक्टर है, है ना, ये तो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, इसकी बात नहीं कर रहे, इसकी बात नहीं कर रहे बेटा, ये तो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। हम इस प्लेन की बात कर रहे हैं जिस प्लेन पर ये लाई करती हैं तीनों, incident ray, reflected ray, normal, जिस प्लेन पर लाई करते हैं इस प्लेन की बात हो रही है, ठीक है ना, इस प्लेन की बात हो रही है। और एंगल आई और एंगल आर क्या होंगे, बराबर होंगे, angle I is equal to angle R, ठीक है। ये दो लॉ ध्यान में रखने, आगे बढ़ते हैं, इतना ही है बस, ठीक है। बात करते हैं कि हमको चीजें दिखाई कैसे पड़ती हैं, how do we see things. देखो हमको सिर्फ वही चीज दिखाई पड़ेगी जो लाइट को रिफ्लेक्ट कर पाएगी, जो लाइट को रिफ्लेक्ट नहीं कर सकता हमको दिखाई नहीं पड़ सकता। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल है भाई एयर। क्या आपको एयर दिखती है? क्या आपको एयर के पार्टिकल्स दिखते हैं? क्या आपको पता चलता है कि ये देखो ये ऑक्सीजन का पार्टिकल जा रहा है, ये देखो ये नाइट्रोजन जा रहा है, ये देखो ये हाइड्रोजन जा रहा है, ये कार्बन डाइऑक्साइड उड़ती जा रही है, ऐसे दिखता है क्या? क्यों नहीं दिखते? क्या रीजन है? ये सब एयर के different different particle, different different gases हमको दिखाई नहीं पड़ती, इनविजिबल होती हैं, ये आंखों से दिखाई नहीं पड़ती। क्यों? कारण क्या है? कारण क्या है? एयर दिखाई क्यों नहीं पड़ती बेटा? एयर दिखाई इसलिए नहीं पड़ती क्योंकि पार्टिकल बहुत छोटा है। पार्टिकल इतना छोटा है कि लाइट को रिफ्लेक्ट ही नहीं कर सकता, लाइट को रिफ्लेक्ट ही नहीं कर पाता, है ना। हमको टेबल दिखाई देती है, हमको चेयर दिखाई देती है, हमको पलंग दिखाई देता है, है ना, हमको उसमें नींद भी दिखाई देती है और हम वो नींद ले भी लेते हैं, और फिर नींद आ जाती है तो सपने भी दिखाई देते हैं। तो जो जो चीजें अपने को दिखाई दे रही हैं उसके पीछे कारण क्या है? उसके पीछे कारण है कि वो चीजें लाइट को रिफ्लेक्ट कर सकती हैं तो ही दिखाई पड़ सकती हैं। समझ गए ना? अब ये मेरा हाथ आपको दिखाई इसलिए पड़ रहा है क्योंकि इसके ऊपर लाइट गिर रही है और ये लाइट को रोक भी रहा है, ये लाइट को रोक भी पा रहा है, रिफ्लेक्ट भी कर पा रहा है। तो समझ जाना बात को भाई, ऑब्जेक्ट हमको तभी दिखेगा, ऑब्जेक्ट हमको तभी दिखेगा जब एक लाइट का सोर्स, है ना, जब एक लाइट का सोर्स क्या करेगा भाई, जब एक लाइट का सोर्स लाइट फेंकेगा और वो लाइट टकरा करके ऑब्जर्वर की आंख में जाएगी, है ना। टकरा करके क्या होगा, ऑब्जर्वर की आंख में जाएगी। ध्यान रखना इस बात को, ठीक है। तो हमको कोई भी चीज देखने के लिए वो ऑब्जेक्ट चाहिए जो क्या कर सके, रिफ्लेक्ट कर सके, है ना। Object should be, should be large enough to reflect light, light को रिफ्लेक्ट करने लायक होना चाहिए, ठीक है जी। इतना तो बड़ा हो कि लाइट रिफ्लेक्ट हो सके, ठीक है जी। तो should be large enough to reflect light, इतना बड़ा कम से कम होना चाहिए कि लाइट को क्या कर सके, रिफ्लेक्ट कर सके, ठीक है जी। अच्छा, हमको कलर क्यों दिखते हैं भाई, ये भी सुन लो। अब हमें रंग क्यों दिखाई देते हैं? तो देखो भाई, जो भी रंग हमको दिखाई दे रहा है ना, वो रंग हमारी आंख में छोड़ा गया है। वो रंग हमारी आंख की तरफ क्या किया गया है, छोड़ा गया है। जैसे हमको एक पत्ती दिख रही है हरी, है ना, हमको एक लीफ दिख रही है ग्रीन, क्यों दिख रही है? क्योंकि इस लीफ के पिगमेंट ने, पिगमेंट कौन सा होता है लीफ में, पिगमेंट कौन सा होता है भाई? क्लोरोफिल, पता है ना। लीफ में कौन सा पिगमेंट होता है? क्लोरोफिल। उस क्लोरोफिल ने क्या किया, उस क्लोरोफिल ने हरा रंग छोड़ दिया, बाकी सब रख लिए, ठीक है, बाकी सब एब्जॉर्ब कर लिए, सिर्फ ग्रीन कलर क्या कर दिया, रिफ्लेक्ट कर दिया। तो हमें जो रंग दिखते हैं वो भी reflection की वजह से दिखते हैं, समझ गए ना। जो रंग हमको दिखाई पड़ रहे हैं वो भी reflection के कारण से, जो चीजों की शेप दिखाई दे रही है, साइज दिखाई दे रहा है, बनावट दिखाई दे रही है, चमक दिखाई दे रही है, ये सब भी किस लिए? reflection की वजह से। और रंग दिखाई दे रहा है वो भी किस लिए? reflection की वजह से। समझे बात को? तो होता क्या है कि सारी लाइट आती है, देखो व्हाइट लाइट कमिंग इन, और व्हाइट लाइट का मतलब होता है ऑल कलर्स, व्हाइट लाइट का मतलब होता है सभी के सभी रंग। तो सब के सब रंग आ रहे हैं बेटा, बात को समझ लेना, सारे के सारे रंग आ रहे हैं, लेकिन हरा रंग ही है जो आंख में छोड़ा गया, बाकी सब रंग रख लिए गए, है ना। इस बात को लिख देता हूं, all colours are absorbed except green. सबके सब रंग क्या कर लिए गए, एब्जॉर्ब कर लिए गए, केवल ग्रीन छोड़ दिया गया है ना, एक्सेप्ट ग्रीन, ठीक है ना। ग्रीन इज रिफ्लेक्टेड अवे, तो इसलिए हरे रंग की पत्ती दिखाई दे रही है, समझ गए ना। अब आपके पास अगर नीले रंग के जूते हैं, अगर आपके पास, आपके पास हो सकता है येलो कलर की सॉक्स हो, हो सकता है आपके पास कोई जैकेट हो जो लाल रंग की हो, वो क्यों लाल है, वो क्यों लाल दिखाई दे रही है? क्योंकि लाल छोड़ रही है।
लाल उसने आपकी आंख में छोड़ दिया, बाकी सब रख लिए, ठीक है ना। अगर जूते नीले दिखाई दे रहे हैं तो इसका मतलब नीला रंग आपकी आंख में छोड़ दिया, बाकी रख लिए, बाकी सब एब्जॉर्ब कर लिए, केवल नीला आपकी आंख में फेंक के मारा उसने। समझ गए बात को, क्लियर है ना? तो जो भी रंग आपको दिखाई दे रहा है समझ लो आपकी आंख में आ रहा है, वो वो आपकी आंख में फेंक दिया, बाकी सब रख लिए, ठीक है। इसलिए हमको कोई भी रंग दिखाई देता है। आइए बात करते हैं, reflection के लिए चाहिए होते हैं हमको मिरर, है ना। तो दो टाइप के मिरर आपने पढ़ने हैं, एक होता है प्लेन, दूसरा होता है स्फेरिकल। और स्फेरिकल में भी फिर दो टाइप है। कौन कौन से दो टाइप के हैं भाई? स्फेरिकल में भी कौन कौन से टाइप के आते हैं? एक आता है कॉन्केव, है ना, और एक आता है कॉन्वेक्स, ठीक है ना। ये दो टाइप के मिरर आपको देखने को मिलते हैं, कॉन्केव और कॉन्वेक्स, ठीक है ना। ये रहा कॉन्केव और ये रहा कॉन्वेक्स। शक्ल देख लो एक बार दोनों की, मैं साइड हो जाता हूं, देख लो आराम से। कॉन्केव कौन सा होता है? Is that which reflection occurs through inner surface of the mirror. Mirror का अंदरूनी भाग है। मेरा हाथ देखो जरा, मेरा हाथ देखो जरा, कोबरा जैसा लग रहा होगा, है ना, सांप जैसा। तो ये जो कोबरा का ये वाला जो हिस्सा है ना, जहां से उसकी वो सुंदरता सी दिखती है, है क्या नहीं, ये वाला जो हिस्सा है इसे बोलते हैं कॉन्केव सरफेस, इनर सरफेस। ये इनर पार्ट है, ये आउटर पार्ट हो गया, है ना, ये वाला आउटर पार्ट हो गया, ये वाला क्या हो गया, इनर पार्ट हो गया। सही बात है ना। तो इनर पार्ट से अगर reflection होगी उसे बोलेंगे कॉन्केव, और आउटर पार्ट से अगर reflection होगी तो उसे बोलेंगे क्या, उसे बोलेंगे कॉन्वेक्स, है ना। जैसे चम्मच का, चम्मच का जो ये वाला साइड होगा वो भी शाइनी होता है, और ये पीछे वाला साइड भी क्या होता है, शाइनी होता है। तो चम्मच एक बहुत बढ़िया एग्जांपल है दोनों मिरर का। अगर नया नया चम्मच है, अभी घिसा नहीं है, रगड़ा नहीं है, है ना, एकदम नया नया निकाल के लाए हो क्रॉकरी सेट में से, ठीक है ना, स्टील वाला होना चाहिए, लेकिन कहीं कांच का ले आओ, वो तो आर पार हो जाएगा फिर, है ना, वो तो लेंस बन गया, ठीक है। मिरर देखना हो तो फिर स्टील वाला चम्मच लेके आओ, उस स्टील वाले चम्मच का जो ये वाला इनर वाला भाग होगा वो कॉन्केव मिरर का काम करेगा, और जो बाहर वाला पार्ट होगा ये वाला पार्ट, ये कॉन्वेक्स मिरर का काम करेगा, है ना। देखो आउटर सरफेस से reflection होती है, है ना, और यहां पर इनर सरफेस से reflection होती है, ये फर्क है दोनों के अंदर, ठीक है। आगे बढ़ चलते हैं भाई। दो प्रकार की इमेज होती है बेटा, दो टाइप की इमेज होती है, एक होती है रियल इमेज और एक होती है वर्चुअल इमेज, ठीक है। दो टाइप की इमेजेस होती हैं, एक होती है रियल और एक होती है वर्चुअल। आइए समझते हैं कि रियल क्या होता है और वर्चुअल क्या होता है, ठीक है। देखो सबसे पहले यह समझो कि इमेज क्या होता है, उसके बाद समझते हैं रियल वर्चुअल में क्या फर्क है। पहले यह समझो कि इमेज क्या चीज होती है। देखो इमेज जुड़ी होती है रिफ्लेक्टेड रेज से, associated with रिफ्लेक्टेड रेज। हमेशा ध्यान रखना बेटा, इमेज का जुड़ाव किससे होता है? रिफ्लेक्टेड रेज से होता है, ठीक है ना। अब अगर रिफ्लेक्टेड रेज, अगर रिफ्लेक्टेड रेज रियल में मीट कर जाए, है ना, मान लो कहीं से एक रिफ्लेक्टेड रे आ रही है, है ना, और कहीं और से भी आ रही है, है ना, और इसको मैंने आगे खींचा, आगे खींचा, ओहो हो, यहां मिल गई, यहां मिल गई, तो जहां भी मिलेगी ना वहीं पर बन जाएगी रियल इमेज, क्योंकि रियली में मीट कर रही है। समझ रहे हो ना बात को? जहां भी रियल में मीट करेगी वहां क्या बन जाएगी? रियल इमेज बन जाएगी। सिंपल बात है, है ना। एक ये रिफ्लेक्टेड रे आई कहीं से चल के, और कहीं से चल के ये रिफ्लेक्टेड रे आई, ठीक है, टक्कर खा के आई है, और जहां भी कहीं रियल में मीट कर गई वहां बन जाएगी क्या? रियल इमेज, है ना। अब वर्चुअल भी बताऊंगा, पहले रियल समझ लो। Real image is that which is formed when reflected rays actually meet. किसी सर्टेन पॉइंट पर आकर के एक्चुअल में मीट कर गई हो, सचमुच में मीट कर गई हो, उसे उस पॉइंट पर क्या बन जाएगी? रियल इमेज बन जाएगी, ठीक है ना। ये हमेशा इन्वर्टेड होती है। आपके सिलेबस में रियल के साथ इन्वर्टेड फिक्स है, तो आपने याद कर लेना है। मैं तो कहता हूं भाई रट्टा ही मार लो। रियल के साथ इन्वर्टेड क्या है? इन्वर्टेड का मतलब क्या होता है कि भाई आपका ऑब्जेक्ट खड़ा है ऐसे, लेकिन इमेज बनी ऐसे, इसे बोलते हैं इन्वर्ट हो जाना। समझ गए ना? ऑब्जेक्ट ऐसे है और इमेज ऐसे है, ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ और इमेज नीचे की तरफ, इसे बोलते हैं इन्वर्ट हो जाना, ठीक है जी। तो रियल इमेज हमेशा क्या होती है? इन्वर्टेड ही आएगी आपके सिलेबस में, ठीक है। It can be obtained on screen, उसे स्क्रीन पर ऑब्टेन किया जा सकता है, है ना, हवा में नहीं बनती। बोलते हैं कि रियल इमेज हवा में नहीं बनेगी, उसके लिए आपको स्क्रीन रखनी पड़ेगी। स्क्रीन क्या हो सकती है भाई? कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। यहां हाथ रख लो, हाथ पे छपेगी, दीवार होगी दीवार पे छपेगी, पेपर रख लो पेपर पे छपेगी, कपड़ा रख लो कपड़े पे छपेगी, समझ गए ना। कुछ ना कुछ स्क्रीन रखनी पड़ेगी जिसके ऊपर ये छपे। रियल इमेज के साथ ये दिक्कत है, रियल इमेज के साथ ये दिक्कत है कि उसको क्या चाहिए, उसको स्क्रीन चाहिए। जैसे आप सिनेमा हॉल में गए होगे कभी ना कभी मूवी देखने के लिए, है ना, तो बोलते ना बड़े पर्दे पर देखने गए हैं, बड़े पर्दे पर देखने को मिल रहा। बड़ा पर्दा क्या होता है? वो बड़ा पर्दा ही है स्क्रीन, जिस पर आकर के क्या गिरती है? रियल इमेज गिरती है, समझ गए ना। तो रियल इमेज कहां बन रही होती है? बड़े पर्दे पर बन रही होती है। बोलते ना सिल्वर स्क्रीन, स्क्रीनिंग हो रही है, है ना। तो वो क्या है, वो, वो उस, उस स्क्रीन के ऊपर आकर के क्या बन रही होती है? रियल इमेज बन रही होती है। ऐसे ही बनती है, रेज आके मीट करेंगी, रियली में मीट करेंगी, है ना। और वहीं पर रखनी पड़ेगी आपको स्क्रीन। तो यहां पर स्क्रीन रख लो, है ना, यहां पर क्या रख लो, यहां पर स्क्रीन रख लो, बस यही बन जाएगी, यही बन जाएगी इमेज। यहां, यहां दिखनी चालू हो जाएगी इमेज आपको, समझ गए ना? हमारी आंख की जो रेटिना है ना, जो आंख की रेटिना होती है, वो भी स्क्रीन का ही काम कर रही है। सारे के सारे ऑब्जेक्ट आके कहां बनते हैं? हमारे रेटिना पर छपते हैं आके, हाँ कि ना, है ना? आप इस टाइम पर मुझे देख रहे हो तो मेरी ये शक्ल इस टाइम पे आपकी रेटिना पर छप रही है, है ना? अगर आप अपने आसपास देखो, पंखा देखो, टीवी देखो, लाइट देखो, टेबल देखो, चेयर देखो, पलंग देखो, दीवार देखो, ये सबका सब कहां छपेगा? ये सबका सब आपके रेटिना पर जाके छपेगा। तो रेटिना पर भी क्या बनती है बेटा? रियल इमेज ही बनती है, ठीक है ना? रेटिना पर भी क्या बनती है? रियल इमेज ही बनती है। तो आपकी जो आंख की रेटिना है वो भी क्या है? स्क्रीन का काम कर रही है, ठीक है जी। वो भी क्या कर रही होती है? स्क्रीन का काम कर रही होती है। आइए चलते हैं वर्चुअल इमेज की चर्चा कर रहे हैं। What is virtual image? Virtual image क्या होता है भाई? वर्चुअल इमेज ऐसी रेस से मिलके है तो रिफ्लेक्टेड ही है, तो इमेज ही ना बेटा, है तो इमेज ही ना। तो जुड़ी किससे होगी? जुड़ी तो आर आर से ही होगी, यानी रिफ्लेक्टेड रेस से ही जुड़ी होगी, लेकिन वो रिफ्लेक्टेड रेज एक्चुअल में मीट नहीं करनी चाहिए। तो फिर सर कैसे मीट करनी चाहिए? अरे एक्चुअल में मीट नहीं करेगी तो फिर कैसे बनेगी? तो भाई वो ऐसे बननी चाहिए, ऐसे बननी चाहिए कि मान लो, मान लो एक रिफ्लेक्टेड रे ऐसे जा रही है, ठीक है, एक रिफ्लेक्टेड रे ऐसे जा रही है और दूसरी रिफ्लेक्टेड रे ऐसे जा रही है, समझ गए, एक दूसरे से दूर है ना। एक रिफ्लेक्टेड रे वहां जा रही है, एक वहां जा रही है, और खींचूंगा इसको भी और खींचूंगा, कभी बनेगी क्या? कभी नहीं बनेगी। कभी मीट करेगी क्या? कभी नहीं करेगी, है ना। तो अगर मीट कर जाती तो तो रियल बनती ना, अगर ये मीट कर जाती तो तो रियल बनती ना, रियल नहीं बनी। हुआ क्या, आपने इसको भी पीछे खींचा और इसको भी पीछे खींचा, तो यहां मीट कर रही है, देख लो, दिख रही है, इसको भी पीछे खींचो, इसको पीछे खींचो। ये आपने क्या किया, ये एक्चुअल में मीटिंग नहीं हुई है, है ना, ये एक्सटेंड करके मीटिंग करवाई गई है। अरे बोलो, क्या ये एक्चुअल में मीट कर रही है क्या? नहीं, एक रे वहां निकल गई, एक रे वहां निकल गई, एक्चुअल में मीटिंग कहां हुई है ये, है ना। इसे बोलते हैं कि यहां पर मीट हुई लगती है, appear to meet. Actual meeting नहीं बोलेंगे इसको, इसे बोलेंगे अपीयर टू मीट। ऐसा लग रहा है कि मीट कर रही है, है ना। देखो, is that which is formed when reflected rays do not meet actually but appear to meet at certain point. ऐसा लगता है कि मिल रही है, है ना, ऐसा फील हो रहा है, ऐसा लगता है कि यहां पर क्या कर रही है, मिल रही है, तो इसको पीछे और पीछे एक्सटेंड करके बनाया जाता है, ठीक है, एक्सटेंड करके बनाई जाती है, वर्चुअल इमेज कहलाती है। एक्सटेंड करके बनाई जाती है तो वर्चुअल इमेज कहलाती है, ठीक है जी। हमेशा इरेक्ट होगी आपके सिलेबस के हिसाब से, रियल के साथ इन्वर्टेड जुड़ा है, वर्चुअल के साथ इरेक्ट जुड़ा है। अभी याद दिलवा रहा हूं, रियल के साथ इन्वर्टेड आएगा, वर्चुअल के साथ इरेक्ट आएगा। इरेक्ट का मतलब क्या होता है कि भाई अगर आपका ऑब्जेक्ट ऐसे सीधा खड़ा है तो इमेज भी सीधी खड़ी है, इसे बोलते हैं इरेक्ट होना। ऑब्जेक्ट भी ऊपर की तरफ ही है तो इमेज भी कहां है, ऊपर की तरफ ही होती है, इसे बोलते हैं इरेक्ट। इरेक्ट मतलब सीधा खड़ा होना, ठीक है। It can be obtained on screen, it can not be obtained on screen होना चाहिए यहां पर, ठीक है ना। इसके लिए स्क्रीन की जरूरत नहीं है, ये मिरर के थ्रू दिखती है, हमेशा ध्यान रखना। ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस के थ्रू दिखेगी, ये मिरर के अंदर बनती है, ये मिरर से बाहर नहीं आती। इसके लिए स्क्रीन की जरूरत नहीं है, ये मिरर के थ्रू दिखेगी आपको या लेंस के थ्रू दिखेगी आपको, इसके लिए स्क्रीन रखने की जरूरत नहीं होती है, है ना। तो it can not be obtained on screen, screen is not required. सीधी बात बोलूं, screen is not required, screen is not required. Virtual image देखने के लिए स्क्रीन की जरूरत नहीं है, है ना। थ्रू दिखेगी, मिरर के थ्रू दिखेगी, लेंस के। ओके जी, तो ये थी वर्चुअल इमेज की बातें और वो थी रियल इमेज की बातें। चलिए प्लेन मिरर से, प्लेन मिरर से कैसे इमेज बनती है बात करते हैं। देखो भाई डायग्राम सुनो, क्या डायग्राम सीखना पड़ेगा आपको, डायग्राम सीखना पड़ेगा। ये मैंने एक प्लेन मिरर लिया है, इसके पीछे जो ये हैचिंग कर रहा हूं, हैचिंग बोलते हैं इसको। ये जो हैचिंग हो रही है, हैचिंग होता है वो अंडे सेकना, जो मुर्गी अंडे सेकती है उसको भी हैच करना बोलते हैं। तो ये वो वाली हैचिंग नहीं है, ये इसको भी हैचिंग ही बोलते हैं ड्राइंग में, है ना। तो क्या कर रहा हूं, हैचिंग कर रहा हूं। ये जो मैंने पीछे शेड बनाया है, है ना, ये होता है पॉलिश दिखाने का तरीका, ये होता है पॉलिश दिखाने का तरीका कि भाई पीछे क्या कर रखा है, पॉलिशिंग कर रखी है, ठीक है। तो इस मिरर के सामने हम एक ऑब्जेक्ट रखेंगे, ठीक है। इस मिरर के सामने क्या रखेंगे, एक ऑब्जेक्ट रखेंगे। आइए रखें, आइए रखें एक बढ़िया सा ऑब्जेक्ट इसके सामने, ये रहा, ठीक है जी, ये रहा बढ़िया सा ऑब्जेक्ट। ओके, अब सुनो होगा क्या, हम इस ऑब्जेक्ट के सर से, हेड से, इस ऑब्जेक्ट के हेड से दो रे निकालेंगे। क्यों? क्योंकि भाई दो रे ही मीट कर जाएं बहुत है, तीन तो करवा ही लोगे, चार भी करवा लोगे, लेकिन कम से कम कितनी रे चाहिए, दो चाहिए इमेज बनाने के लिए, है ना। आपने देखा एक्चुअल मीट करवाने के लिए भी दो रे चाहिए और अपीयर टू मीट करवाने यानी वर्चुअल इमेज बनाने के लिए भी क्या चाहिए, दो ही रे चाहिए। तो इसलिए अपने को क्या करना होता है, दो रे निकालनी होती है, है ना। समझ गए ना लॉजिक, समझ गए ना। दो रे निकालने के पीछे लॉजिक क्या है कि दो रे से काम चल जाएगा, एक से नहीं चलेगा। तीन से तो बढ़िया और चल जाएगा, चार से और बढ़िया चल जाएगा, लेकिन दो काफी है ना, इसलिए दो निकालते हैं, ठीक है। तो दो रे कहां से निकालेंगे, सर से। पहली सीधी, ठीक है, और दूसरी किसी भी एंगल पे निकाल दो, ठीक है, दूसरी हमने किसी भी एंगल पे डाल दी, जहां मन करे वहां डाल दो, ठीक है, पहली सीधी और दूसरी जहां मन करे वहां डाल दो, डाल दी, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब हम नॉर्मल बना लेते हैं भाई, तो एक नॉर्मल तो यहीं बनेगा इसके ऊपर ही, क्यों क्यों भाई? क्योंकि यहीं पर इसी पॉइंट पर आके क्या गिरी है, लाइट गिरी है, है ना, तो इसी पॉइंट पर क्या परपेंडिकुलर ड्रॉ करना पड़ेगा अपने को, सरफेस से परपेंडिकुलर, सरफेस से परपेंडिकुलर, है ना, और ऐसे ही सेम टू सेम यहां पर भी एक सरफेस से, सरफेस से परपेंडिकुलर, है ना, ड्रॉ करना पड़ेगा, सरफेस से परपेंडिकुलर ड्रॉ, और यहां भी सरफेस से परपेंडिकुलर ड्रॉ। आइए एंगल देखें क्या है, यहां पर, यहां पर एंगल आई बी है जीरो और एंगल आर बी है जीरो। बोलो हाँ या ना भाई? जीरो एंगल पर गिरी है ना, जीरो एंगल पर गिरने को बोलते हैं नॉर्मल इंसिडेंस होना। यहां लिख देता हूं, ठीक है, जब भी कभी एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो बने इसका मतलब होता है नॉर्मल इंसिडेंस होना, नॉर्मली इंसिडेंट करिए, है ना, मतलब उसके परपेंडिकुलर के ऊपर जाके गिरी है लाइट, देख सकते हो आप, है ना, इसके परपेंडिकुलर के ऊपर जाके ही लाइट गिरी है, तो इसे बोलते हैं नॉर्मल इंसिडेंस होना। एंगल आई भी जीरो, एंगल आर भी जीरो, ठीक है। अब एंगल, एंगल आर जीरो है, अगर एंगल आर भाई मेरे जीरो है, ठीक है ना, तो हम ये बोलेंगे भाई यहीं से लाइट चल के वापस आ जाएगी। अरे बोलो हाँ, है ना, यहीं से इससे टकराई लाइट, टकराई लाइट और यहीं से चल के वापस आ गई, ठीक बात है ना, गई टक्कर मारी और टक्कर मार के वापस आ गई, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा यहां देखो जरा, यहां कुछ एंगल आई बन रहा है, साठ डिग्री हो सकता है, सिक्सटी डिग्री हो सकता है ना, है ना, ऐसे यहां पर भी सिक्सटी होगा यार, कुछ एंगल आर भी बनेगा यार, है ना, तो कुछ एंगल आर भी बनेगा अगर, तो ऐसे बनेगी, है ना, रिफ्लेक्टेड रे। बोलो हाँ या ना? समझ में आया? समझ में आया? देखो क्या किया, पूरी बात दोबारा सुनो क्या किया। एक ऑब्जेक्ट के सर से दो रे निकाली, पहली रे सीधी डाली, दूसरी किसी भी एंगल पर गिरा दी। जो सीधी डाली वो सीधी वापस भी जाएगी टक्कर मार के, रिफ्लेक्टेड रे, है ना, और ये वाली इंसिडेंट है, इसका रिफ्लेक्टेड ऐसे जाएगा, ठीक है ना, तो दो रिफ्लेक्टेड रे चली गई। आपसे पूछना मैं ये चाहता हूं, आप कमेंट सेक्शन में देखूंगा तो आप आंसर करना उसके अंदर, ठीक है, उसमें आंसर करना आप कि भाई ये दो रेज क्या रियल इमेज बना पाएंगी, हाँ या ना? क्या ये एक रिफ्लेक्टेड रे, ये वाली आर आर और ये दूसरी रिफ्लेक्टेड रे, ये वाली आर आर, क्या रियल इमेज बना पाएंगी, क्या रियली में मीट कर पाएंगी? आंसर है नहीं। और आप में से सब बच्चे यहां पर नो लिख रहे हैं, जो कि बहुत ही सेंसिबल आंसर है, है ना। रियली में मीट नहीं कर सकती। ये रियल वर्ल्ड में, असली दुनिया में, ये असली दुनिया है ना, उस तरफ नकली दुनिया है, ये रियल वर्ल्ड है, ये असली दुनिया है मिरर के सामने, और मिरर के अंदर चले जाएंगे तो वो दुनिया वर्चुअल दुनिया है। <laughs> ठीक है, तो इसीलिए, इसीलिए आपको यह समझ में आ गया कि रियली में मीट तो नहीं कर सकती, रियली में मीट तो नहीं कर सकती, तो हम क्या करेंगे, हम इसको जबरदस्ती खींच के मीट करवाएंगे पीछे। तो कैसे करवाएंगे भाई, कैसे करवाना भाई, ऐसे करवाना, इसको पीछे ले जाना और इसको भी पीछे ले जाना। समझ गए? हो गई मीट। कहां मीट हो गई? यहां मीट हो गई, इस जगह पर मीटिंग हो गई, है ना। तो यहां मीट हो गई, यहां मीटिंग हो गई, तो यहां क्या बन गया, यहां बन गई वर्चुअल इमेज, है ना, इस ऑब्जेक्ट की वर्चुअल इमेज। तो सर है ना, तो हेड दिखेगा ना, है ना, हेड दिखेगा ऐसे, ठीक है जी, हेड दिखेगा, हेड। ये है, ये है अपना हाइट ऑब्जेक्ट की और ये होगी हाइट इमेज की, समझ गए ना। तो बराबर होती है दोनों की हाइट। करेक्टरिस्टिक लिख लेते हैं, वैसे करेक्टरिस्टिक पीछे दिए भी हुए हैं, ये रहे, ये रहे करेक्टरिस्टिक। वर्चुअल है, एक बार चेक कर लो भाई, हाँ जी वर्चुअल ही है, है ना, रियल तो नहीं है, वर्चुअल ही है, है ना, वर्चुअल ही है बिल्कुल। आप सब बच्चे करेक्टरिस्टिक लिख भी रहे हो, अच्छी बात है, आप लोगों को याद है तो बहुत बहुत सुख होता है, बहुत सुख मिलता है देख करके जब आप लोग आंसर देना चालू कर देते हो, है ना, पहले से ही, है ना। तो बेटा जितनी हाइट ऑब्जेक्ट की है उतनी हाइट क्या है, इमेज की है, है ना। ये देख लो, अब इरेक्ट भी है, देखो वर्चुअल का मैंने क्या कहा था, इरेक्ट आएगा ही आएगा। ऑब्जेक्ट भी ऐसे खड़ा है और इमेज भी ऐसे खड़ी है, चेक कर सकते हो आप, देख लो। ऑब्जेक्ट भी ऐसे ही ऊपर ऊपर की तरफ मुंह करके खड़ा है और इमेज भी ऊपर की तरफ मुंह करके खड़ी है, खड़ी है। इसका मतलब क्या हुआ, ये इरेक्ट है, ये वर्चुअल भी है, ये सेम साइज भी है। सेम साइज कैसे है, हाइट ऑफ इमेज और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट क्या है जी, बराबर है। Height of image height object क्या है, दोनों बराबर है, सेम हाइट है, है ना। ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस मिरर से और इमेज का डिस्टेंस मिरर से इक्वल होता है, इक्वल होता है। ये मिरर है, इससे ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस होता है यू, और ये मिरर है, इससे इमेज का डिस्टेंस होता है वी, दोनों इक्वल होते हैं, दोनों इक्वल होते हैं, ठीक है जी। तो यू और वी दोनों क्या होते हैं बेटा, बराबर होते हैं, u is equal to v। सिर्फ प्लेन मिरर में ऐसा होता है, ध्यान रखना, प्लेन मिरर के अंदर ऐसा होता है कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इमेज क्या होते हैं, इमेज डिस्टेंस क्या होते हैं, बराबर होते हैं। और ये मिरर से नापे जाते हैं, देखो देखो डायग्राम देखो आराम से, ये मिरर है, मिरर से यू और मिरर से वी, देख रहे हो, मिरर से ही यू नापा गया, मिरर से ही वी नापा गया, बराबर होने चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा लेटरली इन्वर्टेड, इसका मतलब क्या होता है भाई? इसका मतलब होता है राइट का लेफ्ट हो जाना, लेफ्ट का राइट हो जाना, है ना, राइट का लेफ्ट, है ना, और लेफ्ट का राइट, वाइस वर्सा, ठीक है। देखो देखो, मान लो, मान लो मैंने यहां पर ए लिखा, ए, तो यहां पर भी क्या लिखा जाएगा? ए, है ना। तो ये लेटरली इन्वर्ट हुआ नहीं हुआ? हर चीज लेटरली इन्वर्ट नहीं होती है भाई, हर लेटर लेटरली इन्वर्ट नहीं होता। वैसे हो रहा है लेकिन दिख नहीं रहा, हो तो रहा होगा लेकिन दिख नहीं रहा। लेकिन अगर मैं यहां पर बी लिखूं, बी, बी लिखूं तो क्या होगा? हाँ, तो बी उल्टा हो जाएगा जी, ऐसे बी ऐसा बन जाएगा, बोलो हाँ, है ना। तो बी आपको लेटरली इन्वर्ट हुआ दिख रहा है, समझ गए ना बात को। अच्छा एच लिखूं, एच, एच, एच हो रहा है क्या? हो तो रहा है लेकिन दिखेगा नहीं। लेटरली इन्वर्ट होता तो है लेकिन दिखेगा नहीं ना, क्योंकि ये सिमेट्रिकल वर्ड्स हैं। तो कुछ वर्ड्स सिमेट्रिकल होते हैं जो लेटरल इन्वर्ट नहीं हो पाते हैं, ठीक है जी। तो आपको पता होना चाहिए कौन से होते हैं कौन से नहीं होते, रखोगे पता चल जाएगा, ठीक है। अच्छा जे लिखूं, जे, जे, तो जे होगा क्या? हाँ जी जे होगा, जे होगा, देख लो, समझ गए ना। तो कुछ हो पाते हैं कुछ नहीं हो पाते हैं, इनको बोलते हैं लेटरली इन्वर्ट होना, राइट का लेफ्ट हो जाना और लेफ्ट का राइट हो जाना, ठीक है जी। तो ऐसा हो जाता है, है ना, मिरर के सामने रखने पर ऐसा हो जाता है, ठीक है। आगे चला जाए, आगे चला जाए, ये देख लो, it is the phenomena when LHS becomes RHS और vice versa when an object is exposed to plane mirror. जब प्लेन मिरर के सामने रखोगे तो मोस्टली ये देखने में आता है कि लेटरल इन्वर्टेड हो जाएगा, है ना। राइट हैंड है इसका, अंदर लेफ्ट लग रहा है, एम्बुलेंस पर उल्टा एम्बुलेंस लिखा होता है। क्वेश्चन आया हुआ है बोर्ड में कई बार कि ये उल्टा एम्बुलेंस लिखने के पीछे कारण क्या है। उल्टा एम्बुलेंस लिखने के पीछे कारण यही है कि जो इसके आगे गाड़ी वाला चला रहा है वो अपने मिरर में देखेगा तो ये उल्टा एम्बुलेंस क्या दिखेगा उसको, सीधा दिखेगा, है ना। जो एम्बुलेंस उल्टी हो रखी है, उल्टा होकर के लिखा हुआ वो उसको सीधा छपा हुआ दिखेगा मिरर पे, बोलेगा अरे पीछे एम्बुलेंस है, चलो साइड कर लो, ठीक है ना भाई। तो इसलिए उल्टा छपा होता है, उल्टा छपाई हो रखी होती है इसकी, ठीक है जी। ये था लेटरल इन्वर्जन, और इसी के साथ खड़ा होता है हमारा प्लेन मिरर पूरा और स्फेरिकल मिरर वाला टॉपिक, ठीक है जी। अभी ये, ये खड़ा हुआ है, इसको बैठाया नहीं है अभी, इसको भी हम लोग अभी बैठाएंगे, इसको भी अभी निपटाएंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं, यहां तक सारी बात ओके है, एक बार आग लगा के बता दो फटाफट से। प्लेन मिरर के सारे कॉन्सेप्ट्स अगर ओके हैं तो एक बार फटाफट से, फटाफट से आग लगा के बता दीजिए। प्लेन मिरर के सारे कॉन्सेप्ट्स अगर ठीक ठाक हैं, बढ़िया हैं, समझ में आ गए हैं, है ना, including laws, including laws of reflection, है ना, तो एक बार जल्दी से मुझे एक्नॉलेज करवा दें, कैरेक्टरिस्टिक भी एक्नॉलेज करवा दो एक बार कमेंट सेक्शन के अंदर भाई।
आईसीएसई क्लासेस कब से स्टार्ट होंगी? बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाली है बेटा, ठीक है। आईसीएसई के लिए है ना हम लोग मैराथन्स लेके आने वाले हैं, बहुत जल्दी प्लानिंग चल रही है इसकी, है ना, प्लानिंग is going under way, ठीक है। इसलिए अभी अभी कुछ भी अपन लोग डेट्स वगैरह अनाउंस नहीं कर सकते, लेकिन प्लानिंग हो रखी है, टेंशन ना लो आईसीएसई वाले हो, टेंशन ना लो, बहुत कुछ सोचा गया आपके लिए भी, ठीक है। हाँ चलो रूल्स पर आते हैं जल्दी से। तो reflection थ्रू स्फेरिकल मिरर की बात अब शुरू करते हैं, है ना। स्फेरिकल मिरर होते हैं दो टाइप के बेटा, ये रहे आपके सामने बने हुए, है ना। मैंने आपको बताया था जिसका इनर पार्ट, अंदरूनी पार्ट रिफ्लेक्टिंग होता है उसे हम लोग कहते हैं कॉन्केव मिरर, है ना। और जिसका आउटर पार्ट रिफ्लेक्टिंग होता है उसे हम कहते हैं कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है जी। तो ये कॉन्केव है और ये क्या है जी, ये है कॉन्वेक्स, है ना। अब बात को समझना, चाहे कॉन्केव मिरर हो चाहे कॉन्वेक्स मिरर हो, है ना, इन्हें स्फेरिकल मिरर क्यों कहा जाता है, है ना। Why do we call them sphere से निकले हुए? रीजन इसके पीछे यह है कि ये असल में एक गोले का पार्ट होते हैं, कांच का गोला, इमेजिन करना, है ना, एक बॉल है जो कि कांच की है, ठीक है, ये उसका छोटा सा पार्ट होते हैं, उसका thirty, thirty, thirty five percent, twenty five percent part होते हैं उसका, बाकी सारा कांच का टुकड़ा फेंका हुआ है, है ना, थोड़ा सा कांच का टुकड़ा रखा हुआ है इस फॉर्म में बस, ठीक है। अब इसकी पीछे वाली साइड को पॉलिश कर देंगे अगर, तो इनर साइड क्या हो जाएगी, रिफ्लेक्टिंग हो जाएगी, और इनर साइड को पॉलिश कर देंगे तो बाहर वाली साइड क्या हो जाएगी, रिफ्लेक्टिंग हो जाएगी, है ना। तो ऐसे कॉन्केव और कॉन्वेक्स जो है वो दोनों ही स्फीयर का पार्ट है, बस डिपेंड करता है आपने अंदर पॉलिश कर रखी है तो बाहर रिफ्लेक्ट करने लगेगा, और बाहर कर रखी है तो अंदर करने लगेगा, ये फर्क है, ठीक है। अब अगर हम कॉन्केव को एक स्फीयर का पार्ट माने या फिर कॉन्वेक्स को भी एक स्फीयर का ही पार्ट माने, तो आपको पता है स्फीयर का सेंटर भी होता है। अरे हाँ है ना, तो बोल दो, स्फीयर का, किसी भी स्फीयर का सेंटर भी तो होता है। हाँ सर होता है, बस उस सेंटर का नाम रखा हुआ बेटा सेंटर ऑफ कर्वेचर सी। क्या बोलते हैं सी को? क्या बोलते हैं जी सी को? इस सी को बोलते हैं centre of curvature, centre of curvature C, centre of curvature. चाहे इस गोले का सेंटर हो या इस गोले का सेंटर हो, सेंटर को कहते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ठीक है। अच्छा, अब ये सेंटर ऑफ कर्वेचर सीधी लाइन डालता है मिरर पर। ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से सीधी लाइन अगर हम मिरर पर डालें तो मिरर को एक काटेगी एक पॉइंट पर, मिरर को काटेगी एक पॉइंट पर, पॉइंट होगा P. P stands for pole, ठीक है ना। यहां पर भी ऐसे ही है, देखो यहां से एक सीधी लाइन आई, मिरर को बीच में से काटा, मिरर का मिड पॉइंट निकाल दिया इसने एक तरीके से, है ना, मिरर का एक मिड पॉइंट निकाल दिया, इसे बोलते हैं पोल, ठीक है। और एक बात हमेशा ध्यान रखना बेटा, सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल का लगभग मिड पॉइंट होता है प्रिंसिपल फोकस, ठीक है। ट्वेल्थ क्लास के अंदर जाओगे तो आपको और भी फोकस पढ़ाए जाएंगे, है ना, लेकिन टेंथ क्लास के हिसाब से इतना बहुत है, टेंथ क्लास के हिसाब से इतना बहुत है कि ये फोकस जो होता है ये दोनों का मिड पॉइंट होता है। एक्चुअली में ऐसा नहीं होता, ट्वेल्थ में जाओगे तो और बातें आपसे करेंगे इस बारे में, है ना। टेंथ के लिए फिलहाल ये क्या है, मिड पॉइंट ही है, है ना। तो ये फोकस class 10th के लिए मिड पॉइंट ही होता है। This F stands for principal focus, यानी प्रधान फोकस है ये, यानी इसके अलावा और भी फोकस हो सकते हैं, है ना, लेकिन इसका नाम प्रिंसिपल फोकस है जो मिड पॉइंट के आसपास है, ठीक है जी। ये रहा, ये रहा एफ प्रिंसिपल फोकस, ठीक, ओके, यहां तक सारी बात ओके है, ठीक है ना। अच्छा, एक ये डिस्टेंस को भी सुन लो, कौन सा, यहां से लेके यहां तक का ये डिस्टेंस, इसे बोलते हैं अपर्चर। अपर्चर, अपर्चर का मतलब होता है, अपर्चर का मतलब होता है इसकी फैलावट कितनी है। फैलावट समझते हो ना कि कितना फैला हुआ है ये, ये मिरर, ये मिरर इतना बड़ा अगर होगा, देखो ऐसा ऐसा चौड़ा मिरर अगर होगा तो बोलेंगे अपर्चर बहुत ज्यादा है, है ना, अपर्चर बहुत ज्यादा है। और अगर इसको और कम कर दूं तो बोलेंगे अपर्चर और कम हो गया है, है ना। और ऐसे कर दूं तो बोलेंगे अपर्चर और कम हो गया, अपर्चर और कम हो गया, ये अपर्चर बहुत छोटा हो गया, ये अपर्चर बड़ा, ये अपर्चर छोटा। समझे बात को? आगे डेफिनेशन भी है इसकी, लेकिन फिलहाल मैं सिर्फ फील देने के लिए बोल रहा हूं आपको, है ना। जिस एरिया पर लाइट गिर सकती है, है ना, जिस एरिया पर लाइट गिर सकती होती है उसे अपर्चर बोलते हैं, है ना। अब इसको छोटा कर दूंगा तो लाइट कम गिरेगी और बड़ा कर दूंगा तो लाइट ज्यादा गिरेगी, समझ गए ना। तो यह अपर्चर ज्यादा, यह अपर्चर छोटा, यह अपर्चर बड़ा, यह अपर्चर छोटा, सही है, सही है ना। तो इसे अपर्चर भी बोलते हैं, है ना। तो बच्चे बहुत सारे पहले से लिख रहे हैं इस बात को, बढ़िया बात है, अच्छी बात है, ठीक है। अच्छा, अब कुछ डिस्टेंसेस की बात कर लेते हैं। तो देखो बच्चा, पोल से लेकर के सेंटर ऑफ कर्वेचर तक के डिस्टेंस को बोलते हैं रेडियस। देखो ये रेडियस ही है, है ना, है ना, अरे है कि नहीं? स्फेयर की क्या है, रेडियस ही तो है ये। सेंटर से लेके पी तक का डिस्टेंस यानी सीपी, सीपी जो है वो है आर, आर बोले तो रेडियस ऑफ कर्वेचर, ठीक है। सी से लेके पी तक का डिस्टेंस होता है आर, आर बोले तो रेडियस ऑफ कर्वेचर। और एफ से लेके पी तक का डिस्टेंस, ये डिस्टेंस जो होता है ये होता है स्मॉल एफ, है ना, एफ पी, सीपी और सीपी तो आर है, सी से लेके पी तक तो आर है, एफ से लेके पी तक क्या होता है, स्मॉल एफ होता है, which is focal length, इसे कहते हैं फोकल लेंथ, ठीक है जी, फोकल लेंथ। और मैं आपको बता दूं कि आर, आर क्योंकि मिड पॉइंट माना गया है तो टू एफ के बराबर ही होगा, है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। फॉर्मूला है ये, काम आएगा, है ना। रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होता है बेटा? Twice of focal length. Radius of curvature होता है डबल ऑफ फोकल लेंथ, क्योंकि फोकल लेंथ तो हाफ है ना, फोकल लेंथ तो हाफ है ना, इसका डबल होगा, है ना। यहां पर भी ऐसा ही सिस्टम है सेम, यहां से लेकर यहां तक का डिस्टेंस है आर, यहां से लेकर यहां तक का डिस्टेंस है एफ, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना। अच्छा, एक लाइन जो सारे पॉइंट्स को कैरी कर रही है, सी को, एफ को, पी को, ये जो लाइन है सारे पॉइंट्स को कैरी कर रही है, इस लाइन को कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है जी। इस लाइन का नाम क्या है जी? प्रिंसिपल एक्सिस, जिस पर ये सारे पॉइंट्स क्या करते हैं, लाई करते हैं, ठीक है। बढ़िया जी, आगे बढ़ा जाए। लो जी, नाम अपर्चर का मतलब क्या? It is part of the spherical mirror from which actually the reflection occurs. जहां जहां reflection होती है, यानी जहां जहां पर लाइट आगे गिरती है, उसे अपर्चर कहते हैं, उसे अपर्चर कहते हैं। सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है? It is the centre of the spherical mirror, spherical mirror का सेंटर। रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होता है? Distance between C and P. Centre of curvature और पोल तक के डिस्टेंस को रेडियस ऑफ कर्वेचर आपको पता है। फोकस क्या होता है? It is the point where all the reflected rays meet और अपीयर टू मीट। सही बात है ये, अभी बात करूंगा इस बारे में, कैसे मीट होती है, कैसे लगता है कि मीट होती है, सारी बातें अभी करेंगे, ठीक है। फिर पोल की बात आई, it is the point where principal axis strikes the mirror. वो जो लाइन आकर के मिरर से टकरा रही थी, वो सीधी लाइन आके जो मिरर से टकराई थी उसे क्या बोलते हैं? पोल बोलते हैं। ये वाले पॉइंट की बात हो रही है, है ना, जहां पर ये लाइन आगे क्या कर रही है, मिरर से टकरा रही है, मिरर को इंटरसेक्ट कर रही है, इस पॉइंट को बोलते हैं पोल, ठीक है ना। पूरी ज्योमेट्री है भैया, पूरी ज्योमेट्री। आइए रूल्स पर चलते हैं, आइए रूल्स पर चलते हैं। तो रूल नंबर वन, अगर ये आपका कॉन्केव मिरर है, है ना, अगर ये आपका कॉन्केव मिरर है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, यहां पे पोल है, यहां पे सेंटर ऑफ कर्वेचर और यहां पर क्या है बेटा, सॉरी यहां पर फोकस है और यहां पर क्या है, सेंटर ऑफ कर्वेचर है। तो भाई रूल नंबर वन क्या कहता है जी? कहता है इंसिडेंट रे जो पैरेलल आ रही है वो रिफ्लेक्ट करके फोकस से जाएगी। रूल ध्यान रखना आप सभी ने, रूल बहुत जरूरी है, ध्यान रखना है आपने। अगर रे पैरेलल आई है प्रिंसिपल एक्सिस के, टक्कर खा के फोकस से जाएगी। This is rule number one, ये है रूल नंबर वन, ठीक है। अब साथ के साथ रूल नंबर टू थ्री फोर भी करवा देता हूं, थ्योरी तो फिर पढ़ लेंगे हम, ठीक है ना, थ्योरी तो फिर पढ़ लेंगे। हर एक पेज पर थ्योरी थ्योरी लिखी हुई है, है ना, तो एक ही साथ एक ही जगह पर मैं समझा चलता हूं आपको, ठीक है। अगर पहली रे सीधी है, पैरेलल है, तो टक्कर मार के फोकस से जाएगी, यह है रूल नंबर वन। अब बात करते हैं रूल नंबर टू की। रूल नंबर टू कहता है जी, अगर आपने फोकस पर लाइट डाली, हाँ जी कहां डाली, फोकस पर डाली, तो टक्कर मार के हो जाएगी पैरेलल, टक्कर मार के पैरेलल हो जाएगी। This is rule number two, ये रूल नंबर दूसरा, ये रूल नंबर दो, ठीक है। अगर फोकस पर डाली है तो टक्कर मार के क्या हो चलेगी, पैरेलल हो जाएगी, ठीक है जी। This is rule number two. Rule number three, rule number three कहता है क्या, रूल नंबर थ्री कहता है ये कि अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास करोगे तो ऐसा नहीं लग रहा क्या कि इस सरफेस के नॉर्मल पे ही आके गिर रही है ये, हाँ कि ना भाई, यही रिफ्लेक्टिंग सरफेस है और इसी के नॉर्मल पे आके, एन पे आके गिर रही है। एंगल आई भी जीरो, एंगल are भी जीरो, यहीं से वापस हो जाएगी, यहीं से वापस हो जाएगी, ठीक है। तो सी पर जो रे आएगी वो बैक ट्रेस करेगी, बैक ट्रैक करेगी, बैक ट्रेस करेगी, सेम पाथ पर रिवर्स हो जाएगी, ठीक है। सेम पाथ पर क्या हो चलेगी, रिवर्स हो जाएगी, ठीक है। ये है रील, ये है रूल नंबर तीन, आई और गई। अब बात करते हैं रूल नंबर चार की। रूल नंबर चार कहता है पोल की बात। वो कहता है कि अगर पोल पर लाइट आके गिरेगी तो जितने एंगल पर आके गिरी है उतने ही एंगल से भाग जाएगी, जितने एंगल पर आके गिरी है उतने एंगल से भाग लेगी, ठीक है जी। This is rule number four. ये चारों रूल आपके सामने लिख रहा हूं शॉर्टकट में, यहां देख लो, चारों रूल आपके सामने लिख रहा हूं शॉर्टकट में। नंबर एक, अगर पैरेलल है प्रिंसिपल एक्सिस के तो टक्कर खा के फोकस से जाएगी। नंबर दो, अगर फोकस पे आई है तो टक्कर खा के पैरेलल हो जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के। नंबर तीन, अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही है तो बैक ट्रैक करेगी, बैक ट्रैक करेगी। नंबर चार, अगर पोल पर गिरी है तो जितने एंगल से आगे गिरी है उतने एंगल से जाएगी। सिर्फ याद करने का तरीका है ये, असल में एंगल आई और एंगल are हर जगह बराबर हो रहे हैं। ऐसा मत समझना कि यहां पर एंगल आई एंगल are बराबर नहीं है, सिर्फ यहां पर है, या यहां पर एंगल आई एंगल are बराबर नहीं है, यहां पर है, यहां पर एंगल आई एंगल are बराबर नहीं है, यहां पर है। ऐसी गलत फहमी में मत रहना, ऐसी गलत फहमी में मत रहना। हर जगह पर एंगल आई एंगल are बराबर है। ये देख लो, ये एंगल आई एंगल are, यहां पर भी देख लो एंगल आई एंगल are, और यहां पर तो एंगल आई भी जीरो एंगल are भी जीरो, तभी जा रहा है वापस। नॉर्मल इंसिडेंस हो रही है यहां, रीजन भी बता दिया आपको, ठीक है, और याद भी कर लेना है, है ना, याद भी कर लेना है इसको, ठीक है। बाकी सारे रूल लिखे हुए हैं, देखो यहां पर फोकस से आएगी तो पैरेलल हो जाएगी, सी से आएगी तो रिट्रेस करेगी अपने पाथ को, पोल पर गिरेगी तो एंगल सेम एंगल से भागे, भागेगी। आपको पता याद करने का तरीका है केवल ये, ठीक है जी।
कॉन्वेक्स मिरर के भी रूल कुछ सुन लो जरा, काम आएंगे। कॉन्वेक्स मिरर के भी जरा you rule सुन लीजिए भाई, काम आएंगे आपको। कॉन्वेक्स मिरर के साथ बात यह है कि इसका फोकस होता है राइट साइड पर, है ना, और सेंटर ऑफ कर्वेचर भी कहां होगा, राइट ही साइड पर होगा, ठीक है जी। तो अगर प्रिंसिपल एक्सिस ऐसे बनाई जाए इसकी, तो यहां पर सेंटर ऑफ कर्वेचर, यहां पर प्रिंसिपल फोकस और यहां पर होगा जी पोल। ठीक बात है, ठीक बात है ना। तो रूल नंबर वन सुन लो। रूल नंबर वन कहता है कि अगर रे पैरेलल आई है, ठीक है ना, रे पैरेलल आई है प्रिंसिपल एक्सिस के, तो इस फोकस से, इस फोकस से बात करती हुई अवे भाग जाएगी। समझ गए क्या हो रहा है, जरा देख लो भाई। फोकस के अंदर तो, अब बात को समझो, ये मिरर के अंदर तो घुस नहीं सकती, रिफ्लेक्ट तो इसने होना ही है। अरे हाँ या ना, ये मिरर के अंदर थोड़ी घुस सकती है बेटा, इसने रिफ्लेक्ट तो होना ही है ना। तो ये फोकस को यूज करती हुई क्या करती है, रिफ्लेक्ट हो जाती है। समझ गए, ये है रूल नंबर वन। प्रैक्टिस करनी पड़ेगी इस रूल की, है ना, इस रूल की आपको प्रैक्टिस की सख्त जरूरत है भाई, ठीक है। पोल पर गिराते हैं, देखो पोल पर जो गिरी है वो जितने एंगल पर गिरेगी उतने एंगल से उठेगी, आप जानते हो, है ना। तो ये है रूल नंबर टू। ये दो रूल बहुत है, तीसरे की जरूरत नहीं है। ये दो रूल बहुत है भाई। पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस होगी अगर, है ना, तो फोकस से ही जाएगी अवे, और दूसरा है कि पोल पर गिरेगी तो एंगल आई एंगल are के क्या होगा बराबर, जो कि पहले से भी आपको रूल आता है, है ना। ये दो रूल काफी होते हैं इमेज बनाने के लिए, इससे ज्यादा नहीं चाहिए आपको, है ना, इससे ज्यादा नहीं चाहिए आपको, बहुत है, ठीक है। सी वाला भी वही है, यहां पे सी का भी रूल लिखा हुआ है कि सी पर गिरेगी तो बाउंस वही होगी, बाउंस बैक होगी। देखो सी पर गिराता हूं, सी पर गिराता हूं, ये डाली, यहीं से टकरा के वापस, ठीक है जी, क्योंकि नॉर्मल पर इंसिडेंट कर रही है, है ना, तो ये वापस आ जाएगी, ठीक है। तो ये भी लिख देता हूं, चलो सी पर होगी तो बैक ट्रेस, ठीक है, सी के टुवर्ड्स भेजी है अगर तो वापस आ जाएगी ऐसे, ठीक है। तो कर लेना एक, ये दो तो कम से कम आपको करना ही है, ठीक है। यहां लिखा हुआ है देखो सी पर आएगी तो बाउंड रिबाउंड्स करेगी, है ना, रिबाउंड का मतलब होता है वापस भाग जाना, ठीक है। चलिए चलिए इमेज फॉर्मेशन पर आते हैं, है ना। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक अब तक का जो भी पढ़ा है वो अब है, <laughs> ठीक है ना। इससे पहले की जो बातें थी वो भी इंपॉर्टेंट थी ऑब्वियसली, है ना, उन्हीं से मिलकर के ये वाली बात भी बनी है, लेकिन ये वाली बात अच्छी खासी इंपॉर्टेंस रखती है, ठीक है। एक बात मैं आपको बता दूं कि अगर आपने न्यूमेरिकल करने हैं, मेरी बात को ये टॉपिक शुरू करने से पहले ध्यान से सुन लें, अगर आपने न्यूमेरिकल करने हैं और अच्छे से करने हैं, समझ के करने हैं, जिसमें मजा आए, तो वो मजा आपको तब आएगा जब आपको रे डायग्राम याद होंगे। ठीक है, समझ गए? न्यूमेरिकल करने हो तो रे डायग्राम याद होने चाहिए, ये बात को कहीं नोट कर लो, ठीक है, तभी मजा आएगा न्यूमेरिकल करने में। न्यूमेरिकल करने की फील ही तभी है, न्यूमेरिकल करने का मजा ही तभी है, न्यूमेरिकल करने का स्वाद ही तभी है जब आपने इसको पी रखा हो पहले से, ठीक है ना। तो रे डायग्राम तो आपको याद होने ही चाहिए बेटा, उसके बाद ही न्यूमेरिकल की अच्छी प्रैक्टिस भी हो पाती है, न्यूमेरिकल अच्छे से मजा भी आता है करने में, और न्यूमेरिकल का आंसर भी अपने को समझ में आता हुआ होता है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ऑब्जेक्ट अगर इंफिनिटी पर है तो। अब इंफिनिटी Maths वाला इंफिनिटी नहीं है, ये Physics वाला इंफिनिटी है। और Physics वाला इंफिनिटी का क्या मतलब होता है, मैंने आपको पिछले ही लेक्चर में बताया था, है ना, जहां पर हम लोग बात कर रहे थे किसकी, हम लोग बात कर रहे थे मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट में शॉर्ट सर्किटिंग वाले टॉपिक में, है ना। मैंने आपसे क्या कहा था कि Maths वाला इंफिनिटी भाई नॉट डिफाइंड होता है। Maths वाले बंदे हाथ खड़े कर देते हैं, भाई हमें नहीं समझ में आ रहा, नॉट डिफाइंड है ये तो। Physics वाले कहते हैं कि इंफिनिटी का मतलब होता है बहुत ज्यादा, औकात से बाहर, है ना। तो इनफाइनाइट का मतलब होता है लॉन्ग डिस्टेंस। कितना लॉन्ग, लेकिन बच्चे के मन में सवाल आता है कितना लॉन्ग, तो भाई ये कितना लॉन्ग सबके लिए अलग अलग हो सकता है, ये बात भी सच है, है ना। मान लो मेरे हाथ में एक मिरर है, मान लो मेरे हाथ में एक मिरर है, तो ये दूर लगी जो ट्यूबलाइट है ना, ये जो यहां ट्यूबलाइट लगी है एक, ये भी इनफाइनाइट है इसके लिए, समझ गए ना। अगर इस ट्यूबलाइट से दूर कोई खंबा लगा हुआ, खंबा खंबा लाइट फेंकने वाला, लाइट का लैंप, स्ट्रीट लैंप, वो भी इसके लिए क्या है, इंफिनिटी है, समझ गए ना। दूर के तारे, चांद, सूरज, ये भी क्या है, ये भी इंफिनिटी ही होते हैं, समझ गए ना बात को। तो इंफिनिटी अलग अलग जगह पर अलग अलग तरीके से स्टैंड करता है। Physics का मतलब यही है कि भाई औकात से बाहर, लॉन्ग डिस्टेंस, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट कहां पर है, इंफिनिटी पर है, यानी कहीं नापा नहीं जा रहा, नापा नहीं जा रहा, कहीं दूर खड़ा ऑब्जेक्ट, कहीं दूर पड़ा ऑब्जेक्ट, ठीक है ना। अब ये P है, ये F है, ये C है। हमेशा ध्यान रखना कि अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पर है बेटा, हाँ जी, अगर इंफिनिटी पर ऑब्जेक्ट है बेटा, तो रेज पैरेलल लेके आना, बस इतना ध्यान रखना, ठीक है। अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पर है तो रेज पैरेलल लेके आना। और आपको पता है पैरेलल रे का क्या होता है, पैरेलल रे का होता यह है कि वो टकरा के फोकस से जाती है, हाँ या ना। तो ये वाली रे भी टकरा के गई फोकस से, और ये वाली रे भी टकरा के गई किससे, फोकस से, और यहां पर बन गई कैसी इमेज, रियल बोलूं या वर्चुअल बोलूं, क्या बोलूं इस इमेज को? हाँ बेटा, क्या बोलूं इस इमेज को, क्या बोलूं? क्या ये रिफ्लेक्टेड रे और ये रिफ्लेक्टेड रे रियल में मीट कर रही है?
या झूठ मूठ वर्चुअल वर्ल्ड में मीट कर रही है? बोलो, ये झूठ मूठ वर्चुअल वर्ल्ड में मीट नहीं कर रही है बेटा, ये रियली में मीट कर रही है। बोलो हाँ, सच बात है ये, ये सच बात है, ये रियली में मीट कर रही है, बिल्कुल बिल्कुल। यहाँ जितने बच्चे लिख रहे हैं बिल्कुल सही लिख रहे हैं, पीठ थपथपा लें एक बार अपनी जरा, है ना। मैं तो नहीं आ सकता यहाँ, यहाँ छह सात हजार बच्चों के ऐसे ऐसे करने, है ना, तो अपना अपना पीठ खुद ही थपथपा लें भाई, सही बात है। रियली में मीट कर रही है तो क्या है, रियल इमेज बनेगी यहां पर, बिल्कुल सही है। नेचर लिखते हैं इमेज का, जितना जरूरी रे डायग्राम को जानना है उतना ही जरूरी नेचर लिखने को जानना भी है, नेचर लिखना भी आपको आना चाहिए। नंबर वन, इमेज बनी कहां पर, अब अब लिखना चालू कर दो, कोई नहीं, अब आप लिख सकते हो, भर दो भर दो चैट भर दो। क्या है नेचर इसका भाई, एक तो ये बन रही है एफ पर, एट एफ। नंबर दो, साइज में कैसी होगी यार, इंफिनिटी पर पड़ा ऑब्जेक्ट तो बहुत बड़ा भी हो सकता है, है ना, लेकिन उसकी इमेज बनेगी बिंदु स्वरूप, पॉइंट साइज्ड, या बोलते हैं हाईली डिमिनिश्ड, ठीक है, क्या बोलते हैं जी, highly diminished, highly diminished. Number तीन, रियल है क्या? हाँ अभी अभी बात हुई है भाई, रियल ही है, और रियल के साथ आपको क्या मिलता है, इन्वर्टेड मिलता है, भूलना नहीं है, रियल इन्वर्टेड साथ साथ आते हैं बेटा, है ना, रियल इन्वर्टेड साथ साथ आते हैं, भूलना नहीं है। चलिए चलते हैं दूसरे वाले पर, टाइम नहीं, टाइम नहीं बर्बाद करेंगे, फटाफट चलेंगे, न्यूमेरिकल भी करने हैं, प्रैक्टिस भी करनी है, बहुत सारे काम है। ऑब्जेक्ट बियॉन्ड सी, ये सी है, ये एफ है, ये पी है। आपने ऑब्जेक्ट किसी ऐसे डिस्टेंस पर रख दिया कि नापा जा सके, आपने ऑब्जेक्ट किसी ऐसे डिस्टेंस पर रख दिया कि जो नापा जा सके, तो नापा जा सके तो सी से हल्का सा बियॉन्ड रख दो, क्या दिक्कत है। अब पहली रे सर से, सर से पहली रे सीधी निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, सीधी निकालेंगे, जो टकराएगी और फोकस से जाएगी, बिल्कुल सही है। पहली रेखा तो हो गया काम, दूसरी कहां से निकालूं, जहां से मन करे वहां से निकालो। ncert ने सी से निकाल रखी है, चलो मैं भी सी से निकाल देता हूं, क्या दिक्कत है। आपका मन करे एफ से निकालनी निकालो, कौन रोक रहा है, पी से निकालनी निकालो, कोई नहीं रोक सकता, रूल फॉलो करने हैं बस, है ना। चलो मैं सी से निकाल के दिखाता हूं। ये सी से निकली और टकराई और टकरा के वापस हो जाएगी, पता है आपको ये बात, है ना। क्या रियली में मीट कर रही है क्या? अरे बोलो, एक रिफ्लेक्टेड रे ऐसे गई और दूसरी ऐसे गई, क्या रियल में मीट हो रही है? जी हाँ, रियल में मीट हो रही है। और सी और एफ के बीच में बनेगी ये छोटी सी इमेज, ये छोटी सी इमेज कहां बनेगी? सी और एफ के बीच में बनेगी। नंबर एक, लिखना चालू करो भाई, जल्दी लिखना चालू करो फटाफट। क्या कर रहे हो, जल्दी लिखो आलसियों, अरे क्या कर रहे हो, जल्दी लिखो आलसियों। <laughs> Between, between C and F बनेगी, सही बात है। नंबर एक। नंबर दो, साइज में कैसी, ऑब्जेक्ट है बड़ा, इमेज है छोटी, डिमिनिश्ड होगा, डिमिनिश्ड होगा। हाथ स्लो हो गए तुम्हारे भाई, हाथ स्लो हो गए हैं, जल्दी जल्दी टाइप करो। हाँ भाई बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। डिमिनिश्ड बनेगी साइज में छोटी, ऑब्जेक्ट है बड़ा, इमेज है छोटी। नंबर तीन, रियल है क्या? हाँ रियल है यार, रियल मिलके, रियल से मिलके बन रही है। और आपको इन्वर्टेड भी दिखनी चालू हो गई, देखो ऑब्जेक्ट सीधा है और इमेज क्या है, उल्टी है। रियल के साथ इन्वर्टेड भी आएगा, सही बात है, रियल के साथ इन्वर्टेड भी आएगा, सही बात है। चलो चलते हैं आगे बढ़ते हैं, चलो चलते हैं आगे बढ़ते हैं भाई।
बढ़े, चलो चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है जी ऑब्जेक्ट एट सी, तो ये है पी, ये है एफ, ये है सी। ऑब्जेक्ट आपने सी पर ही रख दिया है, ऑब्जेक्ट आपने सी पर ही रख दिया है। पहली रे सीधी, जो सीधी गई है वो फोकस से जाएगी, दूसरी फोकस पे डाल दो, टक्कर खा के सीधी हो जाएगी। सी पर ही मीट कर गई ना, तो सी पर ही इमेज बन जाएगी। बोलो हाँ, बोलो हाँ, सी पर मीट कर गई, यस बिल्कुल सही है भाई। नंबर एक कहां बनी? सी पर। नंबर दो साइज में कैसी? सेम साइज, जितनी हाइट का ऑब्जेक्ट होगा उतनी हाइट की इमेज होगी, ठीक बात है, same size, same size. Number तीन रियल है क्या? रियल है क्या भाई? जो तुम लिखोगे वो मान लूंगा मैं, ऐसा होगा क्या कभी? <laughs> रियल है, यस रियल है बिल्कुल। ये देखो ना, एक रे यहां से गई, एक रे यहां से गई, रियल में मीट हो रही है, है ना। स्क्रीन रखनी पड़ेगी तब दिखेगी, यहां स्क्रीन रखना पड़ेगा तब दिखेगी, ठीक है। रियल के साथ क्या आएगा बेटा? इन्वर्टेड भी आएगा। सर देख लो नीचे है ना, यहां हेड ऊपर है, यहां हेड ऊपर है और यहां हेड नीचे है, यानी इन्वर्टेड तो है ही है, ठीक है। बात करते हैं सी और एफ के बीच में हो तो क्या कारनामा होगा जी, लिख लेते हैं सी एफ और पी, सी और एफ के बीच में ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, पहली रे सीधी, पहली रे सीधी, सीधी है तो फिर फोकस से जाएगी, दूसरी फोकस पे डाल देता हूं, फोकस पे डाल दी इस बार मैंने, तो टक्कर खा के सीधी हो जाए, अरे, कुछ ज्यादा ही सीधी हो गई, सीधी हो जाएगी, है ना। ये बन रही है देखो सी से पीछे, है ना, है ना, स्केल से बनाना मस्त बनेगी, है ना। ये बन रही है सी से पीछे, ठीक है। तो नंबर एक क्या बनेगा भाई? ये बनेगा बियॉन्ड सी, ये बनेगा बियॉन्ड सी। नंबर दो, नंबर दो साइज में कैसी है? ऑब्जेक्ट है छोटा, इमेज है बड़ी, दिख रहा है यार, ऑब्जेक्ट छोटा इमेज बड़ी है, क्या कर रहे हो? जल्दी लिखो यार, जल्दी जल्दी लिखो भाई, जल्दी जल्दी लिखो, क्या कर रहे हो? एनलार्ज्ड। <laughs> ये सर ऐसे बेफालतू के डंडा कर रहे हो आप तो। <laughs> नहीं, मैं चाह रहा हूं कि थोड़ी सी स्पीड बढ़ जाए भाई, है ना, आपके रिस्पॉन्सेस की भी स्पीड बढ़े, आपकी पार्टिसिपेशन की भी स्पीड बढ़े। बियॉन्ड सी एनलार्ज्ड है, एनलार्ज बोलते हैं ना, साइज से बड़ी होगी एनलार्ज्ड होगा। रियल भी है, बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि रियल रेज मिल रही है और बन रही है। और नंबर चार इन्वर्टेड भी है, सर नीचे है, चक्कर लो, रियल इन्वर्टेड ही है, है ना। अब तक आपने चार केस देखे हैं, ओ भाई ओ बहन सुन मेरी बात, अब तक चार केस देख लिए, अब तक चार केस देख लिए, चारों रियल इन्वर्टेड वाले केस है। बोलो हाँ, बोलो हाँ, रियल इन्वर्टेड, रियल इन्वर्टेड, है ना, रियल इन्वर्टेड और रियल इन्वर्टेड। पांचवे का क्या है? पांचवा भी रियल इन्वर्टेड ही है। ऑब्जेक्ट एट एफ देख लो, सी एफ और पी, एफ पर रखा इस बार ऑब्जेक्ट, अरे बोलो एफ पर रखा इस बार ऑब्जेक्ट, पहली रे सीधी टक्कर खा के एफ से, दूसरी पी पर डाल दो, पी के लिए क्या रूल है सर? जितने एंगल पर गिरी है उतने एंगल से उठेगी। अच्छा जी, ये गई पैरेलल, देख रहे हो, देख रहे हो, ये कभी मीट होगी क्या? अरे बोल, ये कभी मीट होगी क्या? जी नहीं, ये कभी मीट नहीं होगी, ये तो इंफिनिटी जाएगी। कभी मीट नहीं होगी, ये तो इंफिनिटी जाएगी भाई, है ना, तो इंफिनिटी निकल जाएगी, ऐसे ऐसे करती करती इंफिनिटी निकल जाएगी। नंबर एक, नंबर एक, एट, एट इंफिनिटी, सिंबल है ये इंफिनिटी का। अरे बोलो, अरे बोलो, इंफिनिटी का सिंबल है। नंबर दो, साइज में कैसी होगी? सर जा रहा नीचे लेकिन पैर वहीं जमे हुए हैं, सर नीचे जा रहा है, इनफाइनाइट तो बहुत बड़ी, बहुत बड़ी, बहुत बड़ी, हाईली शब्द यूज करा जाता है, है ना, इंफिनिटी के लिए शब्द यूज करा जाता है highly, highly enlarged, highly enlarged. Number तीन, क्या रियल है क्या? हाँ भाई, इंफिनिटी पे जाके देख ले, रियल ही मिलेगी। और सर नीचे जा रहा है तो इन्वर्टेड भी है, रियल के साथ इन्वर्टेड भी आएगा। अरे बोलो हाँ कि ना, है ना यार। चलें आगे, चलें आगे, छठवें पे चलें। सी एफ पी, सबसे स्पेशल केस यही है, है ना। क्या बोलूं इसको, वीवीआईपी केस बोल दूं? छठा केस क्या बोलेंगे इसको? उड़ान 2.0 वाले कहां हैं? आओ जरा सामने आओ। उड़ान 2.0 वाले कहां हैं? सामने आओ। क्या बोलेंगे इस केस को? क्या बोलेंगे इस केस को? क्या बोलेंगे इस केस को? <laughs> छठा केस। यस, this is छठा केस। आ गए, आ गए, उड़ान 2.0 वाले आ गए। <laughs> छठा केस। अच्छा 1.0 वाले ज्यादा हैं क्या? अरे यार बताओ, छठा केस। हाँ, तो ये है छठा केस, ये है सिक्स्थ केस, ये है वीवीआईपी केस, ये है खतरनाक केस, ये है इंपॉर्टेंट केस, ये है केसम केस, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट केस भी यही है, ठीक है ना। एफ और पी के बीच में रख लिया ऑब्जेक्ट, है ना, सबसे हट के केस है ये, सबसे अतरंगा केस है। उड़ान 3.0 वाले भी है, क्या बात है, क्या बात है, बढ़िया बढ़िया। हाँ जी, तो पहली रे गई सीधी, टक्कर खाई और एफ से चली गई। क्या बात है भाई, मजा आ गया, मजा आ गया, मजा आ गया, मजा आ गया। पहली रे गई सीधी, टक्कर खा के एफ से चली गई, है ना। दूसरी डालो पोल पे, जो पोल पे जाएगी वो बड़ा एंगल है, तो ये बड़े एंगल से ही आएगी ऐसे, है ना। आप क्या कहते हो, क्या ये रियल वर्ल्ड में मिलने वाली है क्या? अरे बोलो, अरे बोलो, क्या ये रियल वर्ल्ड में मिलने वाली है क्या? क्या ये रियल वर्ल्ड में मिलने वाली है क्या? क्या मैं इसको आगे एक्सटेंड करूं और इसको भी आगे एक्सटेंड करूं तो ये मिलती हुई लग रही है क्या आपको? ये मिलती हुई नहीं लग रही है, तो क्या करना पड़ेगा? पीछे मिलानी पड़ेगी, जबरदस्ती खींच के, जबरदस्ती खींचो और पीछे दिखा दो, पीछे दिखा दो, पीछे दिखा दो, यहां दिखा दो, यहां आपको दिखानी पड़ेगी। ये रही इमेज, ठीक है जी, समझ में आया ना। इसलिए केस सबसे हट के केस है, है ना, इसलिए इस केस का नाम है छठा केस। छठा केस नंबर एक, नंबर एक। हाँ जी, बनी कहां है? मिरर के पीछे बोलते हैं बिहाइंड द मिरर।
मिरर के पीछे है ना तो बिहाइंड द मिरर बोलते हैं। नंबर दो, साइज में कैसी, ऑब्जेक्ट छोटा इमेज बड़ी है, एनलार्ज्ड, एनलार्ज्ड। नंबर तीन, ये रियल है कि वर्चुअल है? अरे रियल होती तो वहां बनती ना, वर्चुअल है भाई। और आप खुद चेक कर लो, ये इरेक्ट भी है, है ना, वर्चुअल के साथ इरेक्ट भी आता है, आ रखा है देखो, इसका भी सर ऊपर है, इसका भी सर ऊपर है, है ना। तो वर्चुअल है और अपराइट बोलते हैं या इरेक्ट बोलते हैं, बात एक ही है, ठीक है ना। वर्चुअल के साथ इरेक्ट भी है, है ना। तो भाई वर्चुअल इरेक्ट का इकलौता केस है, वर्चुअल इरेक्ट का इकलौता केस है कॉन्केव मिरर का, इसलिए ये स्पेशल है, इसलिए ये छठा केस है, इसका नाम हमने छठा केस रखा हुआ है, है ना। हाँ भाई चलते हैं कॉन्वेक्स मिरर की बात करते हैं। कॉन्वेक्स मिरर के दो ही केस है बस, है ना, हैप्पी हैप्पी दो ही केस है। एक है कि ऑब्जेक्ट कहीं बहुत दूर रखा हुआ है और दूसरा है कि ऑब्जेक्ट कहीं पास में रखा हुआ है, यहां पे ऑब्जेक्ट कहीं पास में रखा हुआ है, यहां पे जहां नापा जा सकता है, है ना। यहां पर काफी दूर है, नापा नहीं जा सकता, यहां इतना तो है कि नापा जा सकता है, ठीक है ना। तो object at infinity, object at finite distance, ठीक है। ये पी, ये एफ, ये सी, ये पी, ये एफ, ये सी, ठीक है। पैरेलल रेज आएंगी क्योंकि इनफाइनाइट है, है ना। तो दो रे दिखा दो आप पैरेलल मस्त, ठीक है ना। फोकस से होती हुई, रूल याद है, रूल याद है, अरे रूल याद करो। अगर लाइट रे पैरेलल आई, अगर लाइट रे पैरेलल आई, ठीक है, तो फोकस को यूज करके फैलेगी, फोकस को यूज करके फैलेगी। समझ में आया क्या? फोकस को यूज करके फैलेगी। कहां मीट कर रही है बेटा? अल्टीमेटली फोकस पे, वर्चुअली मीट कर रही है, लेकिन कहां कर रही है? फोकस पे। आगे छठा केस वाले ना, हाँ है ना, हाँ सही है, सही है। कहां मीट करेगी बेटा? फोकस पे। नंबर एक एट एफ, नंबर दो ऑब्जेक्ट काफी बड़ा है लेकिन इमेज है पॉइंट साइज्ड, बोलेंगे highly diminished, highly diminished. Number तीन, रियल है या वर्चुअल है? भाई रियल होती तो उधर कहीं मीट करती ना, नहीं कर सकती, वर्चुअली मीट हो रही है तो वर्चुअल है। और नंबर चार, वर्चुअल का तो इरेक्ट हमेशा जुड़ा होगा, तुम्हें दिख रहा है कि नहीं दिख रहा लिख देना है तुमने, ठीक है। फाइनाइट डिस्टेंस की बात करते हैं, सर से निकालनी है दो रे, पहली रे सीधी, तो फोकस का इस्तेमाल होगा और ये फैल जाएगी। दूसरी पोल पर डालेंगे, जितने एंगल पर है उतने एंगल से भागेगी ऐसे, ठीक है जी। अभी भी आपको दिख रहा होगा अभी भी आपको दिख रहा होगा बेटा कि ये भी अवे जा रही है और ये भी अवे जा रही है, ये मिलने वाली नहीं है, ये मिलने वाली नहीं है। तो क्या करेंगे, इसको तो पीछे एक्सटेंड कर दिया, इसको और कर दो पीछे एक्सटेंड, बस यहां बन गई आपकी इमेज, यहां बन गई आपकी इमेज। समझ गए ना? नंबर एक, हमेशा पी और एफ के बीच में ही बनेगी, जहां मर्जी रख लो, बिटवीन पी एंड एफ ही बनेगी। कोई भी फाइनाइट डिस्टेंस पकड़ लो, जहां मर्जी बना लो, हमेशा पी और एफ के बीच में मिलेगी आपको इमेज। ये जादू है, ये जादू है इस कॉन्वेक्स मिरर का कि हमेशा पी और एफ के बीच में ही इमेज आती है। नंबर दो, साइज में कैसी है? छोटी है, डिमिनिश्ड आती है, डिमिनिश्ड आती है। नंबर तीन, नंबर तीन, ठीक है, रियल है क्या? नहीं, रियल नहीं हो सकती भाई साहब, वर्चुअल है और इरेक्ट साथ में आएगा। मेरे आपसे कुछ सवाल हैं। अब आपने आठ केस पढ़ लिए हैं, आपने आठ केस पढ़ लिए हैं, मेरे आपसे कुछ सवाल है। सबसे पहला सवाल समझ में आया तो आग लगा दो, समझ में आया है तो आग लगा दो, चेक कर लो एक बार, सारे कर लो आराम से, आराम से। पहला केस इनफाइनाइट का, रूल फॉलो करते हुए चले, फिर बियॉन्ड सी तो इमेज सी और एफ के बीच में बनी है, सी है तो सी पे ही बनी है, सी एफ के बीच में तो बियॉन्ड सी बनी है, बड़ी बनी है, एफ पर है तो इनफाइनाइट बनी है, बहुत बड़ी बनी है। छठा केस वीवीआईपी केस, एफ और पी के बीच में तो बिहाइंड बनती है मिरर के, इंफिनिटी पर ऑब्जेक्ट हो कॉनके, कॉन्वेक्स मिरर में तो फोकस पे बनती है, और अगर कहीं फाइनाइट हो तो पी और एफ के बीच में बनती है, है ना? क्लियर है क्या? ठीक है। अब मेरा सवाल आपसे यह है, यस या नो में आंसर देना है आपने, ठीक है ना? यस या नो में आंसर देना है आपने। सवाल मेरा आपसे यह है, क्या कभी कॉन्वेक्स मिरर, पीछे बना ही हुआ है, क्या कभी कॉन्वेक्स मिरर रियल इमेज बनाता है, हां या ना? क्या कभी कॉन्वेक्स मिरर रियल इमेज बनाता है, हां या ना? ठीक है, आंसर सही है आपका, नहीं, हमेशा वर्चुअल ही बनाता है। चेक कर ले भाई, तीन नंबर यहां और तीन नंबर यहां चेक कर लो, वर्चुअल ही बनाता है। ठीक है, ठीक है। सवाल नंबर दो, सवाल नंबर दो, क्या कभी, क्या कभी कॉनकेव मिरर वर्चुअल इमेज बनाता है क्या? क्या कभी कॉनकेव मिरर वर्चुअल इमेज बनाता है क्या? क्या कभी कॉनकेव मिरर वर्चुअल इमेज बनाता है क्या? अरे यस लिख रहे हो, कब बनाता है? यस कैसे लिख रहे हो, कब बनाता है? कौन सा केस है वो? One two three four five, छह केस पढ़े तुमने, कहां देखा तुमने वर्चुअल है? कौन सा केस है वो? कौन सा केस है वो?
छठा केस। <laughs> सही है, मैं, मैं ढूंढ रहा था, मैं ढूंढ रहा था छठा कौन बोलेगा, कोई तो बोला छठा। हाँ जी, सिक्स्थ केस है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अपन तुमको कंफ्यूज कर रहा था, लेकिन अब तुमको कंफ्यूज नहीं कर रहा। तो सिक्स्थ केस है भाई जहां पर वर्चुअल इमेज बनाता है, ठीक है ना। सवाल नंबर तीन, सवाल नंबर तीन, सवाल नंबर तीन, क्या कभी, क्या कभी कॉन्वेक्स मिरर बड़ी इमेज बना सकता है ऑब्जेक्ट से? क्या कभी कॉन्वेक्स मिरर बड़ी इमेज बना सकता है क्या ऑब्जेक्ट से? क्या कभी कॉन्वेक्स मिरर बड़ी इमेज बना सकता है क्या ऑब्जेक्ट से? हाँ कि ना? हाँ कि ना? नहीं बना सकता, नहीं बना सकता। हाईली डिमिनिश और डिमिनिश, बड़ी बनाता ही नहीं है। दो ही तो केस है खाली कॉन्वेक्स के, दो ही तो केस है लल्ला, अरे मोई लल्ला, दो ही तो केस हैं, दोनों में डिमिनिश ही है भाई, ठीक है। तो ये जो बातें मैंने आपको बताई, इनमें से सीधे सीधे सवाल उठ के आ सकते हैं। जिन सवालों का आपने यस या नो में उत्तर दिया है ना, सीधे सीधे सवाल उठ करके आ सकते हैं। ट्रू फॉल्स बन के आ सकता है, एमसीक्यू बन के आ सकता है, असर्शन रीजन बन के आ सकता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा ऐसे सवालों का, ठीक है। अगर आपने एक चीज पढ़ ली है तो उसका हर डायमेंशन से एनालिसिस करना आपको चाहिए, है ना। और वो तब हो पाएगा जब हर एक बात दिमाग में बैठी हुई होगी, ठीक है। हमेशा ध्यान रखना बेटा, कॉन्वेक्स मिरर, हाँ जी सुन लो, रिवाइज करवा रहा हूं। कॉन्वेक्स मिरर ना तो कभी बड़ी इमेज बनाता है, ना कभी रियल इमेज बनाता है, ना कभी इन्वर्टेड इमेज बनाता है। यह हमेशा डिमिनिश वर्चुअल इरेक्ट बनाता है। देख लो, देख लो, diminish, diminish virtual erect, diminish virtual erect, diminish virtual erect ही बनाता है हमेशा। लेकिन, लेकिन कॉनकेव की बात अगर मैं करूं, कॉनकेव की बात अगर मैं करूं तो concave mirror, concave mirror real inverted के पांच केस बनाता है। उसमें बड़ी भी बनाता है, छोटी भी बनाता है, बराबर भी बनाता है। अरे बोलो हाँ, बड़ी भी बनाता है, छोटी बनाता है, बराबर भी बनाता है, है ना। और एक केस ऐसा है जिसमें वो वर्चुअल इरेक्ट बनाता है लेकिन उसको एनलार्ज्ड बनाता है। वो वर्चुअल इरेक्ट डिमिनिश नहीं बना सकता। कौन? कॉनकेव। वर्चुअल इरेक्ट डिमिनिश नहीं बना सकता, वर्चुअल इरेक्ट एनलार्ज्ड बनाता है। वो चेक कर लो, छठा केस, छठा केस है ना। वर्चुअल इरेक्ट एनलार्ज बनाता है, वर्चुअल इरेक्ट डिमिनिश नहीं बना सकता। लेकिन बेटा अगर आपको वर्चुअल इरेक्ट डिमिनिश चाहिए तो क्या करें? तो कौन सा मिरर यूज करें? अगर हमको वर्चुअल इरेक्ट डिमिनिश चाहिए तो कौन सा मिरर यूज करें? ऐसे सवाल उठ के आ जाएंगे, fill in the blank, assertion reason, ये वो फलाना ढिमकाना, कहीं ना कहीं एक नंबर में, है ना। सही है, कॉन्वेक्स यूज करें, ठीक है। तो I hope आपको अब पूरा पूरा हर डायमेंशन से एनालिसिस कर लिया गया है इस चीज का, ठीक है ना। बाकी आप सेल्फ स्टडी करो तो बहुत अच्छा रहेगा, है ना। रिवाइज करने के लिए ये छोड़ के जा रहा हूं, रिवाइज करने के लिए ये भी छोड़ के जा रहा हूं, ठीक है ना। सारे ऑब्जेक्ट की पोजीशन, सारी इमेज की पोजीशन, इमेज का साइज और नेचर सब कुछ लिखा हुआ है, ठीक है, आपके लिए छोड़ के जा रहा हूं।
कुछ यूजेस देख लेते हैं भाई। कॉन्केव मिरर टॉर्च में यूज होता है, कहां यूज होता है? तो देखो भाई टॉर्च ऐसी होती है, आपको पता है, है ना, यहां कहीं उसका बल्ब लगा होता है टॉर्च का, ठीक है ना। तो यहां पर कॉन्केव मिरर लगा रखा होता है बेटा, टॉर्च के अंदर कॉन्केव मिरर लगा रखा होता है, ठीक है ना। तो यहां से लाइट, यहां से लाइट निकलेगी, टकराएगी और सीधी हो जाएगी, निकलेगी, टकराएगी और सीधी हो जाएगी, निकलेगी, टकराएगी, सीधी हो जाएगी, निकलेगी, टकराएगी, सीधी। एक टाइप से ना ये फोकस पे ही है, तभी पैरेलल कर देता है, है ना। ये जो बल्ब होता है ये लगभग इसके फोकस पे ही होता है, इस मिरर के लगभग फोकस पे ही होता है, इसलिए क्या कर देता है, पैरेलल कर देता है इसको, ठीक है ना। सोलर डिवाइसेस को बनाने के काम भी आता है, बिल्कुल सही बात है भैया, क्योंकि सोलर कंसंट्रेटर का काम भी कर सकता है ये। सोलर कंसंट्रेटर का काम कि भाई ये देखो लाइट आई, ये देखो लाइट रेज आई, है ना, और ये सब कैसी आई, पैरेलल आई, है ना। तो क्या करेगा, सबको एक पॉइंट पर एकजुट कर देगा, है ना। एक पॉइंट पर क्या कर देगा, सबको एकजुट कर देगा, एकजुट कर देगा, यहां बना देगा, एकजुट कर देगा, यहां बना देगा, है ना। एक टाइप से क्या कर रहा है, इकट्ठा कर रहा है, है ना। कन्वर्जिंग नेचर का यूज कर रहा है अपने, ठीक है ना, कन्वर्जिंग नेचर का यूज कर रहा है अपने। ये कन्वर्जिंग का मतलब होता है इकट्ठा करना, है ना, इकट्ठा करना, है ना, वो इसका काम है, वो इसका काम है, ठीक है। शेविंग मिरर की तरीके से भी यूज होता है, कैसे? देखो शेविंग हो गया, मेकअप हो गया, वहां पर भी ये यूज होगा। कैसे पता है? छठा केस, अगेन छठा case is very very important case, इसलिए उसको छठा केस कहा जाता है। फोकस और पोल के बीच में जब भी ऑब्जेक्ट रखा जाएगा, आपको पता है, आपको पता है कि रियल तो बनता नहीं, वर्चुअल बनता है, पीछे बनता है, एनलार्ज बनता है। तो एक टाइप से क्या कर दिया, आपका मुंह जो छोटा सा था उसको बड़ा करके दिखाएगा, है ना। मेकअप करना हो, मेकअप करना हो, मेकअप करना हो या शेविंग करनी हो, है ना, तो उसके लिए अपना मुंह रखो पोल और फोकस के बीच में, आपका मुंह बड़ा होके दिखेगा, एनलार्ज दिखेगा, वर्चुअल इरेक्ट दिखेगा, है ना। आप सोचो आप मेकअप करने जा रहे हो, आपका मुंह उल्टा दिखे तो कैसा लगेगा आपको? उल्टा मुंह दिख रहा है। शेविंग करने जा रहे हैं, उल्टा मुंह दिख रहा है, तो फिर कहां रेजर चलेगा और कहां वो, तो तुम क्या ही समझोगे, छोड़ो अभी तुम्हारी तो दाढ़ी भी नहीं आई, है ना, समझ गए ना बात को। ऐसे ही डेंटिस्ट साहब, डेंटिस्ट साहब के पास गए, डेंटिस्ट साहब के पास गए और उन्होंने, उन्होंने मिरर ले रखा है, मान लो कॉन्वेक्स, तो जितना दांत है उसका भी छोटा दिखेगा, डिमिनिश्ड बनाता है ना कॉन्वेक्स, तो कॉन्केव चाहिए भाई, कॉन्केव चाहिए। दांत का इलाज करवाना है तो दांत को बड़ा करके देखना पड़ेगा भाई, है ना। तो अगेन उसके लिए क्या करना पड़ेगा, छठा केस, छठा case is very very important. छठा केस यहां रखा दांत, दांत हो जाएगा बड़ा, दांत रखा पोल और फोकस के बीच में और दांत कर दिया जाएगा बड़ा, ये देखो बड़ा दांत हो गया, समझ गए ना। तो ये होता है छठा case is very very important, समझ में आ गया ना। इसलिए हमेशा बोलता हूं कि छठा case is very very important. तो डेंटिस्ट वाली बात हो गई पूरी। कॉन्वेक्स मिरर का यूज भी देख लो। देखो भाई, जैसे कॉनकेव का काम होता है इकट्ठा करना, कॉन्वेक्स का काम होता है फैलाना। कॉन्वेक्स का काम होता है फैलाना। ये रहा कॉन्वेक्स मिरर, अरे बन जा, ये रहा कॉन्वेक्स मिरर। ये क्या करेगा, ये लाइट, आने वाली लाइट को फैलाएगा, आने वाली लाइट को क्या करेगा, फैलाएगा। इस पर लाइट पड़ती है, अरे बोलो, अरे बोलो, तुम क्या ही बोलोगे, तुम तो लिखोगे, अरे लिखो। अगर लाइट पड़ती है पैरेलल तो फोकस का प्रयोग करते हुए फैला देता है, फोकस का प्रयोग करते हुए फैला देता है, फोकस का प्रयोग करते हुए फैला देता है, फोकस का उपयोग करते हुए फैला देता है। अरे बोलो हाँ, तो फैला देता है कि नहीं? हाँ कि ना, हाँ कि ना? डाइवर्जिंग करता है, सर you are beautiful. अरे भाई जरा जेंडर देख के तो बात कर ले, हैं, या तू ग्रामर सीख ले, दो में से एक काम कर ले। डाइवर्जिंग यानी फैलाना, यानी फैलाना, है ना। तो लाइट को क्या करता है, फैला देता है, है ना। तो ऐसा ही कुछ है। रियर व्यू मिरर की तरीके से यूज होता है। रियर व्यू मतलब, रियर मतलब पीछे, व्यू मतलब देखना, पीछे देखना। पीछे देखने के लिए जो वो साइड के कान लगे होते हैं, देखे होंगे आपने, है ना, स्कूटर पे, स्कूटी पे, बाइक पे, या गाड़ियों के भी साइड के, ट्रकों के देखे होंगे, बड़े बड़े साइड कान होते हैं उनके, है ना। तो जो साइड वाले कान होते हैं, मतलब साइड मिरर बोलते हैं उसको, गाड़ी चलाने वाले समझते हैं उसको, कान बोलते हैं। बोलते हैं कान बंद कर लो, ओए टकरा जाएगी गाड़ी अभी, ओए मैं निकाल रहा हूँ, ओए ध्यान से, ओए कान, कान परे कर ले इसके, है ना, ऐसे बोलते हैं। तो वो जो साइड कान होते हैं उनको side mirror, side rear view mirror तो कौन ही बोलता है, साइड वाले कान बोलते हैं, है ना। हाँ तो यस यस, आप ठीक बोल रहे हो, hand more, yes hand more बोलना है, हैंड सम तो बोलना ही नहीं, क्योंकि हम सम तो नहीं है, हम तो मोर हैं, है ना। हाँ सही बात है, सही बात है, यस। तो रियर व्यू मिरर यानी पीछे देखने वाले जो मिरर होते हैं वो भी कॉन्वेक्स मिरर ही होते हैं, है ना। वहां पर क्या हो रहा होता है, वहां पर यह हो रहा होता है भाई कि कहीं कहीं से लाइट आ रही होती है, कहीं कहीं से दूर दूर की लाइट आ रही है, तो दूर दूर की लाइट को भी क्या करेगा, दूर दूर को भी, दूर दूर की भी लाइट को क्या करेगा, रिफ्लेक्ट करवाएगा, है ना। अब मान लो यहां पर ड्राइवर देख रहा है आंख लगा के, है ना, तो कहीं कहीं की भी लाइट क्या कर रही होगी, इसकी आंख में जा रही होगी टकरा करके, यहां की लाइट भी इसकी आंख में जा रही होगी टकरा करके, यहां की लाइट भी इसकी आंख में जा रही होगी टकरा करके, है ना। तो ये फायदा है, ये फायदा है, है ना। वाइड एरिया व्यू लेता है, देख लो, वर्चुअल डिमिनिश तो बनाता बनाता है, वर्चुअल का मतलब सीधी दिखाएगा आपको। अगर पीछे से ट्रक आ रहा है तो ट्रक सीधा दिखना चाहिए ना, उल्टा थोड़ी दिखना चाहिए ट्रक।
सीधा सीधा ट्रक देखना चाहिए, ट्रक छोटा दिखना चाहिए ताकि और भी चीजें आ जाएं। ट्रक के बगल में साइकिल चल रही है, साइकिल के बगल में कोई रिक्शा चल रहा है, वो सब आ जाए, इसलिए छोटी भी होनी चाहिए, डिमिनिश भी होनी चाहिए, है ना। और वो वाइड व्यू को कवर करता है, इट कवर्स वाइड व्यू, है ना। तो इसलिए समझ में आ गया, समझ में आ गया। हाँ, सिक्योरिटी मिरर वगैरह वगैरह, पार्किंग लॉट इत्यादि इत्यादि सारी बातें, है ना। न्यूमेरिकल पर चलते हैं बेटा, इसके बाद देंगे ब्रेक, reflection पूरा हो जाएगा उसके बाद ब्रेक देंगे, अभी कोई ब्रेक नहीं, अभी ब्रेक मांगा तो जबड़ा ब्रेक कर देंगे। साइन कन्वेंशन की बात करते हैं और फॉर्मूलों की बात करते हैं। देखो भाई, सबसे पहले आते हैं साइन कन्वेंशन पर, ठीक है। चलें देखो, sign convention, sign convention, sign convention को हम न्यू साइन कन्वेंशन भी कहते हैं। क्या कहते हैं, क्या कहते हैं? न्यू साइन कन्वेंशन भी कहते हैं। न्यू साइन कन्वेंशन, ओल्ड कौन सी थी मुझे नहीं पता, न्यू कौन सी है वो जो करवा रहा हूं वो वही जो ncert में दी हुई है, ठीक है ना। तो हम पढ़ रहे हैं कौन सी sign convention, new sign convention, है ना। एक बार हुआ क्या कि पेपर में आ गया what is new sign convention, तो बच्चे कह रहे सर ये न्यू कौन सी आ गई है। मैं कहा भाई कोई न्यू कोई ओल्ड कुछ नहीं है, जो कराई है वो लिख के आनी है, बात खत्म, है ना। फिर बच्चे कुछ तो लिख ही आए थे मेरे, हैं इतने तो होनहार समझदार हैं, है ना। अब तुम्हारा नहीं पता, तुम पहली बार जाओगे पेपर देने के लिए, है ना। वो बच्चे थोड़े से ज्यादा समझदार थे, वो वही लिखा है जो मैंने बताया था, तो वही लिखा ना, छोड़ के मत आना। क्या बोला न्यू साइन कन्वेंशन कौन, सर ओल्ड तो बताओ, ओल्ड तो बता ही नहीं। अरे ओल्ड तो मुझे भी नहीं पता <laughs> मैं क्या बताऊं, जो न्यू है वही ncert में, ठीक है। तो इसको न्यू साइन कन्वेंशन भी कहते हैं। चलो कोई नहीं, है ना, ऐसी ऐसी हरकतें करता है कभी कभी पेपर बनाने वाला, है ना। चलो देखो, तो सिस्टम क्या है, सिस्टम ये है भाई, ये है आपका मिरर, है ना। अब आपको पता है ये कौन सा मिरर है, ये है कॉनकेव मिरर, ठीक है। ये इसका पोल है, यहां पर सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है, यहां पर फोकस होता है, ठीक बात है। ऐसे ये कौन सा मिरर है भाई, ये कॉन्वेक्स है। राइट साइड में यहां सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है, यहां फोकस होता है, यहां होता है पोल, है ना। बचपन से जानते हो इस बात को, तो जब से जब से तुमने जन्म लिया है, है ना, तब से इस बात को जानते हो तुम तो, है ना। तो ये क्या है, ये है कॉन्वेक्स और ये है कॉन्केव, ठीक बात है, है ना। अच्छा, अब साइन कन्वेंशन कहां कहां यूज होती है जरा सुनो। डिस्टेंसेस निकालने के लिए साइन कन्वेंशन का बहुत काम है। डिस्टेंसेस निकालने के लिए मान लो भाई मैंने यहां पर ऑब्जेक्ट रख दिया, हमेशा ध्यान रखना सारे डिस्टेंस पोल से नापे जाएंगे। मेरे पीछे दोहरा लो एक बार ये बात, सारे डिस्टेंस पोल से नापे जाएंगे, ठीक है। पोल के लेफ्ट साइड सब नेगेटिव होगा, पोल के राइट साइड सब पॉजिटिव होगा, पोल वाली लाइन से ऊपर यानी प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर जाएंगे सब पॉजिटिव होगा, इससे नीचे आएंगे सब नेगेटिव होगा। यानी सेम टू सेम काम किसका हो रहा है, कार्टेशियन प्लेन वाले कोऑर्डिनेट्स का हो रहा है। ये प्लस एक्स है, ये माइनस एक्स है, ये प्लस वाई है, ये माइनस वाई है। लाइन से ऊपर जाने का मतलब प्लस वाई, नीचे आने का मतलब माइनस वाई, यहां जाने का मतलब प्लस एक्स, यहां आने का मतलब माइनस एक्स। ये जब बीच में है इसी का नाम पोल है, समझ गए ना। ओरिजिन ही पोल है, पोल ही ओरिजिन है, ओरिजिन ही पोल है, ठीक है। अच्छा, तो अब कहानी क्या है, कहानी ये है कि एक होता है यू, एक होता है वी, एक होता है एफ और एक होता है आर। नाम क्या है? यू होता है बेटा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, कहां से कहां तक का? पोल से लेकर के ऑब्जेक्ट तक का, दिस इज यू, ठीक है। वी होता है बेटा इमेज डिस्टेंस, है ना। अब मान लो इमेज यहां बन रही है, यहां बन रही है, तो पोल से लेकर के इमेज तक का डिस्टेंस इमेज डिस्टेंस, ठीक है। फिर आता है एफ, एफ बोले तो फोकल लेंथ। आपको पता है फोकल लेंथ कहां से कहां तक होती है? यहां से यहां तक होती है फोकल लेंथ। और रेडियस ऑफ कर्वेचर, आर बोले तो रेडियस ऑफ कर्वेचर, ये कहां से कहां तक होता है? ये होता है, ये होता है पी से लेकर के सी तक, है ना, ये होता है आर। अब इसमें से प्लस में क्या ले, माइनस में क्या ले, जरा बात को समझो। देखो यहां पर, यहां पर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस भी लेफ्ट साइड पर है तो नेगेटिव होगा, रेडियस ऑफ कर्वेचर भी लेफ्ट साइड पर है तो नेगेटिव होगा, फोकल लेंथ भी लेफ्ट साइड पर है इसलिए, मतलब पोल से हर चीज कहां है भाई, लेफ्ट में है, तो इसलिए क्या होगी, नेगेटिव होगी। समझ गए बात को? और यहां तो वी भी क्या आना चाहिए, निकल के नेगेटिव ही आना चाहिए, क्योंकि वी भी कहां है, लेफ्ट साइड पर है, है ना। लेकिन अगर यहां पर बात करें तो, यहां पर बात करें तो यहां एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, पहली रे सीधी फोकस से फैल के जाती है, दूसरी ऐसे ऐसे करके बना देते हैं, है ना, यहां मिलती है, पता आपको ये बात। तो मुझे एक बात बताओ, यहां पर क्या क्या पॉजिटिव में, क्या क्या नेगेटिव में है? तो भाई पोल से डिस्टेंस देखें यू का, तो यू तो नेगेटिव में है, लेफ्ट साइड पर है, लेकिन पोल से इमेज का डिस्टेंस we किसमें लेंगे, पॉजिटिव में लेंगे। पोल से फोकस तक का डिस्टेंस एफ पॉजिटिव में लेंगे, पोल से सेंटर ऑफ कर्वेचर तक का डिस्टेंस आर पॉजिटिव में लेंगे। समझ पा रहे हो बात को? समझ पा रहे हो बात को? तो लड़ने वाली बात नहीं है, लड़ने की कोई बात नहीं है, बात को आसान कर देता हूं। साइन कन्वेंशन तो समझ गए, बात को आसान कर देता हूं। आसान बात पता है क्या है? आसान बात है कि यू, यू हमेशा नेगेटिव होता है। यू बोले तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, क्योंकि ऑब्जेक्ट तो हमेशा लेफ्ट में ही रखना होता है। आपने आठ केस देखे, कितने देखे? आठ केस देखे। कोई ऐसा केस था जिसमें ऑब्जेक्ट को राइट साइड पर रखा हो? सारे लेफ्ट में थे। यू हमेशा क्या लेना? नेगेटिव लेना। वी तो फाइंड करना है, ये तो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, ये तो फाइंड करना पड़ेगा, है ना। अच्छा, लड़ाई जो मचेगी वो मचेगी फोकल लेंथ और रेडियस ऑफ कर्वेचर पर। तो उसके लिए क्या कहानी है? उसके लिए कहानी ये है, उसके लिए बात आपको ध्यान रखनी है कि भाई फोकस कॉनकेव मिरर में होता है लेफ्ट साइड पर, है ना, और कॉन्वेक्स मिरर में होता है राइट साइड पर। तो बात खत्म, झगड़ा खत्म, झगड़ा खत्म कि भाई जो लेफ्ट में है वो नेगेटिव, यानी फोकल लेंथ नेगेटिव में, रेडियस ऑफ कर्वेचर भी नेगेटिव में, for concave, for concave and for convex, convex के लिए फोकल लेंथ भी पॉजिटिव में और रेडियस ऑफ कर्वेचर भी किसमें, क्योंकि दोनों राइट साइड पर है ना।
फोकल लेंथ भी राइट साइड पर है तो पॉजिटिव में, radius of curvature right side पे है तो पॉजिटिव में। समझ गए? न्यूमेरिकल में यूज होंगे ये सब, ये सब न्यूमेरिकल में यूज होंगे, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा दो चीजें और हैं, एक होता है एचओ और एक होता है एचआई। एचओ क्या होता है? ऑब्जेक्ट हाइट, है ना, ऑब्जेक्ट की हाइट, और एक होता है इमेज की हाइट। तो देखो ये तो फिर से निकालनी होती है, इमेज की हाइट तो मोस्टली निकालनी पड़ती है, लेकिन ऑब्जेक्ट की हाइट हमेशा पॉजिटिव, क्योंकि हमेशा क्या कर रहे हो, ऊपर की तरफ ले रहे हो ना भाई, ऑब्जेक्ट हमेशा ऊपर रखा जाता है ऐसे, यहां भी देखो कहां रखा गया है, ऊपर रखा गया है ऐसे, इस लाइन से जो ऊपर होगा वो सब पॉजिटिव में होगा। तो, तो एचओ ऑब्जेक्ट हाइट भी किसमें लेंगे भाई, पॉजिटिव में ही लेंगे, है ना। तो ये दो चीजें तो आपने याद ही कर लेनी है, एक तो यू हो गया हमेशा नेगेटिव, एचओ हो गया हमेशा पॉजिटिव, ठीक है। फोकल लेंथ आपने देखना पड़ेगा, कॉन्केव है तो ले, तो नेगेटिव और कॉन्वेक्स है तो पॉजिटिव, ठीक है। इन बातों का ध्यान रखना है आपने, ठीक है। फॉर्मूलों पर चलते हैं, फॉर्मूलों पर चलते हैं भाई। एक फॉर्मूला है जिसका नाम है mirror formula, derivation not in syllabus for CBSE board. One by F is equal to one by V plus one by U. इसको ऐसे ही याद करना। बच्चा बोलता नहीं सर मैं तो ऐसे याद करूंगा क्योंकि cbsE में ऐसे, ncert में ऐसे लिखा है और स्कूल वाली मैडम ने भी ऐसे करवाया है, तो भाई तू ऐसे कर ले, कोई दिक्कत नहीं है, ये भी सही है, ये भी सही है। लेकिन अगर टीचर कुछ कह रहा है तो उसकी बात मान लो। One by V plus one by U करके इसको याद करना है ना, बाद में पता चलेगा क्या काम है, बाद में पता चलेगा काम क्या है। पहले वी क्यों याद करवा रहा हूं, है ना। तो मिरर फॉर्मूला होता है one by V plus one by U. दूसरा है मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला। मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला, मैग्निफिकेशन होता क्या है? मैग्निफिकेशन होता है बेटा कि कितनी हाइट ऑब्जेक्ट की है विद रिस्पेक्ट टू कितनी हाइट ऑब्जेक्ट की है। बोले तो, बोले तो इमेज की हाइट ऑब्जेक्ट के मुकाबले कितनी बड़ी या कितनी छोटी या बराबर है, वो बताता है मैग्निफिकेशन, ठीक है ना। मतलब ये रेशियो होता है height of image with respect to height of object का, समझ गए ना, ये रेशियो है। इसके अलावा एक फॉर्मूला और भी है जो आपको याद करना है, वो है माइनस वी बाई यू. दोनों मैग्निफिकेशन के फॉर्मूले बहुत काम के हैं, ठीक है ना। ये तीनों ही फॉर्मूले आपने याद करके चलने हैं। ओके, मिरर फॉर्मूला ये रहा one, one, one by V plus one by U और M is equal to minus V by U, ये मैग्निफिकेशन है। और H I by H O तो इसका जनरल फॉर्म है, ठीक है ना, डेफिनेशन से आया हुआ फॉर्मूला है। इसके अलावा कुछ टूल्स भी हैं जो मैं अपने क्लासेस के अंदर देता हूं बच्चों को, है ना, हथियार, है ना, औजार, है ना। टूल ना कह के इसको वेपन कहना चाहिए भाई, क्योंकि ये अभी तो टूल का काम कर रहा है लेकिन पेपर के टाइम पे ये वेपन का काम करता है, है ना। अब वेपन क्या है जरा सुनो, है ना, टूल सुनो क्या है। टूल ये है कि ये टूल आपको इमेज का नेचर पता करने में बहुत हेल्प करेगा, ठीक है ना। हाँ, इमेज का नेचर हेल्प करने में बहुत काम करेगा ये, है ना। तो टूल ना कहें वेपन कहें तो ज्यादा अच्छा है। बाकी जो बच्चे इसकी ताकत जानते हैं, जो बैचेस के अंदर पढ़े हुए हैं, उड़ान बैच जो हमारे चलते हैं 1.0, 2.0, 3.0 वगैरह वगैरह, बहुत सारे बैचेस हैं, है ना। तो वहां जो बच्चे पढ़ते हैं वो इस बात को जानते हैं कि इनकी सच में ताकत टूल जैसी नहीं है, वेपन जैसी ही है। एम की वैल्यू जो यहां से निकल के आएगी, एम की वैल्यू जो यहां से निकल के आएगी, अगर वो वन और जीरो के बीच में लाई कर रही है तो आपकी इमेज डिमिनिश्ड है पक्का। अगर वो एम की वैल्यू वन के बराबर आ रही है, चाहे प्लस में आए चाहे माइनस में आए, वो फर्क नहीं पड़ता। यहां पर साइन का लेना देना नहीं है कुछ भी, मैं आपको बता दूं। वैल्यू देखनी है साइन हटा के, फिर से बोल रहा हूं ये बात, वैल्यू देखनी है साइन हटा के, साइन प्लस हो माइनस हो फर्क नहीं पड़ता, वैल्यू वैल्यू पर फोकस करना है बस। प्रैक्टिस तो करवाऊंगा ही, चिंता ना करो, लेकिन साइन हटा के फोकस सिर्फ वैल्यू पर करना है। अगर वैल्यू मैग्नीट्यूड वन और जीरो के बीच में तो डिमिनिश है, वन के बराबर है तो सेम साइज है, सेम साइज है। और अगर वैल्यू वन से बड़ी है तो एनलार्ज्ड है, एनलार्ज्ड है, ठीक है। अब साइन की बात करते हैं। अगर आपको एम का साइन प्लस में मिले तो मैं सौ परसेंट गारंटी लेने को तैयार हूं कि वो इमेज वर्चुअल और इरेक्ट है। और अगर एम की वैल्यू माइनस है तो सौ परसेंट गारंटी के साथ वो रियल और इन्वर्टेड है, ठीक है जी। ये ताकत है इन हथियारों की। अभी समझ में नहीं आएंगे, जब लगाने होंगे तब मजा आएगा। अभी कोई मजा नहीं है, देखने में कोई मजा नहीं है, हथियार सीखने में, प्रैक्टिस करने में कहां मजा आता है, है ना। जब बैटल फील्ड में उतरते हैं तब आता है असली मजा तो, है ना भाई। जब फील्ड में खेलने उतरोगे तब मजा आएगा आपको, ठीक है। तो नेचर निकालने के टूल्स हैं बेटा, ये काम आएंगे। आइए सवाल पर चलते हैं। ओके, एक सवाल आया आपके सामने, अगर आप एक प्लेन मिरर के सामने खड़े होते हो, फिर आप एक कॉन्केव मिरर के सामने खड़े होते हो, और फिर आप एक कॉन्वेक्स मिरर के सामने खड़े होते हो, तो आपकी इमेज कैसी अपीयर होगी? तो भाई प्लेन की बात करें तो आपकी इमेज सेम साइज आएगी, है ना। कॉन्केव मिरर के सामने खड़े हों, है ना, तो एनलार्ज भी आ सकती है और डिमिनिश भी आ सकती है, डिपेंड करता है कहां खड़े हैं, लेकिन यह बात पक्की है कि रियल इन्वर्टेड बनेगी, है ना। और कॉन्वेक्स के सामने खड़े होंगे तो यह बात पक्की है कि डिमिनिश बनेगी, वर्चुअल बनेगी और इरेक्ट बनेगी। सही बात है ना, बहुत है इतना, ठीक है। सेम साइज और यहां पर भी वर्चुअल इरेक्ट ही आना चाहिए, ठीक है जी। अब ये बड़ी है छोटी है वो डिपेंड करता है किस डिस्टेंस पर खड़े हो आप कॉन्केव मिरर से, ठीक है जी। अगले सवाल पर चलते हैं। सवाल हर टाइप के आए हुए हैं भाई। Find the focal length of the convex mirror of radius of curvature 32 centimetre. तो रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना है जी? 32 सेंटीमीटर है। मैं पूछना आपसे ये चाहता हूं, प्लस में लूं कि माइनस में लूं? रेडियस ऑफ कर्वेचर को प्लस में लूं या माइनस में लूं? सवाल का जवाब मुझे चाहिए आप सबसे, सवाल का जवाब मुझे आप सबसे चाहिए। हम न्यूमेरिकल करने पे आ गए हैं तो सवाल के जवाब आपने देने पड़ेंगे, अभी तक तो सीख रहे थे। प्लस में होगा या माइनस में होगा? शिवानी बेटा गलत, किंग कॉन्ग बेटा गलत, रोहित यादव बेटा गलत, लेकिन बाकी सब बच्चे ठीक दे रहे हैं आंसर। मैंने तीन नाम लिए जो गलत दे रहे हैं। बेटा बात हो रही है किसकी? कॉन्वेक्स मिरर की बेटा, हाँ या ना? और आपको ये बात पता होनी चाहिए और याद होनी चाहिए कि कॉन्वेक्स मिरर के राइट साइड पर होता है centre of curvature, right side पर होता है फोकस। तो फिर राइट साइड जा रहे हो, अगर पोल से राइट जा रहे हो तो पॉजिटिव में रेडियस लेनी है ना, और फोकल लेंथ भी तो पॉजिटिव में ही लेनी है ना, ठीक है ना बेटा। तो पॉजिटिव होगा मेरे बच्चे, है ना, पॉजिटिव में 32 सेंटीमीटर। और फिर आपको फोकल लेंथ निकालनी हो तो वो आर बाय टू कर दो, आधी कर दो, रेडियस की आधी, है ना, रेडियस की आधी, तो प्लस बत्तीस बटा दो करोगे तो प्लस में सोलह आएगा, प्लस में सोलह सेंटीमीटर, एकदम सही आंसर है। नेक्स्ट पर चलते हैं बेटा। लो जी, बढ़िया सा सवाल आपके सामने। एक कॉन्केव मिरर है जो तीन गुना मैग्नीफाइड रियल इमेज बना रहा है एक ऑब्जेक्ट की, और वो ऑब्जेक्ट रखा हुआ है दस सेंटीमीटर पर। तो वो पूछता है कि इमेज कहां पर है। आओ गिवन लिखें, और कुछ नहीं, बस गिवन, परेशान नहीं होना, पैनिक नहीं होना, सिर्फ गिवन लिखना है। क्या बोल रहा है? कह रहा है कॉन्केव मिरर है। अच्छा, कह रहा है तीन गुना मैग्नीफाइड रियल इमेज बनाता है। आपको पता है रियल के साथ इन्वर्टेड फ्री मिलता है, हाँ या ना, है ना? रियल के साथ इन्वर्टेड फ्री मिलता है, फ्री मिलता है तो भाई एम की वैल्यू यानी जो मैग्निफिकेशन की वैल्यू है वो तीन गुना यानी थ्री है, तो मैं माइनस थ्री लूं या प्लस थ्री लूं? बस मुझे इतना बता दो आप, मुझे इतना बता दो बस, मैं गिवन में एम को माइनस थ्री लूं या प्लस थ्री लूं?
मैग्निफिकेशन को थ्री बोला है इसने, प्लस लेना चाहिए क्या माइनस लेना चाहिए? हथियार क्या कहते हैं, वेपन जो देखे थे वो क्या कहते हैं? वेपन जो देखे थे वो ये कहते हैं कि भाई अगर रियल इन्वर्टेड है ना तो एम नेगेटिव ले लियो, या एम नेगेटिव है तो वो रियल इन्वर्टेड है, बात तो एक ही है ना भाई, ठीक है। तो प्लस नहीं लेना मेरे बच्चे, रियल इन्वर्टेड के लिए जो हथियार चलाना सिखाया था वो एम नेगेटिव के लिए है मेरे बच्चे, तो एम को आपको माइनस लेना पड़ेगा और वही लेकर के सॉल्व करना पड़ेगा, नहीं तो आपका आंसर गलत आएगा। सौ परसेंट गारंटी के साथ कह रहा हूं कि आंसर गलत आएगा अगर आपने इसको प्लस ले लिया तो, ठीक है। कोई बात नहीं, इस टाइम पर काफी सारे बच्चे गलत भी लिख रहे हैं, लेकिन सीखने आए हैं तो सीख रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। अच्छा, ऑब्जेक्ट को कहां रखा हुआ? दस सेंटीमीटर पर, तो यू लेंगे भैया दस सेंटीमीटर। मुझे बताओ प्लस में लूं कि माइनस में लूं? ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को प्लस में लेना चाहिए कि माइनस में लेना चाहिए, बताइए? प्लस में लेना चाहिए कि माइनस में लेना चाहिए? सही है भाई, सही है, बिल्कुल माइनस में ही लेंगे, यू को माइनस में लेंगे, ठीक है ना। आपसे पूछा है वी बताओ, इमेज बताओ कहां है। इन तीनों को मिला के कोई फॉर्मूला पता आपको क्या? इन तीनों को मिला के कोई फॉर्मूला देखा था अभी पीछे क्या देखा था क्या? इन तीनों को मिला के कोई फॉर्मूला है क्या? M is equal to क्या? क्या? हाँ, माइनस वी अपॉन में you. Yes, एक बच्चा यहां पर लिख रहा है कॉनकेव में वर्चुअल भी तो बन सकती है। हाँ बिल्कुल बन सकती है, कौन मना कर रहा है, लेकिन दिया तो है कि रियल है, तो मैं क्यों मानूं कि वर्चुअल है? जब गिवन में है कि रियल ले, तो मैं क्यों वर्चुअल में घुसू भाई, मुझे क्या पड़ी है, है ना। तो m minus three है, माइनस का साइन इनबिल्ट है, है ना, बाय डिफॉल्ट डला हुआ है। V मुझे नहीं पता और u minus का टेन है, तो माइनस से माइनस तो कट गया, टेन जाएगा थ्री के साथ मल्टीप्लाई होने, तो v आ गया माइनस का थर्टी सेंटीमीटर। और कॉन्केव मिरर के लिए ऐसा होना भी चाहिए था, है ना, कि जब मैग्निफिकेशन ज्यादा है वन से, ज्यादा है वन से, तो रियल इन्वर्टेड एनलार्ज बन रही है, है ना। और रियल इन्वर्टेड एनलार्ज कौन से केस में बनती है? इतना, इतनी प्रैक्टिस नहीं होगी ना बहुत सारे बच्चों की, बहुत सारे बच्चे हैं यहां पर तो, है ना, इतनी प्रैक्टिस तो नहीं होगी ना बहुत सारे बच्चों की कि जो बता सके कौन सा केस है ये। केस बता सकते हो कौन सा है? केस बता सकते हो क्या कि ऑब्जेक्ट टेन पर रखा हुआ है, इमेज बन रही है तीस पर, कौन सा केस है ये?
शाबाश, बढ़िया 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 बढ़िया। हाँ बेटा सही है, सही है, वैसे जरूरत नहीं है लेकिन बस मैं आपको याद करवाने के लिए बोल रहा हूं यार, है ना, ताकि आपको चीजें याद आ जाएं। बना के नहीं आना डायग्राम, है ना, बस चीजें याद करवा रहा हूं आपको। ऑब्जेक्ट कहां रखा हुआ है बेटा? 10 पे, और इमेज क्या बन रही है? 30 पे, है ना। तो आपने पक्का ऑब्जेक्ट सी और एफ के बीच में रखा होगा, तभी तो बियॉन्ड बन रही है, है ना, तभी तो बियॉन्ड बन रही है, ठीक है ना, समझ पा रहे हो ना। देख लो इस इमेज को आप, इस इमेज की शक्ल देख लो, क्या ये रियल है? हाँ रियल है, बिल्कुल रियल रेस से मिलके बन रही है। क्या इन्वर्टेड है? हाँ देखो सर नीचे है इसका, है ना। क्या ये 3 टाइम्स मैग्नीफाइड है? हाँ बिल्कुल है। देखो ऑब्जेक्ट देखो और इमेज देखो, बड़ी है, बड़ी बनी है, एनलार्ज बनी है, है ना। और वी देखो 30 है, ऑब्जेक्ट यहां से यहां 10 है और यहां से यहां 30 है, है ना। ये सिर्फ समझाने के लिए बताया बेटा, जरूरत नहीं है इसकी, है ना, सिर्फ समझाने के लिए ताकि आप रिलेट कर पाओ, है ना। हाँ कोई एक्स्ट्रा चीज बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन फील करवाना पड़ता है बेटा इसको, है ना। एक बच्चा यहां पर लिख रहा है no need to teach extra sir. बेटा एक्स्ट्रा तो मैं कभी कुछ पढ़ाता ही नहीं हूं, लेकिन जब आप एक क्वेश्चन को जुड़ करके उसकी फील लोगे ना, तो आपको समझ में आएगा कि अप्रोच क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन को करने की, और उसके बाद जो क्वेश्चन आएगा, है ना। एक्स्ट्रा तो मैं कुछ भी नहीं बता रहा, एक्स्ट्रा बताने की तो जरूरत भी नहीं है और वो टाइम भी नहीं है कि मैं आपको एक्स्ट्रा कुछ बता सकूं, है ना यार। बोर्ड की तैयारी आप लोगों ने करनी है, लेकिन वो अप्रोच बहुत जरूरी है जो आप सीखोगे हर सवाल से, ठीक है ना। अब देखो यार, सवाल तो बहुत सारे हो सकते हैं, एक ही कॉन्सेप्ट पर तो 100 सवाल बन सकते हैं। मैं 100 सवाल थोड़ी ना करा सकता हूं, मैं कराऊंगा तो गिन चुन के 10 सवाल ही, लेकिन वो 10 सवाल ऐसी अप्रोच के साथ, ऐसी कहानी के साथ आपको करवाना चाहता हूं कि आप जिस भी सवाल को देखो आपको वो कहानी याद आए, या आप अपनी कहानी खुद बना पाओ, है ना, आप खुद सोचना सीख पाओ। तो सोचना सिखाने का काम तो मेरा है ना, मैं ही तो सिखाऊंगा ना आपको कि सोचना कैसे है, ठीक है ना। तो वो, वो काम जरूरी है, अप्रोच बतानी बहुत जरूरी है। एक ऑब्जेक्ट है 7 सेंटीमीटर लेंथ का, एक कन्वर्जिंग मिरर से रखा हुआ है 27 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर, और उसकी फोकल लेंथ है 18 सेंटीमीटर। तो वो कह रहा है कितने डिस्टेंस पर एक स्क्रीन रखनी चाहिए, है ना। At what distance from the mirror should the screen be placed. Screen कहां रखूं कि आपको एक शार्प इमेज मिले, साइज और नेचर भी आपने फाइंड करना है। आओ गिवन लिखते हैं। क्वेश्चन की लैंग्वेज जितनी मर्जी कंफ्यूजिंग हो, लेकिन गिवन लिखना हम सबका पहला कर्तव्य है भाई। ऑब्जेक्ट 7 सेंटीमीटर इन लेंथ का मतलब क्या है कि भाई ऑब्जेक्ट की जो हाइट है ना वो 7 सेंटीमीटर है, और इसको प्लस में ही लेते हैं, आपको पता है ना। एचओ को तो प्लस में ही लिया जाता है, वो तो माइनस में ले ही नहीं सकते, ठीक है।
कन्वर्जिंग मिरर का मतलब कौन सा मिरर होता है? इकट्ठा करने वाला, और इकट्ठा करने वाला होता है कॉन्केव, हाँ कि ना? इकट्ठा करने वाला होता है कॉन्केव, है ना। और कितने डिस्टेंस पर रखा हुआ है? 27, यानी यू लेंगे 27, लेकिन माइनस में लेंगे, क्योंकि यू हमेशा माइनस होता है, एचओ हमेशा पॉजिटिव और यू हमेशा माइनस, ठीक है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि फोकल लेंथ 18 सेंटीमीटर है, प्लस में लूं या माइनस में लूं? जवाब चाहिए, जवाब चाहिए, प्लस में लें कि माइनस में लें? आंसर बाद में बेटा, आंसर बाद में, जो पूछूं पहले वो बताओ। माइनस में लेंगे क्या? हर्ष यादव बढ़िया, लक्ष्य चौधरी बहुत बढ़िया, यस बिल्कुल माइनस में ही लेंगे बेटा, माइनस में ही लेंगे बेटा, है ना। इस तरफ कोई होगा ना, कॉन्केव मिरर है, इस तरफ होगा, लेफ्ट साइड पर फोकस होगा, माइनस में लेंगे, है ना। निकालना क्या क्या है जी? वी निकालना, एम निकालना, उसी से नेचर भी आएगा क्योंकि, है ना, और H I height of image निकालना। देखो लिखा हुआ है साइज भी पता करो, इमेज का साइज पता करो, नेचर। आओ कैलकुलेट करें, आओ कैलकुलेट करें, मेरे साथ साथ कैलकुलेट करना भाई, या मेरे से जल्दी कर लो तो बहुत अच्छी बात है। यू दिया है, एफ दिया है, वी निकालना है, हम लगाएंगे mirror formula, one by V plus one by U करके मैंने आपको याद करवाया है। एफ की जगह पर रखेंगे माइनस अठारह, वी अपने को नहीं पता, और यू हम रखेंगे माइनस का सत्ताईस, है ना। तो minus one by eighteen is equal to one by V minus एक बटा सत्ताईस, माइनस एक बटा सत्ताईस उठ के वहां जाएगा, बन जाएगा प्लस का एक बटा सत्ताईस माइनस का एक बटा अठारह is equal to one by V. Calculation continues. अठारह और सत्ताईस का एलसीएम चौवन ले लेते हैं, फिफ्टी फोर, सत्ताईस दूनी चौवन, अठारह तीय चौवन is equal to one by V. दो में से तीन गया तो एक बचा माइनस का, तो v बेटा निकल के आ गया माइनस का 54 सेंटीमीटर। एक बार जरा चेक कर लो यार, सही हूं कि नहीं हूं मैं, हो सकता है मुझसे भी गलती हो जाए, क्यों नहीं हो सकती भाई, बिल्कुल हो सकती है। M is equal to क्या होता है यार, माइनस we बटा you, minus तो इनबिल्ट है, ऐसे कैसे आएगा, v है फिर माइनस का चौवन और u कितना है, u है माइनस का सत्ताईस, माइनस से माइनस कटा, सत्ताईस दूनी चौवन, m निकल के आया माइनस का दो। अब मैंने आपसे कहा था कि यहां से आप नेचर लिख सकते हो, अब मैंने आपसे कहा था कि यहां से आप नेचर लिख सकते हो, है ना। सिर्फ वैल्यू को पकड़ो, क्या ये वैल्यू वन से बड़ी है कि नहीं? हाँ है। और ये माइनस का साइन अलग पकड़ो, वैल्यू अलग से पकड़ो, माइनस का साइन अलग से पकड़ो। क्या माइनस, क्या m नेगेटिव में है? बिल्कुल है, तो ये रियल है बेटा, और ये इन्वर्टेड है बेटा, और ये m बराबर m ग्रेटर देन वन से ये एनलार्ज्ड भी है बेटा जी, है ना। तो ये आ गया नेचर।
हथियार यूज हो रहे हैं, देख लो आपके सामने है, आपके सामने सामने हथियार देखो कैसे यूज हो रहे हैं। दो वैल्यू वन से बड़ी है, एनलार्ज हो गया। माइनस का साइन रियल इन्वर्टेड बताता है अपने को, टेंशन वाली बात ही नहीं है। आओ आओ m इज इक्वल टू ही बटा हो लगा लें, है ना भाई। M कितना है, माइनस का टू, ही नहीं पता, हो सात है, प्लस का मल्टीप्लाई हो गया तो एच आई बन गया माइनस का चौदह सेंटीमीटर। सारी कहानी हो गई खत्म। ठीक है जी, समझ में आ गया सोल्यूशन पूरा? अरे मोह लल्ला बोलो। हाँ भाई बच्चा पार्टी, चलें आगे। ठीक है, ये खतरनाक सवाल था, बढ़ते हैं आगे। आंसर दे दो जल्दी से, जल्दी आंसर दे दो फिर ब्रेक देता हूं मैं। जल्दी आंसर दो फिर ब्रेक दूंगा। Headlight of a car, solar furnace, कौन सा मिरर यूज होता है? कॉनकेव, है ना, बताया था अभी। हेडलाइट में क्या टॉर्च ही तो है यार वो। <laughs> हेडलाइट क्या होती है, टॉर्च ही तो होती है एक टाइप की। और सोलर फर्नेस क्या करता है, कन्वर्जिंग नेचर को यूज करता है मिरर के, है ना। तो कन्वर्जिंग नेचर के लिए कौन सा होना चाहिए बेटा, कॉनकेव ही तो होना चाहिए, हाँ कि ना, ठीक है ना। तो कॉनकेव आंसर है इसका। ठीक है, बाकी के चैप्टर पे बढ़ने से पहले हम लेते हैं एक नन्ना मुन्ना सा ब्रेक। कितने मिनट का चाहिए जल्दी बोलो। भोजन इत्यादि कर लोगे? भोजन इत्यादि कर लोगे क्या? कितने दिन का दूं, कितने देर का दूं? बीस मिनट तो कभी ना दूं, सत्रह मिनट पच्चीस सेकंड। मिलते हैं ब्रेक के बाद।
हाँ जी, हाँ जी, क्या हाल चाल? आवाज सभी को साफ सुनाई दे रही है तो कृपया एक बार फिर से बता देंगे, कमेंट सेक्शन के अंदर आग लगा देंगे अगर क्लास शुरू करनी है तो, जल्दी से जल्दी से, है ना। सत्रह मिनट पच्चीस सेकंड हुए समाप्त, आपका ब्रेक भी हुआ समाप्त। होपफुली आप सभी ने इन सत्रह मिनट पच्चीस सेकंड में अपनी जिंदगी का बेहतरीन खाना खाया होगा। <laughs> मैंने कुछ नहीं खाया, लेकिन मैं एकदम क्लास के बाद ही खाऊंगा। हाँ जी, क्या बात है, ओपी वॉइस आ गई है। चलिए शुरू करते हैं भाई, हमारा बचा कुचा बाकी का चैप्टर refraction of light की कथा शुरू करते हैं, है ना। reflection of light की कथा शुरू करते हैं, ठीक है, ओके ओके ओके। <clears throat> बात है refraction की। refraction का मतलब होता है लाइट का बेंड हो जाना, लेकिन कब? लाइट जब किसी एक ट्रांसपेरेंट मीडियम से निकल के किसी दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में घुसती है तो सीधी नहीं चल पाती है, बेंड कर जाती है। किसमें से निकल के किसमें जाने पर? ट्रांसपेरेंट मीडियम को छोड़ के दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में घुस जाने पर। अब ये ट्रांसपेरेंट मीडियम कौन-कौन से होते हैं भाई? तो बहुत सारे हैं, air, water, glass, plastic, kerosene, diamond इत्यादि, बहुत सारे हैं, एक दो थोड़ी हैं।
कोई एक दो थोड़ी है, बहुत सारे हैं भाई, है ना। ये सारे क्या हैं? ट्रांसपेरेंट मीडियम है, है ना। तो एक ट्रांसपेरेंट मीडियम से निकल के किसी दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम में अगर लाइट घुसती है तो क्या करती है? बेंड करती है। जैसे देखो यहां पर कर रही है, ये देखो ये लाइट आ रही है, है ना, ये कोई सोर्स है, सोर्स में लाइट निकल के आई, ये एयर है, है ना, ये एयर है, ये कांच है, ग्लास है, ये ग्लास है ना। तो एयर घुसी, एयर से घुसी लाइट किसमें? ग्लास में, है ना। तो क्या कर गई आपको दिख रहा है, ये इस पाथ पर आगे नहीं बढ़ी, है ना, ये इस पाथ पर आगे बढ़ सकती थी ना यार, ऐसे आगे बढ़ जाती ना, नहीं बढ़ी। हुआ क्या, ये इस पाथ पर आ गई यहां ऐसे, है ना। और फिर से देखो क्या हुआ, फिर से देखो क्या हुआ, फिर से ग्लास से कहां जा रही, एयर में जा रही, तो फिर से क्या करेगी, फिर से बेंड करेगी, फिर से बेंड करेगी, है ना। ये इस पाथ पर भी आगे नहीं बढ़ी, जिस पाथ पे चल रही थी उस पर भी आगे नहीं बढ़ी, क्या करेगी, फिर से बेंड करेगी। समझ रहे हो ना। तो जब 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 मीडियम में चेंज आएगा तब तब बेंड करेगी। इस प्रोसेस को कहते हैं refraction of light. देख लो, लिख लो, whenever light moves in one same medium it follows straight line path, but when it travels from one medium to another medium it path doesn't remain straight line, it bends. भैया बेंड हो जाता है, ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है जी, बेंड हो जाता है। आगे चलते हैं। अब भाई दो प्रकार के मीडियम होते हैं, दो प्रकार के मीडियम होते हैं, एक होता है रेरर मीडियम और एक होता है डेंसर मीडियम। किसे कहते हैं रेरर, किसे कहते हैं डेंसर, बात को समझो। देखो ऐसा है, ये जो रेरिटी और डेंसिटी है ना, ये हमको पता चलती है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू से, ठीक है। बाद में पढ़ेंगे उसको भी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को बाद में पढ़ेंगे, है ना। तो हमें असल में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू ये बताती है कि कौन सा मीडियम डेंसर है और कौन सा मीडियम रेरर है, ठीक है। जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होता है ना, हाँ जी, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होता है ना, वो डेंसर ज्यादा होता है, वो डेंसर ज्यादा होता है। और जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होता है ना, है ना, वो रेरर ज्यादा होता है, ठीक है, वो रेरर ज्यादा होता है। समझ गए? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू से पता करते हैं कौन सा मीडियम डेंसर है और कौन सा रेरर है, है ना। और करेंगे बात रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में, अभी नहीं, अभी छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट बिल्डअप करते हैं, ठीक है। तो which has less density and speed of light is more in it. एक बात का और ध्यान रखना भाई, ये जो बेंडिंग होती है ना लाइट की, इसके पीछे का जो कारण है ना, वो कारण है लाइट की स्पीड का कम हो जाना। मतलब जब लाइट किसी रेरर मीडियम से डेंसर मीडियम में आती है तो लाइट की स्पीड कम हो जाती है, और जब डेंसर से रेरर में दोबारा जाएगी ना तो लाइट की स्पीड फिर बढ़ जाएगी। देखो रेरर में लिखा हुआ लाइट की स्पीड क्या हो गई है, मोर, यानी बढ़ गई है, समझे ना। और डेंसर में क्या होता है, which has more density and speed of light is lesser in it, वहां पर स्पीड ऑफ लाइट घट जाती है। तो सीधी बात बताऊं, सीधी बात बताऊं, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होता है ना तो मीडियम डेंसर ज्यादा होता है, तो उसके अंदर स्पीड ऑफ लाइट कम होती है, स्पीड ऑफ लाइट कम होती है, है ना। इवन वेवलेंथ जो होती है, आपको पता लाइट एक वेव भी है, तो वेवलेंथ भी क्या होती है, कम हो जाती है। समझ गए ना। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितना ज्यादा होगा उतना ही ज्यादा मीडियम डेंसर होगा, लाइट की स्पीड उतनी ही घटेगी, वेवलेंथ भी उतनी ही घटेगी। ठीक है जी, ये कहानी जुड़ी हुई है आपस में, और करेंगे इस बारे में चर्चा बाद में, लेकिन अभी नहीं, है ना। ये देखो refraction आपको ऐसे ऐसे देखने में आती है। इवन मेरा ये जो चश्मा है, है ना, इसके जो ये लेंस हैं ये कांच के नहीं है, ये प्लास्टिक के हैं। फाइबर होता है, फाइबर या प्लास्टिक हो सकता है, है ना, ये उसके लेंस हैं, है ना। ये कांच वाले लेंस नहीं, कांच वाले लेंस होते थे बहुत भारी, पहले के टाइम पे चश्मे बनते थे कांच वाले, ग्लास वाले, आजकल बनते हैं फाइबर वाले, प्लास्टिक वाले, हल्के चश्मे बनते हैं आजकल, है ना। तो ये चश्मे, ये जो प्लास्टिक है, ये प्लास्टिक भी क्या है, अलग मीडियम है एयर से, है ना। एयर एक अलग मीडियम हो गया, ये, ये फाइबर एक अलग मीडियम हो गया। तो लाइट क्या कर रही है, इसके थ्रू भी बेंड कर रही है। लेंस है ना ये, इसके थ्रू भी क्या करेगी, बेंड करेगी। ऐसे देखो एक पेंसिल को डाला होता आपने कांच के ग्लास के अंदर, तो ऐसा लगता है कि टूट गई है, है ना, वो टूट के अलग हो गई है, ऐसा अपीयर होता है। ये किस लिए होता है, refraction की वजह से होता है, ठीक है ना। The bending of light ray, the bending of light ray when it passes from one medium to another is called refraction. इसी को कहते हैं refraction, समझ गए ना, ये डेफिनेशन है, ठीक है। अब ये डायग्राम आपके सामने आ गया, डायग्राम इंपॉर्टेंट है जी, ठीक है, diagram is important. Incident ray आई, कोई मीडियम है ऊपर, कोई और मीडियम है ऊपर, इंसिडेंट रे आई, ठीक है, यहां पर आके गिरी, ये क्या है, ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है। क्या बोलते हैं इसको, इसे बोलते हैं पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, है ना। और इसके बाद मीडियम चेंज हो रहा है, ये देखो, ये सब्सटेंस वन कोई और है, टू कोई और है, अलग अलग मीडियम है, तो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में लाइट घुसेगी। देखो इस पाथ को आगे ट्रेस नहीं कर पाई, देख रहे हो ना, इस पाथ को आगे ट्रेस नहीं कर पाई, क्या हो गई, बेंड हो गई, ये मुड़ गई, है ना। और आप देख सकते हो कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल अलग अलग है, एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ refraction क्या है, अलग अलग है, सेम नहीं है, है ना। तो यहां पर, यहां पर एंगल आई एंगल आर बराबर नहीं होते, नहीं होते, है ना। एंगल आर एंगल आई बराबर नहीं होते। अगर refraction हो रही है, बेंडिंग हो रही है, I R बराबर नहीं हो सकते, एक बड़ा एक छोटा होगा ही होगा, एक बड़ा एक छोटा होगा ही होगा। बीच में क्या बना, बीच में नॉर्मल बना। नॉर्मल क्या करता है, एंगल नापता है। देखो यहां भी एंगल नाप रहा है, यहां भी एंगल नाप रहा है, एंगल नापते हैं इस नॉर्मल से, ठीक है जी। चलें आगे, कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स। इंसिडेंट रे आपको पता क्या होता है, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस मैंने आपको बता दिया। रिफ्रैक्टेड रे, जो बेंड होके रे गई है उसको रिफ्रैक्टेड रे कहते हैं। नॉर्मल रे नहीं होती कोई, नॉर्मल नॉर्मल होता है बस, परपेंडिकुलर लाइन जो डलती है। एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है आपको पता है, एंगल ऑफ refraction क्या होता है आपको पता है। सबकी डेफिनेशन यहां पर फिलहाल आपके सामने दी गई है, वन मार्क के अंदर पूछी जाती है इसीलिए, ठीक है ना। बात करते हैं हम लॉज ऑफ refraction की, ठीक है। ये जो refraction के लॉज हैं इसमें से एक लॉ बिल्कुल सेम है, बिल्कुल सेम है जो reflection का था। कौन सा वाला? ये पहला वाला, इंसिडेंट रे, नॉर्मल और refracted ray lie on the same plane, एक ही प्लेन पर क्या करते? लाई करते। ये है पहला पॉइंट। ये सेम लॉ है वही जो reflection में था, ठीक है ना। लेकिन दूसरा वाला जो है ना, इसको बताने में समय लगेगा, वो समय लगाएँगे लेकिन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के साथ, अभी नहीं। ये जो दूसरा लॉ है इसको समझाने में समय लगाऊँगा, लेकिन जब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पढ़ेंगे तब, अभी नहीं, ठीक है ना। तो अभी के लिए आप सिर्फ इसको देख देख लो। ये रेशियो है sine of angle of incidence का to the sine of angle of refraction, जो कि हमेशा कांस्टेंट रहता है किसी एक पेयर ऑफ मीडिया और एक फिक्स्ड वेवलेंथ के, ठीक है ना। लिख देता हूँ इसको मैं, अभी समझ में नहीं आएगा लेकिन समझाऊँगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के साथ, ठीक है। Sine i divide by sine r हमेशा कांस्टेंट होता है, लेकिन कब तक? लेकिन कब तक? साइन आई साइन आर का रेशियो हमेशा कांस्टेंट होता है, लेकिन कब तक? बोलते हैं ये तब तक कांस्टेंट होता है जब तक आपने पेयर ऑफ मीडिया नहीं छेड़ा। मीडिया मतलब एक से ज्यादा मीडियम को मीडिया कहते हैं, है ना। पेयर ऑफ मीडिया मतलब ये जो दो मीडियम है, एक से आ रही है दूसरी में जा रही है, तो दो मीडियम हो गए नहीं हो गए? आराम से सुनो बात को। अगर कमेंट सेक्शन में लगे रहोगे कमेंट करने में और कमेंट पढ़ने में तो बात समझ में नहीं आएगी। अगर पढ़ना चाहते हो तो फुल स्क्रीन करके पढ़ो, सच बता रहा हूँ, ये इतना आसान नहीं है समझना, बाद में रिपीट रिपीट लिखोगे। पहले ही बता रहा हूँ, पढ़ना चाहते हो तो फुल स्क्रीन करके पढ़ो, और कमेंट करने वाले कमेंट करते ही रहेंगे, उनका तो मैंने भी कोई ठेका नहीं ले रखा है ना, और ना आपने कोई ठेका उनको सुधारने का लेना है, ठीक है। वो हर जगह मिलेंगे ऐसे लोग, ठीक है ना भाई। तो जिन्होंने नहीं पढ़ना वो कमेंट करें और कमेंट पढ़ें, लेकिन जो पढ़ने चाहते हैं वो सीरियस होकर के फुल स्क्रीन करके पढ़ें। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, समझ में नहीं आता। तो sine i by sine r constant के बराबर होगा, लेकिन कब तक? तब तक जब तक पेयर ऑफ मीडिया सेम रखोगे। पेयर ऑफ मीडिया सेम रखने का मतलब होता है कि आपने जो दो मीडियम ले रखे हैं, एयर ले रखा है, कांच ले रखा है, या कांच ले रखा है, पानी ले रखा है, जो भी आपने दो मीडियम ले रखे हैं वो आपने बदलने नहीं है। अगर आपने वो बदल दिए, यानी कांच की जगह कुछ और रख लिया, एयर की जगह, मतलब कुछ भी दोनों में से चेंज कर लिया आपने, तो फिर sine i by sine r का रेशियो कांस्टेंट नहीं रहेगा, कुछ और वैल्यू आ जाएगी। समझ गए ना? तो कांस्टेंट कब तक? जब तक पेयर ऑफ मीडिया सेम रहेगा तब तक, और दूसरा जब तक वेवलेंथ सेम रहेगी तब तक। वेवलेंथ को आप फिलहाल कलर समझ सकते हो, वेवलेंथ को फिलहाल क्या समझ सकते हो आप? कलर समझ सकते हो। जब तक आप लाइट का कलर चेंज नहीं करते, मतलब पहले मान लो आप पीली लाइट डाल रहे थे, येलो येलो लाइट डाल रहे थे, तो कुछ साइन आई कुछ साइन आर बनता था।
तो आपने जब जब पीली लाइट डालेंगे तब तक sine i by sine r constant ही बना रहेगा, किसी एक कांस्टेंट के बराबर ही रहेगा। लेकिन अगर आपने कलर चेंज कर दिया, मतलब इस बार पीली लाइट नहीं डाल रहे, इस बार नीली लाइट डाल रहे हैं, ब्लू लाइट डाल रहे हैं, तो फिर sine i by sine r का कोई नया कांस्टेंट आएगा, sine i by sine r का रेशियो चेंज हो जाएगा, समझ गए ना। लेकिन जब जब पीली डालोगे तब तब वही वाला कांस्टेंट आएगा जो पहले कभी आता था, जब जब पीली लाइट डालते थे, समझ गए। तो वेवलेंथ को भी क्या रखना, सेम रखना, मीडियम जो जोड़ा है मीडियमों का वो भी क्या रखना, सेम रखना, ये कहता है स्नेल्स लॉ। खैर और बात करेंगे बाद में जब इसको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के साथ रिलेट करेंगे, तो अभी नहीं कर रहे, लेकिन सब्र रखना पड़ेगा आपको। चलो जी, refraction जब लाइट पास करती है किसी डेंसर से रेरर में, है ना, तो पहले रेरर से डेंसर बता देता हूं, है ना, ये ज्यादा जल्दी याद होता है बच्चों को। पहले रेरर से डेंसर बता देता हूं। देखो भाई, जब भी कभी लाइट किसी रेरर मीडियम से किसी डेंसर मीडियम में जाती है, बोले तो एक ऐसा मीडियम जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 2 है मान लो, और ऐसे मीडियम में जा रही है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 2.1 है, तो इससे तो डेंसर ही हो गया ना। अरे बोलो, अरे बोलो, ये 2, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 2 है, इसका 2.1 है, तो डेंसर तो हो गया ना यार, थोड़ा तो ज्यादा है ना, हाँ है, ठीक है ना। तो अपने आप में क्या बन गया, ये डेंसर बन गया, कोई दूसरा मीडियम होगा, है ना। तो लाइट आ रही है रेरर से, बोलेंगे इंसिडेंट रे है, है ना, ये गिरी पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर, यहां बनेगा नॉर्मल, यहां बनेगा नॉर्मल, है ना। इस एंगल का नाम होगा एंगल ऑफ इंसिडेंस। सही बात है, पुरानी बात है, नई बात तो नहीं है कोई, पहले से जानते हो इस बात को तो आप, है ना। लेकिन अब नई बात क्या है पता है कि जब जब रेरर से डेंसर जाएगा ना, ये नॉर्मल की तरफ बेंड करता है ऐसे, ये एंगल हो जाएगा छोटा, ये रे हो जाएगी रिफ्रैक्टेड रे। समझे बात को? यानी ये जो लाइट आई है ना, ये जो लाइट आई है ना, ये मुड़ जाएगी नॉर्मल की तरफ, है ना। ये जानी चाहिए थी ऐसे, अरे बोलो, लेकिन ऐसे चली जाएगी मुड़ के, है ना। ऐसे जानी चाहिए थी लेकिन ऐसे मुड़ के चली जाएगी, समझे बात को? ठीक है, तो it will bend towards normal, normal की तरफ बेंड कर जाएगी, ठीक है ना। लिख देता हूं यहां पर बेंड्स टूवर्ड्स नॉर्मल, ठीक है ना। ये रूल नंबर 1 मान करके चलो आप। अब रूल नंबर 2 की बात करते हैं। यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर कोई डेंसर मीडियम है जी, मान लेते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.8 और ये जा रही किसी रेरर मीडियम में, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मान लो 1.2, है ना। तो आपको दिख रहा है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा डेंसर होगा, कम है रेरर होगा, ठीक है जी। तो क्या होगा, अब क्या होगा, लाइट आई, लाइट आई, इंसिडेंट रे पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर गिरी, नॉर्मल खींचा, एंगल ऑफ इंसिडेंस बनाया, ठीक है। इस बार डेंसर से रेरर में जाएगी तो it will bend away from normal. वहां क्या हुआ था, नॉर्मल की तरफ मुड़ी थी, यहां नॉर्मल से अवे मुड़ेगी, यानी इस पाथ पर तो चलने से रही, इस पाथ पर तो नहीं चल सकती, है ना, इससे अवे भागेगी, यानी ऐसे भागेगी, समझ गए ना। ये एंगल होगा बड़ा, एंगल are, समझ गए बात को। This, this will be refracted ray R R, ठीक है जी। तो यहां लिख देता हूं bend, bends away from normal. ये है जी रूल नंबर टू। जब जब डेंसर से रेरर जाएगी it will bend away from normal, normal से दूर भागेगी, ठीक है ना। तो ऐसा ही हो भी रहा है, यहां पर आपको दिख रहा है नॉर्मल से दूर भाग रही है। ठीक हो गया, बहुत आसान, बहुत इजी। आगे चलते हैं, पढ़ते हैं refraction थ्रू ग्लास स्लैब, ठीक है ना। अब ग्लास स्लैब के अंदर कैसे यूज करना है इसको, तो डायग्राम इंपॉर्टेंट है भैया। तो आपने एक रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब ले रखा है, स्लैब समझते हो ना, क्यूबॉइड होता है बेटा, तो कांच का स्लैब है ये, ग्लास का क्यूबॉइड है ये, ठीक है। इसके एक फेस पर लाइट डलेगी और दूसरे से बाहर निकालेंगे ऐसे, ठीक है ना। तो ये कैसे होता है जरा देखते हैं, ठीक है। अभी तो ये कांच है, ग्लास है, इसके आसपास क्या है, एयर है, यहां भी एयर है और यहां भी एयर है, आसपास एयर है, बीच में कांच है, ठीक है। तो सुनो अब क्या होगा, अब होगा ये कि लाइट आएगी, ये नॉर्मल बनेगा, इसे बोलेंगे इंसिडेंट रे, इसे बोलेंगे नॉर्मल वन, पहला नॉर्मल है ये, क्योंकि यहां पर पहली बार refraction होगी, दूसरी बार तो यहां होगी। पहली बार एयर से ग्लास में जा रही है लाइट, तो मैं आपको आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वन, है ना, और ग्लास का वन से तो ज्यादा ही होगा, तो डेंसर ग्लास हुआ, है ना, और रेरर एयर हुई। तो भाई एक बात बताओ, ये एंगल आई है, है ना, और अगर यहां पर लाइट बेंड कर रही है, कहां से कहां जाते हुए, एयर से ग्लास में जाते हुए, रेरर से डेंसर में जाते हुए, तो will it bend away from normal या टुवर्ड्स नॉर्मल, कहां बेंड करेगी, क्या मानते हो आप, क्या मानते हो? ऊपर रेरर मीडियम है, अंदर डेंसर मीडियम है, टुवर्ड्स नॉर्मल बेंड होगा या अवे होगा? बता चुका हूं मैं ऑलरेडी, बताओ। टुवर्ड्स होगा, टुवर्ड्स होगा, ठीक है। ऐसे तो नहीं दिखा सकता ना, ऐसे करना पड़ेगा मुझे, हाँ कि ना, है ना, मोड़ना पड़ेगा ना इसको, तो मोड़ दी, और जब तक मीडियम में चलेगी तब तक तो सीधी चलेगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मोड़ दी मैंने लाइट, है ना। तो ये हो जाएगा भाई एंगल are, ठीक है, और ये रे बन जाएगी रिफ्रैक्टेड रे, ठीक है जी। फिर से फिर से एक और बार देखो मीडियम चेंज होने वाला है। अरे हाँ की ना, जैसे यहां पर मीडियम चेंज हुआ था एयर से ग्लास, अब ग्लास से एयर में चेंज होगा जी, ग्लास से एयर में चेंज होगा जी। तो इसलिए उठा के एक और नॉर्मल यहां रख देते हैं क्योंकि अब फिर से चेंज होने वाला है। बोलो भाई हाँ कि ना। और इस बार, इस बार लाइट डेंसर से जा रही रेयरर में वापस एयर आ गया, देखो ग्लास से निकल गया। तो इस बार क्या होगा, बेंड अवे, पहले से अवे लिखना चालू कर दिए। क्या बात है, क्या बात है भाई, बहुत बढ़िया है ना। तो it will bend away from normal, यानी नॉर्मल से अवे जो है कि ये बेंड कर जाएगी, इस पाथ पर आगे नहीं चल पाएगी, है ना। ठीक है जी, ये हो गया एंगल ई। एंगल आर ये था, रिफ्रैक्टेड रे ये थी। इस रे का नया नाम है, इसे बोलते हैं इमरजेंट रे, ई आर, और इस एंगल को बोलते हैं एंगल ऑफ इमरजेंस, ठीक है। और इस नॉर्मल को बोलते हैं एन टू, नॉर्मल टू। समझ गए? सारी लिस्ट साइड में बना रहा हूं, एक बार देख लो जरा। एक है I R, एक है आर आर, एक है ई आर, फिर एक है angle I, angle R, angle E, N one, N two, और एक होता है डी। अब ये डी कौन है? बाकी सारे तो आपने देख लिए, इंसिडेंट रे देख लिया, हाँ देख लिया, रिफ्रैक्टेड रे देख लिया, इमरजेंट रे देख लिया, angle I, angle R, angle E, ये भी तीनों देख लिए। इनका नाम भी लिख देता हूं चलो, क्योंकि स्पेलिंग में गड़बड़ करते हैं बच्चे। इसका नाम है बेटा इमरजेंट रे और इसका नाम है एंगल ऑफ इमरजेंस, ठीक है। दो नॉर्मल हो गए। ये डी कौन है? ये डी कौन है? बच्चे जानते हैं इसको, बच्चे जानते हैं डी कौन है। इस डी को बोलते हैं लेटरल डिस्प्लेसमेंट या फिर ऑप्टिकल शिफ्ट, ये दोनों नाम है इसके। कैसे निकलता है ये, आओ देखो भाई, बात को समझना। जब तक ये लाइट के सामने स्लैब नहीं था, हाँ कि ना, जब तक इस लाइट के सामने स्लैब नहीं था तब तक तो वो इसी वाली लाइन को आगे ट्रेस कर रही थी, है कि नहीं, है ना। तब तक यही तो लाइन थी जो ट्रेस हो रही थी, है ना। लेकिन जैसे ही स्लैब आया, फाइनली यहां से लाइट निकली है। पहले ऐसे आकर के आगे बढ़ सकती थी, लेकिन स्लैब के आने के बाद क्या हुआ, यहां निकली है। तो यानी इन दोनों के बीच का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बोलो या परपेंडिकुलर डिस्टेंस बोलो, इसे डी कहते हैं, इसे डी कहते हैं। समझ गए ना। नाम है लेटरल डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। होता क्या है ये, होता है ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है ना। देखो लिखा हुआ है, it is the perpendicular shift in the path of incident ray when it travels through certain media and then returns to its original media, ठीक है ना। जब भी, जब भी कभी लाइट रे चलेगी तो जो ओरिजिनल मीडियम था उससे और जो हुआ है एक्चुअल में उसके बीच का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा को कहते हैं लेटरल डिस्प्लेसमेंट या लेटरल शिफ्ट भी बोलते हैं इसको, ठीक है, ऑप्टिकल शिफ्ट भी बोल सकते हैं इसको, ठीक है ना। इससे ज्यादा डिटेल नहीं है सिलेबस में कि किस पे डिपेंड करता है, वो सब ट्वेल्थ में है, ठीक है ना, इतना बहुत है, ठीक है। लेटरल डिस्प्लेसमेंट की कहानी इतनी बहुत है, ठीक है। refraction की वजह से क्या क्या होता है भाई देख लो। एक डंडी, एक स्टिक अगर पानी में डाली जाए टूटी हुई अपीयर होती है, मुड़ी हुई अपीयर होती है, आपको पता है, ठीक है। और क्या होता है इससे, कोई चीज अगर पानी के बेस पर पड़ी है तो वो उठी हुई दिखती है, है ना, ऐसा लगेगा कि बेस पे नहीं है, वो थोड़ी सी उठी हुई लगेगी आपको, है ना। मछुआरे मछली पकड़ते हैं तो उनको आइडिया होता है इस बात का कि भाई जहां हम तीर मारेंगे वही मछली है, है ना। लेकिन आप अगर मछली पकड़ने गए खुद को समझ के ए वन मछुआरा, आज तो मछली पकड़ूंगा, है ना, तो जैसे ही आप वहां पर तीर मारोगे या वो जो होता है पिक करने का, जो पिक होती है उनकी, वो अगर मारोगे आप तो वहां मछली आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि, क्योंकि तुम लोगों ने refraction तो पढ़ा ही नहीं, तुम तो चैट कर रहे थे। जब सर refraction पढ़ा रहे थे तब तो तुम चैटिंग कर रहे थे, है ना। तो you can not be a good मछुआरा if you do chatting, है ना। If you want to become a good मछुआरा, stop chatting right now and listen to me very carefully, है ना। क्योंकि जितने भी मछुआरे बने हैं इस देश में वो सब Physics पढ़ के ही बने हैं बेटा। हाँ, उनको ये बात पता है, उनको ये बात पता है कि मछली नीचे है ओरिजिनली, उसकी इमेज ऊपर दिखती है, उसकी इमेज ऊपर उठी हुई दिखती है, ठीक है ना। इसको एपरेंट डेप्थ, एक्चुअल डेप्थ क्या करके पढ़ाया जाता है क्लास बारहवीं के अंदर, है ना। अभी जरूरत नहीं है पढ़ने की इस चीज को, ठीक है जी। तो चीज उठी हुई दिखती है, है ना, तो तुम पकड़ नहीं पाओगे। फेल मछुआरे, <laughs> फेल्ड मछुआरे, क्या फायदा हुआ बताओ। पढ़ लेते हैं Physics थोड़ी सी, आओ आओ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पढ़े, है ना। देखो भैया हंसी मजाक की बातें हो गई, बहुत हंस रहे हो तुम लोग कमेंट सेक्शन के अंदर, लेकिन अगर ये टॉपिक में तुम लोग सीरियस होकर के, जैसे अभी मेरी शक्ल हुई हुई है, ऐसी शक्ल के साथ अगर तुमने इस टॉपिक को नहीं पढ़ा तो ये टॉपिक समझ में नहीं आएगा। इस टॉपिक की फील लेनी हो अगर, और फील नहीं लेनी हो तो फिर तो स्कूल में ही पढ़ लेते ना, फील लेने ही तो आए हो ना, तो इसलिए शक्ल कैसी बनानी है, मेरे जैसी, ऐसी, समझ गए ना। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पढ़ते हुए शक्ल कैसी बनानी है, ऐसी, सीरियस, समझ गए। हाँ, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स समझ में ही तभी आएगा, ठीक है, फील ही तभी आएगी जब इसको सीरियसली सुनोगे और चैटिंग करनी बंद करोगे, है ना। नहीं तो वैसी मछुआरे वाली जॉब तो तुम्हारी चली गई है, है ना, मछुआरा तुम बन नहीं पाओगे, कम से कम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ही पढ़ लो, ठीक है जी। तो आओ सबसे पहले सुनो कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता क्या है, है ना? सबसे पहले सुनो कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता क्या है। देखो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है एन से डिनोट, ठीक है, किससे डिनोट, एन से डिनोट, एन टेंथ क्लास में एन से करते हैं, ट्वेल्थ क्लास में म्यू से करते हैं, म्यू इस सिंबल से करते हैं ना, अभी छोड़ दो इसको, ठीक है, एन से डिनोट होता है, ठीक है।
देखो लिखा हुआ है refractive index is denoted by N, और उसके कोई यूनिट नहीं होते, यूनिटलेस होता है। जैसे मैग्निफिकेशन भी यूनिटलेस है, ऊपर भी हाइट है नीचे भी हाइट है, सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कट गया। ऐसे ही रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की भी कोई यूनिट नहीं होती, ऊपर भी स्पीड है नीचे भी स्पीड है। और स्पीड की यूनिट क्या होती है? नाइन्थ क्लास पढ़ के आए हो, नौवीं पास, और नौवीं पास क्या होती है? नौवीं पास ही तो, दसवीं कहां पास हो ये, तभी तो पढ़ने आए हो, दसवीं पास हो जाते तो पढ़ने थोड़ी आते तुम, है ना। तो नौवीं पास बताओ, स्पीड की यूनिट होती है मीटर पर सेकंड, मीटर पर सेकंड से मीटर पर सेकंड कट जाएगा तो कोई यूनिट नहीं बचेगी, है ना, इसलिए यूनिटलेस होता है ये। ठीक है जी, सही बात है ना, सही बात होता ना, सही बात करो ना। हाँ, किलोमीटर पर आ रहे भगवान, ऐसा यूनिट पूछ रहा था मैं। <laughs> स्पीड ऑफ, बड़े चालू बनते हैं, चालू चालू नंबर एक, speed of light in vacuum divide by speed of light in given medium. अब समझो कहानी क्या है, कहानी क्या है। देखो भाई, बात कुछ ऐसी है कि दो टाइप के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होते हैं, दो टाइप के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होते हैं, एक होता है एब्सोल्यूट और एक होता है रिलेटिव। एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। सबसे पहले रिलेटिव पढ़ते हैं क्योंकि एब्सोल्यूट उसका स्पेशल केस है। <laughs> पहले रिलेटिव पढ़ते हैं क्योंकि एब्सोल्यूट उसी का स्पेशल केस है, है ना। देखो रिलेटिव कहां लगाना है आपने, जहां मन करे वहां लगाना है, बस एक जगह मन चुराना है, जहां मन करे वहां लगाना है, बस एक जगह पर मन चुराना है। कहां मन चुराना है, वो एब्सोल्यूट वाला केस है, है ना। आओ करते हैं बात। देखो रिलेटिव का मतलब होता है कि कोई भी दो मीडियम हो सकते हैं, ए बी, कोई भी दो मीडियम हो सकते हैं, है ना। ए बी छोड़ो, पी क्यू करता हूं, पी क्यू, कोई पी मीडियम है कोई क्यू मीडियम है, ठीक है। तो लाइट पी से आई और क्यू में घुस गई, बेंड तो होनी है, reflection की बात तो हो ही रही है यहां पर, है ना यार, है ना यार, refraction की बात तो हो ही रही है, ठीक है ना। तो लाइट पी से आ रही है, क्यू में जा रही है, ओके। कौन रेयरर कौन डेंसर, अभी बात नहीं कर रहे उस बारे में, अभी हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को लिखना सीखेंगे, उसका मतलब समझेंगे क्या होता है। तो देखो भाई, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमेशा ध्यान रखना उस मीडियम का निकलता है जिस मीडियम में लाइट घुसती है, जहां से आ रही है उसकी कोई खास अहमियत नहीं है, समझ गए ना। तो अब मुझे एक बात बताओ, पी या क्यू, लाइट घुस किसमें रही है? बोलो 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 बोलो, कमेंट सेक्शन का प्रयोग करो और बोलो। काम के टाइम कमेंट सेक्शन यूज नहीं करते, वैसे कुछ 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 लिखते रहेंगे। बोलो पी या क्यू, लाइट घुस किसमें रही है? घुस किसमें रही है? क्यू में। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका निकलेगा? क्यू का।
समझ गए? जिसमें घुसती है उसका निकलता है, ठीक ठीक है ना। अच्छा, अब इसको पूरा कैसे लिखेंगे? इसको लिखेंगे भाई Q में घुस रही है और P से आ रही है, Q comma P, ठीक है। Refractive index of Q with respect to P, पूरा ऐसे बोलते हैं इसको, है ना। लिख देता हूं, पूरा लिख देता हूं, refractive index of Q with respect to, with respect to P, W R T होता है विद रिस्पेक्ट टू, ठीक है। तो refractive index of Q with respect to P, N Q P, ऐसे लिखेंगे, समझ गए ना। अच्छा अच्छा अच्छा, practice practice practice. Light आई, लाइट आई और यहां घुस गई, है ना, एक्स वाई। बताओ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैसे लिखें, बताओ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैसे लिखें, बताओ बताओ कैसे लिखें, एक्स वाई या वाई एक्स? अबे घुस किसमें रही है वो देख, वाई में। घुस किसमें रही है? वाई में। और आ कहां से रही है? एक्स से। जहां से आ रही है वो बाद में, समझ गए ना। आ कहां से रही है? एक्स। घुस किसमें रही है वो चक्कर वाई में, तो वाई पहले लिखा जाएगा। समझ बात को, समझ कॉन्सेप्ट को पकड़, शब्दों को पकड़, लाइन को दिमाग में बिठा, जिसमें घुसती है वो पहले लिखा जाता है। समझ गया? समझ गया? समझ गया ना? जिसमें घुसती है वो पहले लिखना है। इतना ठीक है? इतना क्लियर है? इतना क्लियर है? ठीक है। अब equal to, equal to refractive index होता पता क्या है? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है स्पीड ऑफ लाइट का रेशियो, ठीक है। तो हम इसको लिखेंगे ऐसे, डिवाइड डाला क्योंकि रेशियो है ना, तो डिवाइड डालना पड़ेगा, है ना। तो ऊपर लिखना है, ऊपर लिखना है वो जहां से आई है और नीचे लिखना है वो जहां गई है, यानी ऊपर वाला ऊपर और नीचे वाला नीचे। ये वी क्यों लिखा है? Velocity, velocity of light in P divide by velocity of light in Q, समझ गए? ऐसा लिखना है। ऊपर वाला ऊपर नीचे, न्यूमरेटर उसको बनाना है जो ऊपर वाला, यानी ऊपर वाला कौन? जहां से पहला आया है, फर्स्ट मीडियम ऊपर, सेकंड मीडियम नीचे, समझ गए ना। अच्छा एक बात अब याद कर लो, एक बात जो मैं बोलूंगा वो याद कर लो। देखो, जिसमें लाइट घुसती है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालते हैं, है ना, इतनी बात तो समझ गए। जिसमें लाइट घुसती है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालते हैं, है ना, और लाइट की स्पीड उसकी रखते हैं नीचे। वी क्यू देखो, क्यू निकाल रहे हैं ना, क्यू लिखा हुआ है नीचे, क्यू का रखा हुआ है नीचे रखा हुआ है, समझ गए ना। तो जिसका निकालना है उसको नीचे रखेंगे, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है उसकी स्पीड नीचे रखेंगे, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है उसकी स्पीड नीचे रखेंगे, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है उसकी स्पीड नीचे रखेंगे। समझ गए? समझ गए? Practice, practice.
ध्यान से देख लो, एन से लाइट आ रही है, एम में घुस रही है। पूरा बताओ एन कैसे लिखूं, है ना, और वी ऊपर और वी नीचे क्या आएगा, पूरा बताओ, पूरा बताओ, ढंग से बताओ, अब पूरा बताओ, ढंग से बताओ, अब ढंग से बताओ। एन से आ रही है, एम में घुस रही है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट कौन है? हमारे लिए इंपॉर्टेंट कौन है? जिस समय घुसती है वो इंपॉर्टेंट है, यानी एम पहले लिखेंगे, है ना, और जो पहले लिखा उसी की स्पीड नीचे आएगी, बात खत्म। समझ गए ना? जो पहले लिखा उसी की स्पीड नीचे आएगी, है ना। एन से आ रही थी, एन ऊपर आ गया, क्लियर है, है ना। ये था रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। एब्सोल्यूट क्या होता है सर? एब्सोल्यूट इसका स्पेशल केस है। क्या स्पेशल है? स्पेशल ये है कि पहला मीडियम एयर फिक्स करना है, ठीक है। First medium is fixed as air और वैक्यूम, ठीक है ना, यही होता है absolute. A for absolute, A for air, ठीक है। एयर या vacuum is fixed as medium one, ठीक है, ठीक है। मीडियम वन में एयर या वैक्यूम फिक्स करना है। बोले तो, बोले तो ये, बोले तो ये कि भाई एयर है यहां और नीचे है मान लो कांच, मीडियम वन एयर है, मीडियम टू क्या ग्लास है। लाइट आनी चाहिए एयर से और घुसनी चाहिए ग्लास में, है ना। अब ये थोड़ा मैंने गड़बड़ कर दी, ऐसे जानी चाहिए, है ना, इधर को बेंड होगी ना एयर से, है ना। वो ज्यादा दिल पे मत लेना इस बात को, अभी सिर्फ लिखना सिखा रहा हूं, अभी सिर्फ लिखना सिखा रहा हूं। हाँ, तो एयर से आ रही है, कांच में जा रही है। भाई साहब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैसे लिखेंगे जरा बताओ, किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकलेगा, किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकलेगा जी, किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकलेगा जी? ग्लास का। शाबाश शाबाश, बिल्कुल ठीक बात है भाई। हम यहां पर लिखेंगे ग्लास, है ना, कॉमा एयर, बिल्कुल सही बोल रहे हैं बच्चे। लेकिन एक बात बताऊं, एक बात बताऊं, एब्सोल्यूट में ना एक छूट मिली हुई है। क्या छूट मिली हुई है पता है? एयर ना लिखो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप इसको ऐसे भी छोड़ दोगे ना तो यह एब्सोल्यूट ही है, कॉमा में एयर है ही है। ऐसा मान लो यहां इनविजिबल कॉमा एयर है ही है, है ना, लिखने की जरूरत नहीं है, छूट दे रखी है ncert ने और पूरी दुनिया की Physics वाली कम्युनिटी ने छूट दे रखी है कि भाई एन ग्लास लिखा हो ना तो समझ जाओ एब्सोल्यूट ही है, एयर ही है पहला, दूसरा कौन सा है ग्लास, सेकंड मीडियम कौन सा है ग्लास है। हाँ, तो अब मैं, अब मैं पूछना चाहता हूं कि ऊपर कौन सी स्पीड नीचे कौन सी स्पीड लिखूं, सर ऊपर ऊपर वाली स्पीड, नीचे नीचे वाली स्पीड। आपको पता है एयर में लाइट की स्पीड होती है सी, याद आया? सी थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। अरे सबसे पहली स्लाइड में बताई थी ये बात भाई, सी से डिनोट करते हैं। कहां गए, कहां गए? ये देखो, ये देखो, ये देखो, स्पीड लाइट की थ्री इंटू टेन की पावर एट सी से डिनोट करते हैं, वैक्यूम या एयर में होती है। भूल गए गजनियों? अरे याद करो, याद करो गजनियों, याद करो। आया याद? आया याद के नहीं? अरे कितने पेज पढ़ा दिए भाई, अरे भाई, अरे घने पेज हो लिए। लो भाई, तो ऊपर स्पीड क्या है भाई? सी है, और नीचे स्पीड क्या है? वी है। इसको वी लिख दो या वी ग्लास भी लिख सकते हो आप, वी ग्लास, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। समझ गए? ये होता है एब्सोल्यूट, ये होता है एब्सोल्यूट। आगे बात समझ में? आगे बात समझ में? आगे बात समझ में? एक और लो, एक और लो। Practice, for the practice purposes, for the practice purposes air नहीं लेंगे इस बार, हम लेंगे वैक्यूम। ये रहा वैक्यूम, ये है वैक्यूम, है ना, और जा रहा है जेड में, कोई जेड मीडियम है ना, वैक्यूम से लाइट आ रही है और जेड में जा रही है। हाँ जी, कैसे लिखूं? एन इज इक्वल टू ऊपर क्या नीचे क्या, यहां क्या लिखूं? एन, एन के नीचे क्या, ऊपर क्या, सब बताओ, सब बताओ, पूरा कच्चा चिट्ठा बताओ मुझे, कैसे लिखूं? सही है, सही है, एनजेड लिखना पड़ेगा, सही बोल रहे हो बच्चा। ऊपर क्या लिखूं नीचे क्या लिखूं ये बता दो अब। आरएचएस बता दो, आरएचएस बता दो, आरएचएस, आरएचएस बता दो, आरएचएस, आरएचएस बता दो बेटा। वैक्यूम में भी तो स्पीड सी ही होती है, वैक्यूम में भी तो, एयर में भी सी है और वैक्यूम में भी सी है, तो ऊपर तो सी आएगा और नीचे क्या आएगा? नीचे आएगा वीजेड। हाँ, सी बाय वीजेड, ठीक है ना, सी बाय वी, ओके। तो, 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 तो प्रैक्टिस भी हो गई, कॉन्सेप्ट भी समझ में आ गया कि रिलेटिव कब और एब्सोल्यूट कब, है ना। तो मेरे बच्चे, मेरे बच्चे मुझे ये बता दे, मुझे ये बता दे, ये कौन से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला है, रिलेटिव का या एब्सोल्यूट का? कृपया प्रकाश डालें, कृपया प्रकाश डालें मेरे दिमाग पे। ये फॉर्मूला किसका है, एब्सोल्यूट का कि रिलेटिव का?
बोल किसका है ये? शाबाश शाबाश, बिल्कुल ठीक बेटा। ऊपर वैक्यूम की बात करी गई है ना, या एयर की भी करी जाती तो, तो एक ही बात होती, ये एब्सोल्यूट ही होता है ना, ये एब्सोल्यूट ही होता। अच्छा, अब मुझे अगर रिलेटिव लिखना हो तो, तो देखो मैं क्या लिखूँगा, एन एन टू कॉमा वन, है ना, टू से मुझे ज्यादा प्यार है, टू में लाइट घुस रही है तो मैं बोलूँगा भाई ये है speed of light in medium two, और ऊपर लिखूँगा speed of light in medium one. समझ गए ना? ये फॉर्मूला किसका बन गया जी? ये फॉर्मूला बन गया रिलेटिव का। और आपको एक बात बताऊँ, इनकी डेफिनेशन भी यही है, इनकी डेफिनेशन भी यही है, और तो और डेफिनेशन भी यही है। Absolute refractive index defines as the ratio of the speed of light in vacuum to the speed of light in that medium. ठीक है, relative refractive index for a given medium is the ratio of speed of light in medium 1 with respect to speed of light in medium 2. समझ गए ना? Speed of light in medium 1 to speed of light in medium 2। जैसा लिखा गया फॉर्मूला यही इनकी डेफिनेशन भी है, बस द रेशियो ऑफ करके लगा देना आपने आगे, और कुछ नहीं है, बहुत सिंपल। ठीक है, यूनिट दोनों के ही नहीं होते, चाहे रिलेटिव हो चाहे एब्सोल्यूट हो, यूनिट दोनों के ही नहीं है। ठीक बात है, बढ़िया बात है, है ना। सिंबल की फॉर्म में देखना चाहो, ये देखो, ये देखो, N is equal to C by V, और एन मान लो आपने टू कॉमा वन लिखना है तो we one ऊपर we to नीचे, और यहाँ पर आपने कोई मीडियम की चर्चा करनी हो तो यहाँ मीडियम ले लो। समझ गए ना, नीचे वाले से ज्यादा प्यार है, है ना, नीचे वाले से ज्यादा मतलब है अपने को, ठीक है ना, जिसमें गई है उससे ज्यादा मतलब है, टू टू, ठीक है, क्लियर बात है ना। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के इतने से कॉन्सेप्ट अगर आपने समझ लिए सारे क्वेश्चन बन जाएँगे। आओ क्वेश्चन करते हैं, आओ सवाल करें, आओ सवाल करें। क्या कह रहा है बेटा, पढ़ो मेरे साथ सवाल पढ़ो, खूब सारे सवाल लाए हो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पर, घबराने की जरूरत नहीं है, डरने की जरूरत नहीं है, खूब सवाल है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसी मटेरियल का दिया हुआ है 1.4, आओ गिवन लिखें, आओ गिवन लिखें। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसी मटेरियल का दिया हुआ है 1.4, ठीक है। Velocity of light in vacuum दे रखी है आपको, यानी सी आपको पहले से दे रखा है। कितनी अच्छी बात है, देखो कितने सुंदर इंसान है ये कि आपको सी की वैल्यू दे रखी है। Find the velocity of light in that material, यानी वीएम निकालना है आपको। हाँ जी, हाँ जी, सबसे पहले एक बात बताओ, गिवन लिख लिया सही है, गिवन लिख लिया सही है, मेरा सवाल आपसे लेकिन अलग है। मेरा सवाल वही है जिस हिसाब से मैंने आपको पढ़ाया है। मैं आपसे पूछना ही चाहता हूँ कि यहाँ पर जो चर्चा की गई है वो एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की करी गई है या रिलेटिव की करी गई है, बस मुझे यह समझा दो आप। एब्सोल्यूट की चर्चा है या रिलेटिव की चर्चा है? पढ़ो और बताओ, पढ़ो और बताओ, एब्सोल्यूट की चर्चा है या रिलेटिव की चर्चा है, बताओ।
ऐसा कैसे कह रहे हो यार एब्सोल्यूट, मैं कैसे मान लूं? तुम सब लिख रहे हो यहां पर एब्सोल्यूट की चर्चा, कैसे कैसे भाई कैसे, मुझे बता दो कैसे? तुम्हें किसने बोला एब्सोल्यूट की चर्चा? कैसे पकड़ कैसे पा रहे हो? ये उन बच्चों को हेल्प करेगा जो बच्चे नहीं पकड़ पा रहे, है ना। तुम कैसे कह रहे हो ये एब्सोल्यूट है? वैक्यूम, शाबाश, सक्षम ने सबसे पहले आंसर दिया है और बाकी सब बच्चे बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। यस, देखो देखो velocity of light in vacuum बोला गया है यार, है ना। यहां पर यह तक नहीं लिखा कि कहां से आ रही है कहां को जा रही है, इतनी बड़ी कहानी बोली नहीं, सवाल में बोलेगा भी नहीं, आपको खुद पकड़ना है, है ना। और एक तरीका और बताऊं पकड़ने का, एब्सोल्यूट पकड़ने का एक तरीका पता क्या है? एब्सोल्यूट पकड़ने का एक तरीका है कि यहां पर ना कभी भी ये शब्द नहीं लिखे होंगे विद रिस्पेक्ट टू, कहीं लिखा है? कहीं लिखा है? इस पूरे को पढ़ के देखो, कहीं लिखा है विद रिस्पेक्ट टू? मीडियम अलग है या मीडियम वो है, एक मीडियम से दूसरे, ऐसा कुछ लिखा है क्या? नहीं, सीधा लिखा है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मटेरियल का इतना है, ये एब्सोल्यूट ही है, ये एब्सोल्यूट ही है। सीधा सीधा जब भी लिखा हो ना एब्सोल्यूट होता है। समझ जाओ इस बात को, पकड़ने की कला सीखो, क्वेश्चन को तोड़ने की कला सीखो, क्वेश्चन को तोड़ना आना चाहिए। कॉन्सेप्ट सीखना एक अलग चीज है भाई, उसको अप्लाई करना टोटली अलग चीज होती है, है ना। उसके लिए आपको क्वेश्चन को तोड़ना आना चाहिए, है ना। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मटेरियल का 1.4 दे रखा है, इसका सीधा मतलब यह है कि यहां पर एब्सोल्यूट की चर्चा है। और भाई तू गिवन ना लिख चाहे, तेरे को ना दिया होता गिवन विवन कोई दिक्कत नहीं थी, तू सीधा लिखता एन इज इक्वल टू होता है सी बाय we. बोलो हाँ, पता है ना एब्सोल्यूट का ये फॉर्मूला है, n is equal to C by V. N दिया हुआ है, हाँ दिया हुआ है 1.4, सी बच्चे बच्चे को याद होना चाहिए, थ्री इंटू टेन की पावर एट, ये तो बड़े सुंदर इंसान है कि इन्होंने गिवन कर रखा है, है ना। और डिवाइड बाय we आपको निकालना है, जो भी उस मटेरियल की बात हो रही है, है ना, या सिर्फ वी लिख लो कोई दिक्कत नहीं, वी ऊपर 1.4 नीचे, जो भी आंसर आएगा सो आ जाएगा, है ना। मैं नहीं कर रहा इसको सॉल्व, मैं नहीं कर रहा। 1.4 से डिवाइड करोगे आंसर आपने खुद निकाल दिया, चलो लिख देता हूं 2.14, ठीक है, काफी सारे बच्चे निकाल रहे हैं 2.14 इंटू टेन की पावर 8 मीटर पर सेकंड, ठीक है जी, ठीक है जी, आप लोगों ने निकाला तो मैंने लिख दिया, नहीं तो मैं छोड़ देता इसको, है ना। मेरे लिए सवाल को तोड़वाना ज्यादा आसान है और, और सॉल्यूशन करना इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट मेरे लिए नहीं है। हाँ जी, हाँ जी, सबसे पहले मुझे आप इस सवाल को, मैं पढ़ूंगा ही नहीं, आप खुद ही पढ़ो, अंग्रेजी खुद ही पढ़ो। मेरा बस आपसे यह सवाल है कि ये जो 1.5 दिया है और ये जो 1.8 दिया है, इसमें से रिलेटिव कौन सा है और एब्सोल्यूट कौन सा है? ये मेरा सवाल है आपसे।
मेरा आपसे सवाल है, इसमें से, इसमें से रिलेटिव कौन सा है और एब्सोल्यूट कौन सा है? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर दिया हुआ है 1.5, ये रिलेटिव है या एब्सोल्यूट है? और फिर ग्लास का दिया हुआ है 1.8, ये रिलेटिव है या एब्सोल्यूट है? देखो सवाल को मेरे साथ पढ़ो, सवाल को मेरे साथ पढ़ो। देखो बेटा, सीखने की बहुत जरूरत है अभी भी बहुत सारे बच्चों को, क्योंकि बहुत सारे बच्चे गलत भी दे रहे हैं आंसर, सही भी दे रहे हैं लेकिन गलत भी दे रहे हैं, कुछ सही है कुछ गलत है। आओ देखो, देखो refractive index of water is 1.5, क्या ऐसा दिया यहां पर कि refractive index of water with respect to कोई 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 इज 1.5? कैसा दिया है? कैसा दिया है क्या? Refractive index of water with respect to कोई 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 और मीडियम इज 1, क्या ऐसा दिया है? कैसा दिया है? कैसा दिया है? Refractive index of water with respect to कुछ और इज 1.5, कैसा दिया है क्या? नहीं दिया। ये एब्सोल्यूट है बेटा, ये एब्सोल्यूट है, ये एब्सोल्यूट है। और, और ग्लास का 1.8 कैसा दिया है? ग्लास विद रिस्पेक्ट टू कोई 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 इज 1.8। बात को समझो मैं क्या बोल रहा हूं। यहां पर वाटर के बाद विद रिस्पेक्ट टू लिख के कोई कोई और लिखा हुआ है क्या? नहीं। यहां पर ग्लास के बाद विद रिस्पेक्ट टू कोई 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 करके लिखा है क्या? नहीं। ये भी एब्सोल्यूट ही है भाई, दोनों एब्सोल्यूट है, ये दोनों एब्सोल्यूट है। ठीक है, पहले तो सवाल को पकड़ना पड़ेगा, पहचानना पड़ेगा, लैंग्वेज पकड़नी पड़ेगी उसकी। ठीक है, ठीक है, ये दोनों एब्सोल्यूट है बेटा। अब फाइंड क्या करना है वो देखो, फाइंड, अब find refractive index of water with respect to glass, ये क्या है? ये क्या है? With respect to glass water, ये, ये कौन सा निकालना है? या glass with respect to water, ये कौन सा निकालना है? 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 Water with respect to glass, glass with respect to water, ये क्या है? ये क्या है? ये रिलेटिव है भैया, फाइंड रिलेटिव करने हैं आपको, एब्सोल्यूट दे रखे हैं, रिलेटिव फाइंड करने हैं आपको। यस, ये भी रिलेटिव है और ये भी रिलेटिव है। आओ समझो गिवन क्या है। कोई बात नहीं, अचंभे में है, दिमाग की धई हो गई है, फट गया दिमाग, कोई दिक्कत नहीं। सुनो बात को, सुनो बात को। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाटर का यानी एनडब्ल्यू आपको दिया हुआ है 1.5, ये एब्सोल्यूट दिया हुआ है बेटा, क्योंकि विद रिस्पेक्ट टू कुछ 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 नहीं है, है ना। और ऐसे ही ग्लास का भी आपको एब्सोल्यूट ही दिया हुआ है, कितना? 1.8।
ठीक है ना। ये दोनों एब्सोल्यूट दे रखे हैं आपको, ये दोनों ही एब्सोल्यूट है। और पूछ क्या लिए? पूछ लिए water with respect to glass, यानी, यानी water with respect to glass कितना होगा, है ना, और glass with respect to water कितना होगा, ये पूछ लिया आपसे। समझे बात को? क्या दिया है और क्या निकालना है क्लियरली सामने होना चाहिए आपके, लिस्ट बनी हुई होनी चाहिए आपके सामने, तब आगे प्रोसीड करना है आपने, समझे, तब आपने आगे बढ़ना है। तो आपको दो एब्सोल्यूट दे करके और दो रिलेटिव पूछ लिए हैं, ठीक है। अब देखना इसका सोल्यूशन कैसे होगा, इतना आसान सवाल नहीं है ये, ये टफेस्ट सवाल हो सकता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का टफेस्ट सवाल है ये, इससे हाई लेवल नहीं है कुछ भी। हाँ ये मैं आपको बता दूं, ये हाईएस्ट लेवल है, बोर्ड में आया हुआ ये हाईएस्ट लेवल है, इससे ऊपर का लेवल नहीं आता, समझ जाओ आप। अब क्या करना है जरा सुनो, क्या करना है जरा सुनिए। देखो, चाहे गिवन है चाहे निकालना है, आपको फॉर्मूले खोलने आने चाहिए। सबसे पहला स्टेप है फॉर्मूला खोलना सीखना, ठीक है ना। तो मुझे बताओ कि एनडब्ल्यू कैसे खुलेगा। एनडब्ल्यू अगर आपके पास है तो इसका आरएचएस क्या होगा, ऊपर क्या लिखूं नीचे क्या लिखूं। ऐसे ही एनजी अगर मेरे पास है तो ऊपर क्या लिखूं नीचे क्या लिखूं। ऐसे ही अगर एन डब्ल्यू कॉमा जी मेरे पास है तो ऊपर क्या लिखूं नीचे क्या लिखूं। ऐसे ही एन जी कॉमा डब्ल्यू अगर मेरे पास है तो ऊपर क्या लिखूं नीचे क्या लिखूं। यह पता होना चाहिए आपको। क्या पता है, क्या पता है? पहले मैं क्या लिखूं, चलो सी लिखा, नीचे नीचे शाबाश we water लिखूंगा, बहुत बढ़िया। यहां ऊपर क्या लिखूं, यहां ऊपर क्या लिखूं, सही है सी लिखूंगा, बढ़िया। नीचे क्या लिखूं, बहुत बढ़िया वी जी लिखूंगा, सही है। इधर बता दो क्या लिखना है, इधर बता दो भाई। ये तो दोनों एब्सोल्यूट थे ना, एब्सोल्यूट तो सी बाई we होता है, एब्सोल्यूट तो सी बाई we होता है। यहां क्या लिखूं, ये तो रिलेटिव है, ये तो रिलेटिव है। यहां क्या लिखूं, यहां क्या लिखूं, यहां क्या लिखूं। शाबाश प्रत्यूष चौधरी, प्रत्यूष चौधरी ने बिल्कुल सबसे सटीक और सबसे तेज उत्तर दिया है। बोल रहा है कि वी, बोल रहा है कि डब्ल्यू यहां है ना, तो डब्ल्यू को नीचे ले लो, डब्ल्यू को नीचे ले लिया, ऊपर लेंगे वीजी, सही है। अब काफी सारे बच्चे सही दे रहे हैं, है ना। अब इसके लिए बताओ क्या लिखूं, इसके लिए बताओ एनजीडब्ल्यू बताओ कैसे खोलूं, एनजीडब्ल्यू कैसे खोलूं। जब तक सब बच्चे आंसर सही नहीं देंगे मैं आगे बढ़ूंगा ही नहीं। ऊपर क्या नीचे क्या, बढ़िया, जो निकालना है वो नीचे, क्या बात है, क्या बात है, जो निकालना है वो नीचे, वीजी नीचे, जी है ना पहले, वीजी नीचे और ऊपर वीडब्ल्यू।
समझ गए ना? डब्ल्यू ऊपर जी नीचे, बढ़िया है बढ़िया है, खुल गया, खुल गए सारे फॉर्मूले खुल गए, रिलेटिव वाले भी दोनों खुल गए, एब्सोल्यूट वाले भी दोनों खुल गए। अब मुझे एक बात बताओ, निकालने कौन से हैं? हाँ जी, निकालने कौन से हैं? निकालने ये वाले हैं, है ना। तो मुझे बताओ, मुझे बताओ वीजी कहां से लाओगे? आपको वीजी रखना ना यहां पर, कहां से लाओगे? यहां से लाना पड़ेगा। और वीडब्ल्यू कहां से लाओगे? यहां से लाना पड़ेगा। समझे ना बात को? तो एक काम करो, एक काम करो, सबसे पहले वीजी निकालो। वीजी कैसे आएगा? इससे आएगा, है ना। एनजी कितना है? एनजी और सी अपने को पता है, वीजी निकल के आ जाएगा। ऐसे ही एनडब्ल्यू सी अपने को पता है, वीडब्ल्यू निकल के आ जाएगा। एनडब्ल्यू कितना है? एनडब्ल्यू है 1.5, सी तो सी होता है, थ्री इंटू टेन की पावर एट रख सकता हूं, लेकिन क्यों कैलकुलेशन बढ़ाऊं मैं? मैं क्यों कैलकुलेशन बढ़ाऊं? कट जाएगा ये, देखना अभी, देखना अभी, देखते जाओ, देखते जाओ। नीचे क्या रखा? वीडब्ल्यू, ठीक है। ऐसे ही एनजी कितना है? एनजी है 1.8, C is equal to VG, ठीक है। तो यहां से वीडब्ल्यू निकाल लेता हूं, वीडब्ल्यू ऊपर डेढ़ नीचे, तो ये आ गया सी बटा डेढ़ मीटर पर सेकंड, है ना। ऐसे यहां से वीजी निकाल लेता हूं, वीजी ऊपर 1.8 नीचे, तो VG is equal to C divide by 1.8 metre per second. उठा वीडब्ल्यू को यहां रख दे, उठा वीजी को यहां रख दे, फिर उठा वीडब्ल्यू को यहां रख दे, उठा वीजी को यहां रख दे, काट पीट के आंसर निकाल ले। आओ निकालें, आओ निकालें। हमें निकालना है N W comma G which is equal to, ऊपर वीजी है, वीजी कितना है? सी अपॉन में 1.8, बड़ा वाला डिवाइड, फिर वी डब्ल्यू है C divide by 1.5 is equal to, ये आ गया सी अपॉन में 1.8 इंटू में, इसको पलट के लिख दो 1.5 अपॉन में सी। Maths है Maths, ये नहीं आती ना तो सोच लो क्या होगा भाई, ये Maths है बेटा, इसको पलट के लिखना होता है, इसको ऐसे कैसे सी अपॉन में 1.8 ऐसे कैसे ऐसे लिख दिया और सी डिवाइड बाय 1.5 को रेसिप्रोकल करके लिख दिया। देख सी से सी कट गया, क्या जरूरत थी सी की वैल्यू पुट करके सॉल्व करने की, क्या जरूरत थी? सी से सी तो कट ही गया, है ना। क्या आ गया? 1.5 ऊपर 1.8 नीचे, पॉइंट से पॉइंट हटा दो, तीन से काट दे, तीन छिका तीन पंजा पांच बटा छह is the answer, five by six is the answer. देख रहे हो? और ऐसे ही, ऐसे ही सेम टू सेम यहां पर भी करना पड़ेगा। वीडब्ल्यू, वीडब्ल्यू क्या है? सी अपॉन में 1.5, बड़ा वाला डिवाइड, सी अपॉन में 1.8, इसे ऐसे कैसे रखे रहने दो, सी डिवाइड बाय 1.5 ऐसे कैसे, और इसे पलट के 1.8 डिवाइड बाय सी, सी से सी, सी से सी कट गया, 1.8 डिवाइड बाय 1.5, पॉइंट से पॉइंट हटाया, 6 और 5, सिक्स बाय फाइव आंसर है, यहां फाइव बाय सिक्स आंसर है। और आपको एक चीज और नोटिस हो रही होगी, एक चीज और नोटिस हो रही होगी, दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं, हाँ कि ना? ये होता ही है बेटा, ये होता ही है। एन वन कॉमा टू हमेशा रेसिप्रोकल होता है एन टू कॉमा वन का, ठीक है। अगर दो रिलेटिव ऐसे दिए हुए हैं तो एक दूसरे के हमेशा रेसिप्रोकल ही होते हैं, हो भी रहे हैं। देखो सिक्स बाय फाइव और फाइव बाय सिक्स दोनों क्या है, रेसिप्रोकल है एक दूसरे के, है ना। तो N W comma G is equal to one upon N G comma W, reciprocal होते हैं एक दूसरे के, ठीक है। यहां सब कुछ सही है, है जी, यहां तक सब कुछ ओके। देखो खतरनाक सवाल है, मैं मानता हूं, लेकिन दो बार करना पड़ेगा देख के, तीसरी बार खुद से करोगे, मेरी गारंटी है। दो बार सॉल्यूशन देख के करना पड़ेगा, तीसरी बार खुद से करोगे, मेरी गारंटी है ये, है ना। लेकिन वो तीनों अटेम्प्ट साथ साथ होने चाहिए, ये नहीं आज एक किया, एक हफ्ते बाद दूसरा किया, एक महीने बाद तीसरा किया, फिर ना होगा। ये तीन अटेम्प्ट साथ साथ करने पड़ेंगे, है ना। अभी आपने मेरे साथ कराना, गलत हुआ सही हुआ कोई दिक्कत नहीं है, एक बार री अटेम्प्ट करना, सॉल्यूशन देख के करना, वापस रिवाइंड करके देखना इस वाले पार्ट को वीडियो के, बेशक कोई दिक्कत नहीं है, है ना। उसके बाद एक और बार दोबारा देखना रिवाइंड करके, नहीं आया तो, लेकिन तीसरी बार खुद से आएगा, समझ गए ना। ये बाप लेवल है सवाल, ये बाप लेवल सवाल है। ये दो एब्सोल्यूट दिए हो और रिलेटिव निकालने हो, है ना। और पूरा लॉन्ग मेथड सॉल्यूशन ही इसके अंदर चलता है, शॉर्टकट नहीं चलता। शॉर्टकट भी सिखा देता हूं, एमसीक्यू में काम आएगा। लो शॉर्टकट फॉर एमसीक्यू। देखो भाई, आप जानते हो, आप जानते हो कि फर्स्ट मीडियम से सेकंड मीडियम में लाइट आ रही है। रिलेटिव की बात कर रहा हूं ऑब्वियसली, क्योंकि वही मेन केस है, एब्सोल्यूट तो उसका, उसका स्पेशल केस होता है, है ना। तो इसके लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैसे लिखते हैं? हाँ भाई, मेरे साथ साथ, मेरे साथ साथ आपको भी, आपको भी, आपको भी आंसर बताना है इसका। हाँ जी, कैसे लिखूं बेटा? वन से आई टू में गई, कैसे लिखूं? वन से आई टू में गई, कैसे लिखूं? एन टू वन, ठीक है, ठीक है। कौन सी वेलोसिटी ऊपर, कौन सी नीचे? कौन सी वेलोसिटी ऊपर, कौन सी नीचे?
सही है, टू नीचे और वन ऊपर, क्योंकि टू, टू का टू से लिंक है ना भाई, सीधी बात है, टू का टू से लिंक है तो टू नीचे ही आएगा, सही बात है, है ना। और इसका शॉर्टकट पता है क्या है? इसका शॉर्टकट है, आपने एन टू वन लिखा है ना, वेलोसिटीज आती हैं इनवर्स रेशियो में, लेकिन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आता है सेम रेशियो में। ये रहा रिलेटिव और ये रहे दोनों एब्सोल्यूट, ठीक है जी। ये एक शॉर्टकट है, लेकिन एमसीक्यू के लिए लगाना बस, ठीक है ना। अगर फुल, फुल में आए, दो नंबर में तीन नंबर में आए, तो आपने वो पूरा सोल्यूशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो सीधी बात बताऊं, अगर आप एन ए कॉमा बी लगा रहे हो तो आप इसको एन ए अपॉन में एन बी सीधा भी लिख सकते हो, लेकिन वेलोसिटीज के फॉर्म में लिखोगे तो फिर वी ए नीचे आएगा, है ना। एन ए निकाल रहे हो, वी ए नीचे और वी बी ऊपर आएगा, ठीक है जी। समझ लेना बेटा इस बात को, ठीक है। इसी के साथ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की फील ले लो, और फिर एक और सवाल करवाता हूं फील के ऊपर बेस्ड, है ना, फील बेस्ड रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। देखो बात को समझना, लाइट आ रही है फर्स्ट मीडियम से और जा रही है दूसरे मीडियम में, है ना। मुझे बताओ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैसे लिखा जाता है? सर टू कॉमा वन लिखा जाता है, बिल्कुल ठीक है बेटा, है ना। अच्छा, शॉर्टकट में लिखूं तो एन टू अपॉन में एन वन लिखा जाता है। ये एब्सोल्यूट के फॉर्म में रिलेटिव लिख रहा हूं, एब्सोल्यूट के फॉर्म में रिलेटिव लिख रहा हूं, ठीक है। वेलोसिटीज के फॉर्म में लिखूंगा तो नीचे we to आएगा, ऊपर we one आएगा, सही बात है सर, है ना। और नाइन्थ क्लास के अंदर हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था velocity of sound, velocity of wave का। वो क्या था? वेव की वेलोसिटी होती है वेवलेंथ टाइम्स में frequency, v is equal to lambda nu. कहां से आया था ये फॉर्मूला? नाइन्थ क्लास से आया था, है ना। क्लास नाइन्थ के साउंड चैप्टर में था ये, v is equal to lambda nu. हम यहां पर वही लगाने वाले हैं। V1 को हम लिखेंगे लैम्डा वन टाइम्स न्यू और V2 को लिखेंगे लैम्डा टू टाइम्स न्यू। ये न्यू से न्यू कट गया। ऐसा क्यों हुआ पता है? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि फ्रीक्वेंसी हमेशा कांस्टेंट रहती है। जब भी कभी लाइट, जब भी कभी लाइट मीडियम बदलती है तो कुछ चीजें हैं जो बदलती हैं और कुछ चीजें हैं जो नहीं बदलती हैं। क्या चीज नहीं बदलती है? वो सबसे पहली चीज है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती। क्यों? क्योंकि ये सोर्स डिपेंडेंट होती है, ये सोर्स डिपेंडेंट होती है। सोर्स जब तक नहीं बदलेगा, सोर्स जब तक नहीं बदलेगा तब तक, तब तक फ्रीक्वेंसी नहीं बदलेगी। तो बदलेगा कौन? बदलेगा कौन वो भी सुन लो। कौन कौन बदलता है?
सबसे पहले तो एंगल बदलेगा, है ना, ये दिख रहा है आपको, ये दिख रहा है आपको, ये नॉर्मल है, ये एंगल आई, ये एंगल आर, है ना। एंगल आर चेंज होगा, आई के बराबर नहीं होगा, मतलब बेंड होगी लाइट, सीधी सी बात बोले। एंगल बदलने का मतलब होता है बेंड होना, है ना। एंगल का मतलब होता है लाइट का क्या होना, बेंड होना। लाइट बेंड होगी, उसकी स्पीड चेंज होगी। ये देखो स्पीड में चेंज आ रहा है, स्पीड चेंज होगी, है ना, और वेवलेंथ में भी चेंज आएगा, वेवलेंथ भी चेंज करेगी उसकी, ठीक है ना। तो एंगल बेंड होने की वजह से चेंज हो रहा है, स्पीड चेंज हो रही है, वेवलेंथ चेंज हो रही है, ठीक है। तो, तो एंगल के साथ कैसे रिलेट करें इसको? अब यहां पर आता है स्नेल्स लॉ। स्नेल्स लॉ क्या था? स्नेल्स लॉ क्या था बेटा? आ जाओ जरा रिलेट कर लें, फटाफट से एक बार रिलेट कर लें। देखो भाई, ये है स्नेल्स लॉ, बी पार्ट, ये है स्नेल्स लॉ। स्नेल्स लॉ क्या कहता है बेटा? स्नेल्स लॉ कहता है कि आई का साइन और आर का साइन का रेशियो हमेशा कांस्टेंट होता है, लेकिन कब तक? कब तक? जब तक आप पेयर ऑफ मीडिया सेम रखो तब तक, है ना, और आप वेवलेंथ सेम रखो तब तक। यानी वेवलेंथ का रिलेशन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से है और मीडियमों का भी रिलेशन किससे? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से है। असल में स्नेल ने पता क्या कहा था? स्नेल ने यह कहा था कि जो sine I by sine R है ना, ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के ही बराबर होते हैं, ये कांस्टेंट और कोई नहीं, ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ही होता है। ये सच बात है। ये जो कांस्टेंट यहां पर लिखा है ना, ये और कोई नहीं, ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ही है। यानी सचमुच का जो फॉर्मूला है ना, जो सबसे भयंकर, सबसे बड़ा और सबसे ज्यादा कंसेप्चुअल फॉर्मूला है ना, वो ये है, वो ये है भाई, वो ये है भाई। देखो, देखो बात को समझो, ये वाला एंगल है आई, तो इसका साइन ले लो, ऐसा कहा है स्नेल ने, है ना, और ये वाला एंगल है आर, है ना, तो इसका भी साइन ले लो, ये कहा है स्नेल ने। और उसने कहा है कि sine I by sine R हमेशा क्या होता है, कांस्टेंट के बराबर होता है। कौन है कांस्टेंट? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ही है वो कांस्टेंट। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैसे लिखते हैं, इसके लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैसे लिखते हैं बताओ, अरे बताओ कैसे लिखते हैं? ऐसे लिखते हैं, एन टू में घुसा ना, कॉमा वन, हाँ कि ना। और इसको फिर एब्सोल्यूट के फॉर्म में कैसे लिखते हैं? क्योंकि भाई इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा एन वन, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा एन टू, हाँ कि ना। तो कैसे लिखोगे? ऊपर वाला मतलब एन टू वन लिखा है तो एन टू ऊपर एन वन नीचे, है ना। और आपको पता है कि वेलोसिटीज के फॉर्म में लिखा जाए तो भाई फिर टू को नीचे यानी we to लिखना पड़ता है यहां, है ना। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का इनवर्स रेशियो होता है। और यहां क्या लिखोगे फिर we one लिखोगे, और we one लिखोगे तो फिर यहां पर लेमडा वन भी लिखना पड़ेगा, यहां लेमडा टू, क्योंकि फ्रीक्वेंसी से फ्रीक्वेंसी कट गई, वो सेम रहती है, वो सेम रहती है। तो जितनी फ्रीक्वेंसी पहले थी बाद में भी उतनी है, तो कट गई। तो lambda one by lambda two के साथ इन सबका खुला रिश्ता है।
समझ जाओ बात को, ये सब बातें जुड़ी हुई हैं आपस में। ये पूरा लॉ स्नेल्स लॉ है बेटा, ये पूरा लॉ स्नेल्स लॉ है, ठीक है जी। ये पूरी कहानी स्नेल्स लॉ की है। Sine I by sine R refractive index के बराबर होता है। एब्सोल्यूट वाला एब्सोल्यूट वाला, रिलेटिव वाला तो रिलेटिव वाला। यहां पे रिलेटिव को ले लिया हमने, है ना। और नहीं लेते, नहीं लेते तो भाई ऐसे कर लेते, देखो देखो ये कर लेते, तब यहां ग्लास लेते, यही होता ना, यहां ग्लास लेते, इधर भी ग्लास लेते, यहां अच्छा तो ग्लास ही होता तो फिर यहां वन होता, है कि नहीं, है ना। अच्छा फिर यहां पर वीजी लेते, यहां पर सी लेते, है ना, और यहां पर भी ग्लास लेते, यहां पर एयर लेते, ये होता तब, यही फर्क होता है ना। एक ही बात है, एक ही बात है, हमने इसको एब्सोल्यूट लेकर के माना हुआ है, ठीक है ना। तो sine I by sine R जो था बेटा, ये इसी के बराबर था, ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के ही बराबर था, क्योंकि आपको पता है अगर पेयर ऑफ मीडियम छेड़ दिए तो फिर ये छिड़ जाएगा, और ये छिड़ गया तो फिर ये भी छिड़ जाएगा, कांस्टेंट नहीं रहेगा, है ना। और दूसरी बात थी कि वेवलेंथ भी कांस्टेंट रहे, तो वेवलेंथ छेड़ दोगे स्पीड छिड़ जाएगी, मीडियम छिड़ जाएंगे, ये भी छिड़ गया और ये भी छिड़ गया। तो स्नेल ने क्या गलत कहा था? यही तो कहा था स्नेल ने, स्नेल की बात यही तो थी, हाँ कि ना? स्नेल की बात यही तो थी भाई, है ना, कि अगर वेवलेंथ को छेड़ोगे तो रेशियो छिड़ जाएगा, और ये हो रहा है यहां पर, है ना। और मीडियम को छेड़ोगे तो भी रेशियो छिड़ जाएगा, यही तो कह रहा था स्नेल, ठीक है ना। मतलब ये एंगल क्या करता रहेगा, चेंज करता रहेगा। सेम आई के लिए अलग अलग आर आएंगे अगर आपने मीडियम चेंज कर दिए तो। आई 30 डिग्री था, आर 20 डिग्री था, तो हर बार 20 नहीं रहेगा। अगर आप मीडियम चेंज करते गए तो 20 का 18 हो जाएगा, 20 का 22 हो जाएगा, है ना। और अगर आपने वेवलेंथ भी चेंज कर दी तो भी यही होगा, आर सेम नहीं आएगा, अलग अलग आएंगे, ठीक है ना। तो अगर, अगर फील आई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की, देखो क्वेश्चन सॉल्व करना हर कोई कर लेगा, दो ही फॉर्मूले है ना, एक सी बाय we और एक N one by V one by V two या V two by V one, फॉर्मूले तो दो ही है। क्वेश्चन सॉल्व करने को कोई भी करे, थोड़ी बहुत Maths आती होगी ना अगर, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। लेकिन फील नहीं आई तो मजा कैसे आएगा Physics पढ़ने का भाई? आई तो आग लगाओ, आग पहले लगा दी क्या? आओ एक सवाल करें, आओ एक सवाल करें, आओ एक सवाल करें। ये सवाल अब फील पे बेस्ड है, फील नहीं आएगी तो ये सवाल नहीं हो पाएगा। देखो क्या कह रहा सवाल, कह रहा लाइट ऑफ वेवलेंथ 500 मीटर एयर में एंटर करते एक ब्लॉक में जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है डेढ़ है, तो उसकी स्पीड निकाल, फ्रीक्वेंसी निकाल, टेक वेलोसिटी ऑफ लाइट इतना, ठीक है ना। मुझे सबसे पहले ये बताओ, ये सवाल एब्सोल्यूट का है या रिलेटिव का है? पढ़ो और बताओ, पढ़ो और बताओ, एब्सोल्यूट का है या रिलेटिव का है?
एब्सोल्यूट का है। कैसे, कैसे? क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बाद कुछ नहीं लिखा है ना, और यहां लिखा हुआ है वेलोसिटी ऑफ लाइट कितनी ले लो, इतनी ले लो, तो यहां नहीं बात हो रही है किसकी, एयर की, है ना, एयर की, एयर से आ रही है, देखो लिखा भी हुआ है, तो पकड़ना पड़ेगा आपको, एब्सोल्यूट की बात हो रही है यहां पर। सही है, सही है, चर्चा किसकी है, एब्सोल्यूट की है। बढ़िया, अब देखो आपको दिया हुआ है कि एयर के अंदर, है ना, एयर के अंदर जो वेवलेंथ है वो है 500 मीटर, ठीक है, और C velocity of light in air दे रखी है आपको कितनी, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। इसके अलावा क्या दिया हुआ, इसके अलावा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया हुआ किसका, वो तो मीडियम का है, है ना, वो तो ब्लॉक का है, ये रहा ब्लॉक, एन बी ले लेता हूं इसको, ब्लॉक कितना है ये 1.5 है, ठीक है। क्या करूं अब, क्या करूं, इसको लेके सर पे मारूं, ये ब्लॉक उठा के अपने सर पे मार लूं, क्या करूं? देख मुझे पता है, मुझे पता है गिवन लिख के ना और ज्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे हम। एब्सोल्यूट समझ में आ गया ना, बोलो आया नहीं आया? एब्सोल्यूट तो पकड़ा गया ना, बस एब्सोल्यूट पकड़ा गया तो एब्सोल्यूट का फॉर्मूला होता है सी बाय we, बोलो हाँ होता है ना। सी दिया है, एन बी दिया है, वी बी निकल के आ जाएगा, <laughs> है ना। एन बी रख दो, एन बी रख दो डेढ़, सी है थ्री इंटू टेन की पावर एट अपॉन में वीबी, वीबी निकाल लो, कितना आ गया थ्री इंटू टेन की पावर एट डिवाइड बाय डेढ़, काटा एक से दो से, टू इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। ये क्या आ गई, ये वेलोसिटी आ गई जो घट गई है, मीडियम में जाने के बाद जो घट गई है वो स्पीड निकल के आ गई टू इंटू टेन की पावर एट। इससे, इससे आप स्पीड जो कि निकाल चुके हो फ्रीक्वेंसी भी निकाल लोगे, फ्रीक्वेंसी भी निकल जाएगी, है ना। कैसे निकलेगी लेकिन, कैसे निकलेगी फ्रीक्वेंसी, देखो आओ सीखो, आओ सीखो भाई। हमने जिस तरीके से एन को लिखा, कैसे लिखा, सी बाय we करके, वैसे ही हम इसको वेवलेंथ के टर्म्स में भी लिख सकते हैं। अभी अभी देखा ना हमने, हम ऊपर लिखेंगे लैम्डा एयर और नीचे लिखेंगे लैम्डा मीडियम, है ना। मीडियम यहां पर कौन है, बी है, ये भी वी बी है और ये भी एन बी है, हाँ कि ना, है ना। ये भी लिख सकते हैं, बिना फील के हो ही नहीं सकता था यार ये, है ना। देख सकते हो आप, देख सकते हो, ये फील मैंने आपको दी यहां पर कि एन टू वन जो होता है वो लैम्डा के टर्म्स में भी लिखा जाता है, जैसे वेलोसिटी के टर्म्स में लिखा जाता है वैसे वेवलेंथ के टर्म्स में भी लिखा जाता है, यहां पर यूज करना पड़ेगा उसको, है ना। तो एन बी था, देखो नीचे लैम्डा भी आ गया, एन बी था नीचे वी बी आता है, एन बी था नीचे वी बी आता है, एन बी है लैम्डा भी आ गया है, है ना। आओ पुट करो, एन बी पुट करो, एन बी है 1.5, लैम्डा एयर दिया हुआ आपको 500 मीटर, वेवलेंथ दी हुई है आपको 500 मीटर, और यहां क्या है लैम्डा बी है, लैम्डा बी ऊपर 500 बटा डेढ़ नीचे, है ना, मीटर में।
तो वेवलेंथ भी आ गई, स्पीड आ चुकी है ऑलरेडी, वेवलेंथ हमने निकाल ली है, है ना। फ्रीक्वेंसी हम निकाल लेते हैं। नाइन्थ क्लास से फॉर्मूला हमको याद है, v is equal to lambda nu, frequency होती है ये, ये न्यू फ्रीक्वेंसी है, तो न्यू इज इक्वल टू आ जाएगा v बाय लेमडा, है ना। लेमडा को नीचे ले गया, ठीक है, v बाय लेमडा। V कितना है जी? V है टू इंटू टेन की पावर एट, और लेमडा कितना है? लेमडा है 500 बटा में 1.5, ठीक है ना। सॉल्व कर सकते हो आप इसको, two into one point five into ten की पावर एट डिवाइड बाय पांच सौ, डेढ़ दूनी तीन हो गया, थ्री इंटू टेन की पावर एट अपॉन में पांच सौ, और काट लो, क्या आंसर आ रहा है? Three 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 point three three, ठीक है भाई, ठीक है भाई, ठीक है, जो भी आ रहा है सही है, है ना। तो मीटर के अंदर, मीटर नहीं, हर्ट्स, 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 फ्रीक्वेंसी की यूनिट होती है हर्ट्स, याद होगी? नहीं याद तो कोई बात नहीं, नहीं याद तो कोई बात नहीं भाई, याद आनी चाहिए। फ्रीक्वेंसी की यूनिट क्या होती है बेटा? हर्ट्स होती है, ठीक है, है ना। तो मेरे बच्चे एनबी को सी बाय we तो पहले से लिखते ही आए हो, लैम्डा के टर्म्स में भी आपको लिखना आना चाहिए। सीधी बात यह थी इस सवाल के अंदर, सीधी बात यह थी, आपको वेलोसिटीज के टर्म्स में लिखना आता है ना, आपको वेवलेंथ के टर्म्स में भी लिखना आना चाहिए, है ना। उसके लिए आपको यह समझना जरूरी है, ठीक है। इतना बहुत है। लेंसेज पर चलते हैं भाई। दो टाइप के लेंस होते हैं, convex lens, concave lens. Convex lens की शेप ऐसी होती है साइड व्यू से देखी जाए तो, और कॉन्केव लेंस की शेप ऐसी होती है बीच में से दबा होता है, है ना, दोनों तरफ से दबा होता है और ये दोनों तरफ से फूला होता है, है ना, ये दोनों तरफ से बल्ज्ड आउट होता है और ये वाला दोनों तरफ से पिचका हुआ होता है, है ना। अब इनका काम देख लेते हैं क्या है। देखो भाई, इस लेंस का नाम कॉन्वेक्स और इस लेंस का नाम कॉन्केव, ठीक है। कहते इनको हम स्फेरिकल लेंस है। क्या रीजन है उसके पीछे का? सेम रीजन है भैया, सेम रीजन है। ये भी एक बड़े से गोले का पार्ट है और ये वाला हिस्सा भी एक बड़े से गोले का ही पार्ट है, है ना। ऐसे यहां पर भी है, ये हिस्सा भी बड़े से गोले का पार्ट है और ये वाला कर्वेचर भी क्या है, एक बड़े से गोले का पार्ट है। अब जब बड़े से गोले के पार्ट हैं तो ये हो गया सेंटर, ये हो गया पोल और ये हो गया फोकस। यहां पर नामावली कुछ अलग है, यहां पर टर्मिनोलॉजी थोड़ी सी चेंज है। यहां पर इसको पोल नहीं कहते, यहां पर इसको ऑप्टिकल सेंटर कहते हैं। यहां पर इसको सेंटर ऑफ कर्वेचर नहीं कहते, यहां पर इसको डबल ऑफ फोकल लेंथ कहते हैं और इसे बोलते हैं एफ। ये हो गया two F, double of focus, समझ गए ना। अब इसमें एक पेच और है कि इसके इस तरफ भी गोला घूमता है और इसके इस तरफ में भी गोला घूमता है, है ना। तो यहां पर भी एफ होगा और यहां पर भी टू एफ होगा, लेकिन अब होगा कंफ्यूजन कि सर ये वाला एफ भी एफ है, ये वाला एफ भी एफ है, तो क्या किया गया कि इनको वन वन नाम दे दिया गया और इनको टू टू नाम दे दिया गया। सेम टू सेम यहां पर भी है। ये जो बिल्कुल मध्य बिंदु दिख रहा है आपको, बिल्कुल बीचों बीच, इसे कहते हैं ऑप्टिकल सेंटर। इसे बोलेंगे F1, इसे बोलेंगे F2, इसे बोलेंगे टू एफ टू, डबल है ना उसका, और ये बोलते हैं टू एफ वन। अपर्चर क्या होगा, यहां से लेके यहां तक अपर्चर होगा, ये भी होगा यहां से लेके यहां तक अपर्चर, समझ गए ना। जो जो इलाका एक्सपोज्ड होता है लाइट से उसको अपर्चर क्या देते हैं। बहुत सिंपल, बहुत सिंपल, ठीक है, ठीक है जी। अच्छा और बात सुनो जरा, optical centre, it is the centre of the lens, principal axis, line passing straight through the optical centre, focus, focal length, distance between focus, ये आपको पता है। टू एफ क्या होता है, ट्वाइस ऑफ फोकल लेंथ, ये देख लो। यहां से यहां तक की जो लेंथ होगी इसे हम टू एफ कह सकते हैं, या फिर इसको रेडियस ऑफ कर्वेचर भी कहते हैं, आपको पता है, है ना। और यहां से यहां तक वाले को क्या कहते हैं, फोकल लेंथ। ऐसे यहां से यहां भी क्या है, फोकल लेंथ है, यहां से यहां क्या है, रेडियस ऑफ कर्वेचर है, टू एफ, ठीक है ना। वैसे का वैसा ही है सब कुछ। नेचर की बात करते हैं तो भैया नेचर कुछ ऐसा है, O F one, two F one, F two, two F two, O F one, two F one, F two, two F two. Nature की बात करूं, नेचर की बात करूं तो अगर मैं इस लेंस के ऊपर पैरेलल रे डालता हूं ना, तो ये राइट साइड वाले फोकस पे लाके मिला देती है। सीधी बात बोलूं तो इसका राइट साइड वाला फोकस जो है वो ज्यादा काम का है, लेफ्ट वाले फोकस से उतना काम नहीं लेंगे, समझ गए ना। इसकी राइट वाले फोकस को हम रियल फोकस कहते हैं और मैं अपनी भाषा में इसको एक्टिव फोकस बुलाता हूं, ठीक है। ऐसे यहां पर आ जाएं, अगर पैरेलल रे फेंक के मारे अगर हम लेंस पर, तो ये इस वाले फोकस को यूज करती हुई ना डाइवर्ज करती है बेटा जी, ठीक है। क्या करती है, डाइवर्ज करती है। आप देख सकते हो इस वाले फोकस का कोई खास काम हुआ नहीं यहां पर, लेकिन ये वाला फोकस यहां पर एक्टिव रोल प्ले कर रहा है।
है ना। तो मैं अपनी भाषा में इसको एक्टिव फोकस कहता हूं, वैसे इसको हम लोग वर्चुअल फोकस भी बुलाते हैं, ठीक है जी। तो ध्यान रखना, ध्यान रखना, ये जो, ये जो कॉन्वेक्स लेंस है ना, वो यहां पर कन्वर्ज कर रहा है, यानी इकट्ठा कर रहा है। देख लो रे इकट्ठी हो रही है, है ना। और जो यहां पर बेटा ये कॉन्केव लेंस है ना, ये डाइवर्ज कर रहा है, यानी फैला रहा है। डाइवर्ज कर रहा है यानी फैला रहा है। ये इकट्ठी करता है और ये फैलाता है, ये इकट्ठी करता है और ये फैलाता है। अपने अपने नेचर है दोनों के, ठीक है जी। डाइवर्जिंग है और ये कन्वर्जिंग है, ठीक है। और रूल्स की बात करें, इमेज फॉर्मेशन करनी है तो रूल्स की बात करनी पड़ेगी भाई। और रूल्स की बात करें तो रूल कुछ इस प्रकार हैं, तीन रूल बहुत हैं, ठीक है ना। यहां पर इमेज बनाने के लिए तीन रूल बते रहे हैं। पहला रूल, पहला रूल, अगर रे सीधी आई है, बोले तो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आई है, तो फिर रिफ्रैक्ट होके यानी बेंड होके F2 से जाती है। Rule number one, parallel to principal axis आई है ना, तो फोकस से जाएगी, कौन से से? F2 से। दूसरा रूल भाई, अगर तो ये F1 से पास हो रही है, रूल नंबर टू है ये, अगर ये F1 से पास हो रही है तो ये भैया बेंड होके ना सीधी हो जाती है। ये है रूल नंबर टू। ये बेंड होके क्या हो जाती है? सीधी। ये सीधी थी, बेंड होके F2 से जाती है, ये F1 से डालेंगे, बेंड होके सीधी हो जाएगी। कन्वर्स रूल है दोनों, आप देख सकते हो, है ना। तो ये हो जाएगी parallel to principal axis. Rule number तीन, अगर O से पास करे, O बोले तो ऑप्टिकल सेंटर, हाँ जी, O बोले तो ऑप्टिकल सेंटर, अगर ऑप्टिकल सेंटर से पास करे तो बिल्कुल सीधी सीधी निकल जाएगी, ठीक है ना, कोई डेविएशन नहीं होता। O पर होगा अनडेविएटेड निकल जाएगी। ऐसा क्यों हुआ? अनडेविएटेड क्यों निकल गई? इसके पीछे का कारण समझो। देखो ऐसे दो केस हैं जब refraction कभी नहीं होती, नो refraction अकर्स। ऐसे दो केस हैं। केस वन, जब refraction नहीं होती। केस टू, जब refraction नहीं होती। केस वन क्या है? केस वन ये है कि भाई मान लो, मान लो ये कोई ऊपर वाला मीडियम है ए, ये कोई नीचे वाला मीडियम है बी, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.2, और बाई चांस हमको संसार में, ब्रह्मांड में कोई ऐसा मटेरियल मिल गया उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी 1.2 ही है, तो कैमोफ्लाज हो जाएगा। <laughs> ठीक है, क्या होगा? कैमोफ्लाज हो जाएगा। कैमोफ्लाज होने का मतलब आपको पता ही है क्या होता है, लाइट बेंड नहीं होगी, आपको वो चीज अदृश्य हो जाएगी क्योंकि लाइट उसके आर पार हो रही होगी, ठीक है ना। तो अगर दो ऐसे मीडियम जिनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एकदम बराबर हो, जिनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एकदम बराबर हो, लाइट लाइट सीधी निकल जाएगी, चाहे आपने ओब्लिकली ही डाली हो। समझ गए ना? देख सकते हो आप, कोई refraction नहीं हुई, कोई बेंडिंग नहीं हुई, नो बेंडिंग। समझ गए? कोई बेंडिंग नहीं होगी, सीधी निकल जाएगी लाइट ऐसे, ठीक है। और केस टू क्या है? केस टू कहता है, केस टू कहता है कि भाई आपने ना सरफेस से, सरफेस के नॉर्मली ही लाइट को इंसिडेंट कर दिया, कोई बेंडिंग नहीं होगी, सीधी निकल जाएगी। समझ गए ना? ठीक है, सीधी निकल जाएगी, कोई बेंडिंग नहीं होगी क्योंकि आपने नॉर्मल पे ही डाल दी है। समझ लो इस बात को, ये नॉर्मल है, है ना, ये ग्रीन ग्रीन नॉर्मल है, आपने नॉर्मल पे ही डाल दी, नॉर्मल पे डाल दी मेरे बच्चे, तो एंगल आई भी जीरो होगा और एंगल are भी जीरो होगा। समझ रहे हो बात को? तो लाइट बिल्कुल सीधी निकल जाएगी। और यही हो रहा है इस केस में, यही हो रहा है इस केस में। जब लाइट इस ग्लास पर पड़ती है ना, कांच पर पड़ती है ना, तो नॉर्मल पे ही गिर रही है। और यहां भी ऐसा ही हो रहा है, नॉर्मल पे ही गिर रही है। ज्योमेट्री ही कुछ ऐसी है, ज्योमेट्री ही कुछ ऐसी है, इसलिए अनडेविएटेड होकर के निकल रही है। तो ओ पर डालने पर क्या होता है, अनडेविएटेड निकल जाती है। ठीक है जी, ध्यान रख लेना, केस टू लग रहा है, है ना, नॉर्मल इंसिडेंस। आप चाहो तो स्नेल्स लॉ से प्रूव भी कर सकते हो इस चीज को कि भाई साइन आई अपॉन में साइन आर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बराबर होता है, आपको पता है। अगर आई ही जीरो हो तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो कांस्टेंट ही होता है, है ना। तो साइन जीरो जीरो होता है, साइन जीरो अपॉन में sine R is equal to N, N नीचे गया, साइन are ऊपर गया, तो साइन are खुद ही जीरो के बराबर आएगा, तो आर भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, है ना। ज्योमेट्रिकली मैथमेटिकली भी आप इसको सॉल्व कर सकते हो, लेकिन क्यों इतनी सिरदर्दी लेनी है बेटा, है, है मान लो ना, सर जी कुछ कह रहे हैं तो मान लो, है क्यों तुमको मैथमेटिकल प्रूफ चाहिए इस बात का, है जिद्दी लड़कों, जिद्दी लड़कियों, है। Incident ray coming from focus after refraction becomes parallel, ये लिखा हुआ है ऑलरेडी, थ्योरी थ्योरी पहले से मैंने आपको समझा दिया है ना, आगे आगे सारी बातें लिखी हुई है। ओ से जाएगा तो स्ट्रेट निकल जाएगा, अनडेविएटेड होता है, ठीक है ना। आगे बढ़ा जाए, कॉन्केव लेंस के लिए कौन से रूल लगते हैं, दो रूल बतेरे हैं, ठीक है ना। कॉन्केव लेंस के लिए दो रूल बतेरे लगते हैं, कौन से, O F one, two F one, F two, two F two, है ना। Rule number one, rule number one ये है कि अगर आपने पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस डाली, ठीक है, तो फिर क्या होगा, देखो जरा, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस डाली ना, इस F1 का यूज करके ये फैल जाती है ऐसे। डाइवर्जिंग नेचर है ना बेटा, कैसा नेचर है? डाइवर्जिंग, फैलाने वाला, है ना। तो F1 का यूज करके क्या करेगी? फैल जाएगी, है ना। F1 को यूज करेगी वर्चुअली और फैल जाएगी, ठीक है ना। और दूसरा O वाला ही है, O से निकलेगी अनडेविएटेड हो जाएगी, बस इतने बहुत हैं, दो रूल बते रहे हैं निकालने के लिए इमेज को, है ना। O से निकलेगी ऐसे, ठीक है, ये रूल नंबर वन, ये रूल नंबर टू, ठीक है। सारा काम हो जाएगा इन्हीं दो रूल से। ये देख लो, incident ray coming from O go straight, ठीक है ना, पूरी पूरी थ्योरी लिखी हुई है आपके लिए। आइए शुरू करते हैं image formation due to lenses, ठीक है जी। सबसे पहला ऑब्जेक्ट एट इंफिनिटी, हाँ जी ये लो O F one two F one F two two F two. आपका पार्टिसिपेशन चाहिए भाई नेचर लिखवाने के लिए। ऑब्जेक्ट कहीं बहुत दूर है इंफिनिटी पर, रेज आती है सीधी, दो बतेरी हैं दिखाने के लिए, है ना। ये लेंस क्या करेगा, मोड़ देगा F2 पर, और फिर इमेज कहां बनेगी, F2 पर। हाँ जी, तो इमेज कहां बन रही है, एट F2 बन रही है। नंबर दो, भाई बताओ रियल है या वर्चुअल है? रियल है या वर्चुअल है? बोलो बोलो भाई, रियल है या वर्चुअल है? अब कोई ब्रेक नहीं भाई, अब बिना ब्रेक के खत्म करेंगे इस चैप्टर को, क्योंकि बहुत थोड़ा सा रह गया अब। रियल है, हाँ जी बिल्कुल रियल है, क्योंकि रियल रेज ही आके मीट कर रही है, बहुत सही, रियल ही है। और रियल के साथ, रियल के साथ इन्वर्टेड भी आता है, ठीक बात है, है ना। अच्छा साइज में कैसी है, साइज में कैसी है? साइज में बहुत छोटी बनेगी, ऑब्जेक्ट बड़ा इमेज बहुत छोटी बनेगी। बोलेंगे क्या? बोलेंगे हाईली डिमिनिश्ड, है ना, हाईली डिमिनिश्ड। इधर आ जाओ, ऑब्जेक्ट बियॉन्ड टू एफ वन पर आ जाओ। देखो ये एफ वन है, ये टू एफ वन है, ये ओ है, ये एफ टू है, ये टू एफ टू है, है ना। बियॉन्ड टू एफ वन यानी यहां ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, पहली रे सीधी, पहली रे सीधी एफ टू से जाएगी, है ना। दूसरी ओ से पास कर लो, अनडेविएटेड जाएगी, है ना। ओ से पास कर लो, अनडेविएटेड कहां मिल रही है बेटा, F two to F two के बीच में छोटी सी बन रही है, देख लो छोटी सी, है ना। नंबर एक कहां बनी, कहां बनी, लिखो लिखो, तेज लिखो थोड़ा यार, थोड़ा तेज लिखो। कहां बन रही है, between F two and two F two. Size में कैसी है, डिमिनिश्ड है, छोटी है, डिमिनिश्ड है, छोटी है। रियल है क्या? हाँ रियल है, हाँ रियल है बिल्कुल, हाँ बिल्कुल रियल है, सही बात है, रियल है। और रियल के साथ, सर देख लो नीचे है तो इन्वर्टेड भी है, सर नीचे है तो इन्वर्टेड भी है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। एरो दिखा देना भैया, मैंने दिखाया नहीं, मेरे नंबर कट जाएंगे, तुम दिखा देना तुम्हारे भी कट जाएंगे, है ना। ठीक हो गया, बढ़े आगे, डिमिनिश रियल और इन्वर्टेड है, बिल्कुल सही। आगे बढ़ते हैं। ऑब्जेक्ट है टू एफ वन, देखो ये टू एफ वन ही है, ये एफ वन है, ये ओ है, ये एफ टू है, ये टू एफ टू है। ऑब्जेक्ट रखा हुआ टू एफ वन पर, पहली रे सीधी एफ टू से पास, दूसरी ओ से, तो ये टू एफ टू पर ही बनती है, है ना। थोड़ा टेढ़ा हो गया लेकिन काम चला लेना। एट टू एफ टू। नंबर दो, सेम साइज, साइज में सेम होती है। नंबर थ्री, रियल होती है क्योंकि रियल रेज है भाई, है ना। और नंबर चार, इन्वर्टेड भी होती है, इन्वर्टेड भी होती है, बहुत बढ़िया। O F one, two F one, F two, two F two. Object between रखा हुआ है जी, हाँ जी, ओ भाई साहब, टू एफ वन एफ वन के बीच में, है ना, है ना, एफ वन टू एफ वन के बीच में पहली रे सीधी, पहली रे सीधी कहां से गई? एफ टू से, दूसरी ओ से, कहां मीट कर रही है? पीछे मीट कर रही है, लंबी चौड़ी पीछे मीट कर रही है, है ना, है ना जी। नंबर एक, बियॉन्ड टू एफ टू। नंबर दो, साइज में एनलार्ज्ड, बड़ी बन रही है बेटा, दिख रही है ना बड़ी, एनलार्ज, ऑब्जेक्ट छोटा इमेज बड़ी। नंबर तीन, क्या रियल रेस से मिलके बनी है? जी हाँ बिल्कुल रियल है, रियल रेस से मिलके बन रही है। और फिर इन्वर्टेड फ्री मिलता है, हाँ सही बात है सर, और सर नीचे भी आप देख सकते हो तो इन्वर्टेड भी है, ठीक बात है। चार केस हो गए, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। पांचवे पर चलते हैं। O F one two F one, F two two F two. छठा case again very very important, VIP case. O F one two F one, F two two F two, है ना। ऑब्जेक्ट कहां रखा? एफ वन पर रखा, पहली रे सीधी एफ टू से जाएगी, दूसरी ओ से जाएगी। क्या कभी मिलेंगी? जी नहीं, इंफिनिटी तक नहीं मिलेंगी, तो वो सीधी सीधी निकल जाएंगी, एकदम सीधी सीधी निकल जाएंगी, है ना, एकदम सीधी सीधी निकल जाएंगी। नंबर एक कहां बनी? At infinity. नंबर दो साइज में, क्योंकि सर नीचे जा रहा है लेकिन पैर यहीं होंगे, बहुत बड़ी बनेगी, हाईली एनलार्ज्ड। नंबर तीन रियल है क्या? हाँ रियल है भाई। और इन्वर्टेड भी है क्या? हाँ यार इन्वर्टेड भी है, सर नीचे जा रहा है ना देखो, इन्वर्टेड भी है। इधर आ जाओ, object between F and O, पहली रे सीधी, पहली रे सीधी एफ टू से गई, दूसरी ओ से गई, ये तो फैल रही है ना, होगा क्या, पीछे इकट्ठी होंगी ये, पीछे इकट्ठी होंगी, यहां इकट्ठी होंगी, यहां पीछे, है ना। तो ऑब्जेक्ट है ओ एफ वन के बीच में, लेकिन इमेज बनेगी कहीं पीछे बड़ी सी, समझ गए ना। तो नंबर एक बोलेंगे बिहाइंड द लेंस, हमेशा ध्यान रखना बेटा, कुछ भी मत बोल देना F one two F one के बीच, हर हमेशा नहीं बनती है, लेकिन लेंस के पीछे जरूर बनेगी, है ना। तो बिहाइंड द लेंस बोलते हैं इसको, बिहाइंड द लेंस। साइज में कैसी होगी? एनलार्ज्ड होगी, हमेशा बड़ी, एनलार्ज। क्या रियल रेज मिल पाई क्या? नहीं, लेकिन पीछे एक्सटेंड किया तो वर्चुअल मिली है। नंबर तीन क्या बोलेंगे? वर्चुअल बोलेंगे यार, है ना, वर्चुअल बोलेंगे। नंबर चार बोलेंगे इरेक्ट, आप देख सकते हो इरेक्ट भी है, सीधी खड़ी है ये, समझ गए बात को। छठा केस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आइए कॉन्केव लेंस के दो केस समझ लें, O F one, two F one, F two, two F two. Same कहानी यहां पर भी, O F one, two F one, F two, two F two. Object कहां? इंफिनिटी पर, रेज आएंगी पैरेलल। बोलो भाई क्या होगा? एफ वन से होती हुई फैलेंगी, एफ वन से होती हुई फैलेंगी, है ना। ये तो फैल रही है लेकिन पीछे इकट्ठा करोगे तो एफ वन पर आकर के मिल जाएंगी, यानी नंबर एक क्या हो गया? एट एफ वन पर बनेगी। नंबर दो साइज में कैसी होगी बेटा? बिंदु स्वरूप, पॉइंट साइज्ड, हाईली डिमिनिश्ड बोलना उचित है जी, highly diminished, highly diminished. Real है या वर्चुअल है भाई? रियल रेस तो भाग गई, खींच के बनानी पड़ी है, वर्चुअल है ये, वर्चुअल है ये। और नंबर चार बजरा इरेक्ट, इरेक्ट भी होगा, है ना। यहां देख लो, फाइनाइट डिस्टेंस का मतलब कहां रखूं? जहां मन करे वहां रख, जहां इच्छा करे वहां रखो, जहां मूड करे वहां रखो, है ना। कहां मूड है रखने का? यहां रख लेते हैं। पहली रे सीधी एफ वन का यूज करके फैल गई, दूसरी ओ से पास करवा दो, पीछे भी जाएगी तो यहीं पे ही मैच होगा, और इसी जगह पर ये छुटकी सी क्या बन गई? इमेज बन गई, है ना। दिख रही है, छोटी सी इमेज दिख रही है। नंबर एक इमेज बनेगी between F one and O. Number दो साइज में छोटी है, ऑब्जेक्ट है बड़ा, इमेज है छोटी, डिमिनिश्ड साइज की होगी। नंबर तीन रियल है क्या? नहीं, रियल नहीं है भाई, वर्चुअल रे से मिलके बनी है, वर्चुअल है ये। और वर्चुअल के साथ क्या आता है? इरेक्ट आता है। सवाल नंबर एक मेरा आपसे ये है, अगर यहां तक कोई दिक्कत नहीं है तो आगे लगाओ, एक बार देख लो सबको आराम से, और फिर लगाना, फिर लगाना, कहीं डाउट ना हो, कहीं कोई गलती ना हो, आराम से देख लो। ये पहले दो केस, ये F1 वाला टू एफ वन वाला टू एफ टू पे बनता है, सेम साइज, बिल्कुल एट सी जैसा है ये, है ना। F one two F one वाला वो बियॉन्ड बनेगा, बड़ी बनेगी, रियल इन्वर्टेड बनेगी। एफ वन वाला इनफाइनाइट बनाता है, हाईली एनलार्ज वाली इमेज, वहां एफ वन वो वेरी इंपॉर्टेंट वाला केस है, ओ एफ वन के बीच में तो पीछे बनती है, है ना। एनलार्ज वर्चुअल इरेक्ट वाला केस है इसका, ठीक है ना। इसके अलावा दो केस है इसके कॉन्केव के, ये बिल्कुल वैसा जैसा कॉन्वेक्स मिरर था, diminish virtual erect, diminish virtual erect ऐसे बनती है इसकी, है ना। तो कोई दिक्कत तो नहीं है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है ना। अच्छा, सवाल नंबर एक, सवाल नंबर एक ये है कि क्या, क्या कोई ऐसा लेंस है, चाहे कॉन्केव हो चाहे कॉन्वेक्स हो, क्या कोई ऐसा लेंस है जो वर्चुअल, इरेक्ट और एनलार्ज्ड इमेज बनाता हो? कौन है जो वर्चुअल, इरेक्ट, एनलार्ज्ड इमेज बनाता हो? कौन है बेटा? इन्फिनिटी वाली रेस तो ऐसी दिखा दो, सीधी सीधी दिखा दो, क्या दिक्कत है? पैरेलल आती हुई दिखानी है आपने, कैसे भी दिखा दो। सही है यार तुम्हारा जवाब, सही है तुम्हारा जवाब, कॉन्वेक्स है। लेकिन कॉन्वेक्स का कौन सा केस है ये तो बताओ। कॉन्वेक्स के कौन से केस में ऐसा हो रहा है कि वर्चुअल इरेक्ट एनलार्ज बन रही है? कौन सा केस है? केस नंबर छह है। बहुत बढ़िया गायत्री, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सही है। छठा केस है, ये रहा, ये रहा, देख लो, वर्चुअल इरेक्ट और एनलार्ज, सही है, एकदम सही है, है ना। अच्छा, ऐसे ही आप देखो कि डिमिनिश वर्चुअल, ये कभी एनलार्ज बनाता ही नहीं है। कौन सा? कॉन्केव। कॉन्केव कभी बड़ी इमेज बना ही नहीं सकता। रियल इन्वर्टेड तो छोड़ ही दो, रियल इन्वर्टेड तो भूल ही जाओ, एनलार्ज भी नहीं बनाता, ये डिमिनिश वर्चुअल इरेक्ट ही बनाता है। वीईडी, वेद, वर्चुअल इरेक्ट और डिमिनिश, वेद बनाता है, वेद, ठीक है ना। ये आपके ये नाम यहां यहां कर लेना बस, पांचवा ये है और छठा ये है, ठीक है ना। केस उल्टे सीधे हो गए, बाकी डायग्राम सारे ncert वाले ही हैं, ठीक है ना। और ये टेबल भी आपके याद करने के लिए छोड़ता हूं, हमेशा छोड़ के जा रहा हूं, ठीक है। आइए न्यूमेरिकल पर चलते हैं। न्यूमेरिकल करने से पहले आपको साइन कन्वेंशन आने चाहिए, और यहां पर सबसे जरूरी बात यह है कि अगर ये कॉन्वेक्स लेंस है, O F one, two F one, और ये है एफ टू, ये है टू एफ टू, ऐसे ही यहां पर भी, यहां पर भी ये ओ, ये एफ वन, ये टू एफ वन, ये एफ टू, ये टू एफ टू, ऐसे ही है ना। तो यहां पर, यहां पर यू तो हमेशा नेगेटिव ही लेते हैं, यहां पर भी नेगेटिव ही, क्योंकि यू आपने यहां रखना है, यहां पर भी यहां रखना है, है ना। तो ऑप्टिकल सेंटर जो है ना वही ओरिजिन है। साइन कन्वेंशन समझ गए ना भाई?
साइन कन्वेंशन समझ गए ना भाई, ये प्लस एक्स, ये माइनस एक्स, ये प्लस वाई, ये माइनस वाई, और ये क्या, ये है जीरो कॉमा जीरो ओरिजिन। तो यहां पर ये, ये ऑप्टिकल सेंटर ही ओरिजिन है बेटा। इससे लेफ्ट सब नेगेटिव, इससे राइट सब पॉजिटिव, इससे ऊपर सब पॉजिटिव, इससे नीचे सब नेगेटिव, है ना। तो ऊपर के वजह से एचओ भी क्या लेंगे बेटा, पॉजिटिव ही लेंगे, तो एचओ भी पॉजिटिव हमेशा रहता है, ठीक है। लड़ाई कहां मचती है? लड़ाई मचती है फोकल लेंथ के लिए। अब सुनो बात क्या है, देखो मैंने आपको एक्टिव फोकस की बात बताई थी। मैंने आपसे कहा था कि भाई जब रेज यहां आती है ना, बीच में से मोड़नी होती है, सेंटर में से, यहां पे सेंटर से एक लाइन बना लिया करो, ड्रॉ कर लिया करो, वहां से मोड़ा करो, है ना, तो ये वाला फोकस एक्टिव होता है। ऐसे यहां से रे डाली जाती है, सेंटर वाली एक लाइन बना लेते हैं रेफरेंस के लिए, है ना, और इस वाले F1 से ऐसे और इस वाले F1 से ऐसे मोड़ना पड़ता है, है ना, तो यहां पर ये वाला फोकस एक्टिव होता है। तो सीधी बात बताऊं, यहां पर जो फोकस एक्टिव है ना उसी की फोकल लेंथ को आपने हमेशा लेना है, यानी यहां पर फोकल लेंथ पॉजिटिव ली जाएगी, ठीक है ना, और यहां पर ये वाला एक्टिव है तो यहां पर फोकल लेंथ हमेशा नेगेटिव ही ली जाएगी, यानी focal length, focal length, focal length, focal length positive होती है बेटा कॉन्वेक्स के लिए, और फोकल लेंथ नेगेटिव होती है बेटा जी कॉन्केव के लिए, ध्यान रखना। सेम सेम कहानी रेडियस ऑफ कर्वेचर के लिए भी, वो भी पॉजिटिव ही लेना है, और यहां पर वो भी क्या लेना है, नेगेटिव ही लेना है कॉन्केव के लिए, ठीक है ना। बाकी सब वी निकालना पड़ता है, एच आई निकालना पड़ता है, वो सब निकालने पड़ते हैं, है ना। एफ पॉजिटिव कॉन्वेक्स में, क्योंकि राइट साइड पर आकर के रेज मिलती है, और यहां पर लेफ्ट वाला फोकस यूज होता है, इसलिए फोकल लेंथ लेफ्ट में लेने की वजह से माइनस ली जाती है। ध्यान रखना साइन कन्वेंशन की कहानी, ठीक है। न्यूमेरिकल आने से पहले फॉर्मूले भी जरूरी हैं, तो भाई फॉर्मूले सुनो, फॉर्मूले सुनो। यहां पर यूज होता है लेंस फॉर्मूला। लेंस फॉर्मूला क्या है? लेंस फॉर्मूला है one by F is equal to one by V minus one by U. इसलिए मैंने इसको ऐसे याद करवाया था। मिरर में मैंने आपसे कहा था कि भाई बस यहां पे प्लस होता है, मिरर बन जाता है, हटा लेंस बन गया, देख रहे हो, कुछ भी आगे पीछे नहीं याद करना आपको, इसलिए one by V plus one by U mirror में याद करवाया था मैंने आपसे, ताकि एक बस प्लस की जगह माइनस लगाना और फॉर्मूला चेंज, फॉर्मूला बन गया लेंस फॉर्मूला। ऐसे ही मैग्निफिकेशन के लिए भी होता है सेम, वहां पर था माइनस वी बाई यू, यहां पर है we by you, और ये H I by H O तो वहां भी वैसा ही था, यहां भी वैसा ही है, सेम टू सेम, ठीक है ना। और आपको बताऊं टूल्स भी वैसे ही हैं, टूल्स भी सेम ही हैं। टूल क्या थे? अगर m की वैल्यू वन और जीरो के बीच में लाई करेगी तो डिमिनिश, अगर m की वैल्यू वन के बराबर है तो सेम साइज, अगर m की वैल्यू वन से बड़ी है तो एनलार्ज्ड, अगर m की वैल्यू पॉजिटिव हो तो वर्चुअल एंड इरेक्ट, और अगर m की वैल्यू नेगेटिव हो तो रियल एंड इन्वर्टेड। बिल्कुल वैसे ही है। टूल कहें कि वेपन कहें? बच्चे कह रहे हैं सर इनको वेपन्स बोलो आज के बाद। चलो भाई ठीक है, वॉरियर पढ़ रहे हो तो फिर वेपन बोल लेते हैं इसको, है ना। अब वॉरियर <laughs> पढ़ रहे हो तो वेपन बोल लेते हैं, है ना। तो उड़ान के अंदर तो हमने इसको टूल कहा था कि बच्चे भी टूल जैसे हैं, टूले मूले से बच्चे हैं, है ना। यहां पर थोड़े वॉरियर टाइप बच्चे हैं तो ठीक है भाई, वॉरियर वेपन ले लो तुम, है ना, ठीक है। हाँ गन्स, गन्स, हाँ सही है, सही, एम सिक्सटीन। चलो सवाल पर आते हैं, सवाल पर आते हैं। सबसे पहले आसान सवाल से शुरू करते हैं। An object is placed at a distance of 10 centimeter from convex lens of focal length 15 centimeter. Position बताइए और नेचर बताइए इमेज का। गिवन लिखो और आंसर बताओ। सबसे पहले यू, यू बोले तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस जो कि कितना 10 सेंटीमीटर, प्लस में लूं के माइनस में लूं, और कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ है 15 सेंटीमीटर, प्लस में लूं के माइनस में लूं। देखो यू तो माइनस में ही लेना होता है हमेशा, यू को लेके तो लड़ाई नहीं है, यू को लेके तो बहस ही नहीं है। एफ क्या लूं, प्लस या माइनस, जल्दी से बता दो। एफ क्या लूं, प्लस के माइनस, जल्दी बताओ। एफ क्या लूं, प्लस के माइनस, जल्दी बताओ। सही है भाई, सही है, सही है भाई, सही है, प्लस आएगा। कॉन्वेक्स लेंस है ना बेटा, राइट साइड वाला फोकस एक्टिव होता है, यहां से लाइट आएगी, राइट में मिलेगी आकर के, देख ले, देख भाई देख, ध्यान से देख, कॉन्वेक्स है ना, यहां से लाइट आ रही है, राइट में मिल रही है आकर के, राइट वाला फोकस एक्टिव है, इसलिए फोकल लेंथ पॉजिटिव। आपको वी निकालना है ना, और नेचर के लिए एम निकालना पड़ेगा, ठीक है। आओ करें calculate. One by F is equal to one by V minus one by U, क्योंकि लेंस फॉर्मूला है बेटा, तो गलती से प्लस ना लगा दियो यहां, मेरे से भी हो जाती है गलती, मैं आपकी बात नहीं कर रहा, मुझसे भी गलती हो सकती है यहां पर, है ना। तो इसलिए थोड़ा ध्यान आपने भी रखना है और मैंने भी रखना है। वन बाय प्लस का पंद्रह is equal to one by V minus minus का दस, माइनस माइनस हो गया प्लस, तो एक बटा पंद्रह is equal to one by V plus one by दस, सही है। इसे उठा के यहां पटक दो, एक बटा पंद्रह माइनस एक बटा दस is equal to one by V. LCM ले लोगे तो तीस ले लो, पंद्रह दूनी दस तीये, one by V. Calculation continues, दो में से तीन गया, minus one by thirty is equal to one by V, और वी निकल के माइनस तीस सेंटीमीटर बच्चे बहुत पहले निकाल चुके हैं, शाबाश।
बढ़िया। अब बारी आती है एम की, जिससे नेचर पता कर पाओगे आप। नेचर पूछा है ना इसने, नेचर पता कर पाओगे। तो एम होता है जी we by you, यहां पर वी है माइनस तीस और यू है माइनस दस, माइनस से माइनस कट गया, जीरो जीरो कट गया, थ्री आ गया। मेरे बच्चे एम की वैल्यू प्लस थ्री है क्या? एम की वैल्यू प्लस थ्री है क्या? क्या कहता है एम की वैल्यू प्लस थ्री? क्या कहता है एम की वैल्यू प्लस थ्री? एम की वैल्यू प्लस थ्री ये कहता है भाई कि मेरा एम वन से बड़ा है तो एनलार्ज्ड है ना, और एम पॉजिटिव है जी, एम पॉजिटिव होता है तो वर्चुअल भी है और इरेक्ट भी है, है ना। छठा केस है, बिल्कुल सही भाई, तालियां, अगर पकड़ लिया तो तालियां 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 तालियां, है ना। छठा केस है, बिल्कुल वर्चुअल भी है, इरेक्ट भी है और एनलार्ज्ड भी है, सही बात है, सिक्स्थ केस है ये। बढ़िया भाई बढ़िया। एक और सवाल लो। A convex lens produces a real and inverted image 2.5 times magnified at a distance of 25 centimeter from the lens. Calculate the focal length and the power of the lens. Power of the lens अभी आपको नहीं आती निकालनी, है ना, बाद में देखेंगे इसको। फोकल लेंथ तो निकालो सही, ठीक है। देखो क्या कह रहा है, कह रहा है कॉन्वेक्स लेंस है जो कि रियल और इन्वर्टेड इमेज 2.5 टाइम्स मैग्नीफाइड प्रोड्यूस करता है, मतलब गिवन में एम को ढाई लेना पड़ेगा, लेकिन प्लस का ढाई लू के माइनस का ढाई लू, आप बताओ, आप बताओ भाई। ढाई तो लेना, 2.5 टाइम्स तो लेना पड़ेगा, लेकिन प्लस का लू के माइनस का लू, जल्दी बोलो। त्रिशा राज सबसे पहले आंसर दिया, इताची, बस बढ़िया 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 बेटा, माइनस लेंगे। हथियार, टूल, वेपन याद करो, रियल इन्वर्टेड के लिए एम की वैल्यू माइनस ही होती है, है ना, एम की वैल्यू माइनस ही होती है, ठीक है ना। अच्छा फिर कह रहा है कि कॉन्वेक्स लेंस प्रोड्यूस कर रहा है एक इमेज को magnified at a distance of 25 centimetre from the lens, lens से 25 सेंटीमीटर पर, यानी वी है ये, है ना, और वी दिया हुआ है 25 सेंटीमीटर। मैं आपसे पूछना ही चाहता हूं, मैं आपसे पूछना ही चाहता हूं फिर से, फिर से, ये इमेज डिस्टेंस दिया हुआ है ना 25, ये इमेज डिस्टेंस है ना 25, ये माइनस में लूं कि प्लस में लूं? आपको अब केस याद करना पड़ेगा, कौन सा केस है ये जहां पर रियल इन्वर्टेड और एनलार्ज इमेज बनती है, रियल इन्वर्टेड एनलार्ज, कौन सा केस है ये? कहां रखना पड़ता है ऑब्जेक्ट, कहां रखना पड़ता है ऑब्जेक्ट रियल इन्वर्टेड एनलार्ज बनाने के लिए? रियल इन्वर्टेड एनलार्ज बनाने के लिए कहां रखना पड़ता है ऑब्जेक्ट? रियल इन्वर्टेड एनलार्ज बनाने के लिए कहां रखना पड़ता है ऑब्जेक्ट? F1 to F1 के बीच में। और आपकी इमेज कहां बनती है?
beyond two F two, यानी वी लोगे पॉजिटिव, वी लेना पड़ेगा पॉजिटिव, समझ रहे हो ना। ये ऑप्टिकल सेंटर है, ये ओरिजिन है, इससे राइट में इमेज है आपकी। इसीलिए बोला था न्यूमेरिकल करने हो और फील के साथ करने हो, मजे के साथ करने हो, तो केस याद होने चाहिए, केस पी रखे होने चाहिए। बोली थी कि नहीं बोली थी ये बात? तो केसों का काम आता है भैया, ऐसे ही सवाल सॉल्व नहीं होते हैं। वी को प्लस पच्चीस लेना पड़ेगा और माइनस ले लिया तो सब गलत, सारा कूड़ा कबाड़ा हो जाएगा माइनस ले लिया तो, ठीक है ना। फोकल लेंथ कैलकुलेट करनी है जी, उससे पहले यू तो निकाल लें। आओ, m is equal to होता है जी v by u, lens formula. तो m को लेंगे माइनस ढाई, v लेंगे प्लस पच्चीस और u निकल के आ जाएगा। U ऊपर पच्चीस अपॉन में माइनस ढाई नीचे, पॉइंट हटाया, टेन ऊपर आया, पच्चीस से पच्चीस कट गया, u निकल के आया माइनस का टेन सेंटीमीटर। क्या u माइनस में ही आना चाहिए कि नहीं? क्या u माइनस में ही आना चाहिए कि नहीं? आना चाहिए, आ रहा है, तो ये सेंस बनती है। इसलिए साइन कन्वेंशन इंपॉर्टेंट होती है, ताकि सेंस बने, है ना। तो u माइनस टेन आना भी चाहिए और आ भी रहा है, इससे बड़ी तालियां क्या बजाएं, है ना। खुद के लिए इससे बड़ी तालियां क्या बजाएं भाई, u माइनस में टेन होता ही है। फोकल लेंथ निकालने के लिए लगाना पड़ेगा lens formula, one by F is equal to one by V minus one by U. One by F is equal to V को क्या रखूं, क्या था v, v v v v v पच्चीस है, प्लस का पच्चीस है, और माइनस ये कितना है, माइनस का टेन है, माइनस माइनस प्लस, तो one by F is equal to एक बटा पच्चीस प्लस एक बटा दस, पच्चीस और दस पचास ले ले, दूनी पंजे सात बटा पचास, हाँ की ना। तो एफ आ गया पचास बटा सात सेंटीमीटर, है ना, है ना, ठीक है, सही है, सेवन पॉइंट वन फोर, हाँ यही है, है ना, सेवन पॉइंट वन फोर। अच्छा एक बात और बताओ, क्या फोकल लेंथ पॉजिटिव में ही नहीं आनी चाहिए थी क्या? बोलो, क्या फोकल लेंथ को पॉजिटिव ही आना चाहिए था क्या? हाँ या ना? आना चाहिए था ना। कॉन्वेक्स लेंस है ना बेटा, और कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ पॉजिटिव में होनी चाहिए, और ये आ रही है, इसका मतलब चीजें वेरीफाई हो रही हैं। ऐसा सवाल करना जरूरी है, ऐसे सवाल करने से कॉन्फिडेंस बढ़ता है कि भाई जो हम पढ़ रहे हैं, जो हम सीखे हैं, जो हम समझ रहे हैं, वो ठीक समझ रहे हैं, है ना। तो एक रिवर्स इंजीनियरिंग वाला सवाल करना भी जरूरी है भाई, ठीक है। अच्छा, होमवर्क है आपके लिए, क्लास खत्म होगी तो आपने करना है, ये भी होमवर्क है, ये भी होमवर्क है, दो होमवर्क देके जा रहा हूं आपको, ठीक है। और लास्ट टॉपिक पर चलते हैं, लास्ट टॉपिक का नाम है पावर ऑफ द लेंस, ठीक है जी।
पावर ऑफ द लेंस का मतलब क्या होता है? लेंस की ताकत। लेंस की ताकत किस चीज में है? लेंस की ताकत क्या और दो चार लेंसों को पीट देने में है क्या? कि लेंस बड़ा ताकतवर है, चार पांच लेंस को तो पीट ही देता है। अरे नहीं भैया, लेंस की ताकत है उसकी कन्वर्जेंस में और डाइवर्जेंस में। सीधी बात बताएं तो, है ना, कि लेंस किस हद तक कन्वर्ज कर सकता है और किस हद तक डाइवर्ज कर सकता है। आओ सुनो भाई, एक लेंस है, एक लेंस है वन, ठीक है, जिस पर अगर पैरेलल लाइट फेंकी जाए ना तो ये यहां ला करके कन्वर्ज करता है, इस पॉइंट पर लाके कन्वर्ज करता है, ठीक है ना। और एक लेंस है, एक लेंस है जिस पर अगर पैरेलल लाइट फेंकी जाए, यह है लेंस नंबर दो, इस पर अगर पैरेलल लाइट फेंकी जाए तो ये ना नजदीक में कन्वर्ज कर देता है। तो आप बताओ दोनों में से कौन ज्यादा ताकतवर है? दोनों में से कौन ज्यादा ताकतवर है, पहला या दूसरा? दोनों में से कौन ज्यादा पावरफुल है? दोनों में से किसकी पावर ज्यादा है, टू की या वन की? देखा, कंफ्यूजन है बच्चों को। कुछ बच्चे वन भी लिख रहे हैं, टू ज्यादातर लिख रहे हैं और कुछ बच्चे वन भी लिख रहे हैं, है ना। इसका मतलब कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। जो बच्चे वन लिख रहे हैं उनका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। टू वाला राइट आंसर है बेटा, वन वाला गलत है। वन, वन कमजोर है। पता कैसे कमजोर है? देखो आप मुझे बताओ, सीधी आती रे को, सीधी आती रे को ये ज्यादा मोड़ पाया या ये ज्यादा मोड़ पाया? कौन ज्यादा मोड़ पाया? सर ये कैसे पता करे कौन ज्यादा मोड़ पाया? अरे एंगल देखना, लगा जूम कर, जूम करके देख कौन ज्यादा मोड़ पाया। देख देख, ये रे सीधी जा रही थी लेकिन इतने एंगल से मुड़ गई, ये रे भी सीधी जा रही थी लेकिन इतने एंगल से मुड़ी। किसका एंगल बड़ा है खुद बताओ। ये तो होगा कोई तीस डिग्री एंगल, और ये क्या है? ये है भाई कोई सत्तर डिग्री का एंगल। देख रहे हो किसने ज्यादा मोड़ा बेटा? बताओ बताओ, ऊपर वाले ने ज्यादा मोड़ा कि नीचे वाले ने ज्यादा मोड़ा? नीचे वाले ने ज्यादा मोड़ा, मतलब ज्यादा ताकतवर ये है नीचे वाला। समझ गए? समझ गए ना? और आपको पता है पैरेलल आती रे को लेंस जहां भी मोड़ दे, बात को ध्यान से सुनना भाई, डेफिनेशन निकल के आने वाली है, डेफिनेशन निकल के आने वाली है, बात को ध्यान से सुनना। पैरेलल आती रे को लेंस जहां भी मोड़ पाए उस पॉइंट को कहते हैं फोकस। तो इसका फोकस यहां है और इसका फोकस यहां है। एफ टू, एफ टू पे मोड़ता है ना, एफ टू वहां है, है ना। तो भाई ऑप्टिकल सेंटर से एफ टू तक के डिस्टेंस को कहते हैं फोकल लेंथ। ऑप्टिकल सेंटर से एफ टू तक के डिस्टेंस को कहते हैं फोकल लेंथ। हाँ जी, पावर किसकी ज्यादा है? नीचे वाले की पावर ज्यादा है, तो इसकी फोकल लेंथ का साइज तो देख बहुत कम है, है ना, और इसकी पावर तुमने बोली कि कम है, और फोकल लेंथ का साइज देख ज्यादा है, यानी पावर और फोकल लेंथ इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, इवन ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं। Power is equal to one by F, formula बन गया। समझ में आया क्या? समझ में आया कॉन्सेप्ट क्या है? जिसकी पावर कम है वो दूर कन्वर्ज करता है, जिसकी पावर ज्यादा है वो पास में कन्वर्ज करता है। छोटी फोकल लेंथ पर ही कन्वर्ज कर दिया, इसको लंबी फोकल लेंथ लेनी पड़ी कन्वर्ज करने के लिए। ये एक अच्छा लेंस नहीं माना जाएगा, ये तगड़ा है, ये कमजोर है। समझे बात को? तो पावर और फोकल लेंथ में कैसा रिश्ता है? इनवर्स रिश्ता है। जिसकी फोकल लेंथ ज्यादा है ताकत उसमें कम है। समझ गए? आग लगा दो, अगर फील के साथ बात समझ में आई तो आग लगा दो, है ना। ये कम मोड़ पाया बेटा, रिपीट कर रहा हूं, ये कम मोड़ पाया, ये ज्यादा मोड़ पाया, ये ज्यादा ताकतवर है, ये कम ताकतवर है, है ना। ये इसने दूर का ही कन्वर्ज किया, इसने तो पास ही में कन्वर्ज कर दिया, है ना। फील आई तो आग लगा दो एक बार। ये पावर की फील है, ये पावर ऑफ द लेंस की फील है। जिसकी फोकल लेंथ ज्यादा पावर उसकी कम, तो P is equal to one by F formula है। लेकिन इसमें एक पेच है, इसमें गड़बड़ है। गड़बड़ पता क्या है? गड़बड़ ये है कि ये जो फॉर्मूला बनाया गया है ना, ये बनाया गया है एसआई यूनिट के हिसाब से, और आपको पता है फोकल लेंथ एक डिस्टेंस है और इसकी एसआई यूनिट होती है मीटर, तब पावर की यूनिट हो, होगी डायप्टर। पावर की यूनिट को डायप्टर कहते हैं। देखो ये देखो यूनिट क्या है इसकी, dioptre, D I O P T R E, dioptre, है ना। शॉर्ट में लिखते हैं डी, कैपिटल में डी, समझ गए ना। तो मैंने एक फॉर्मूला और बना रखा है, क्योंकि फोकल लेंथ जनरली सेंटीमीटर में होती है, हाँ या ना? फोकल लेंथ जनरली किसमें होती है? सेंटीमीटर में ना। तो इसलिए एक फॉर्मूला और बच्चा याद करेगा, हंड्रेड बाय एफ, कन्वर्ट ही कर दिया इसको। भाई मीटर कन्वर्ट कैसे होता है? मल्टीप्लाई करके ना, तो बस ऊपर ले गए हंड्रेड अपॉन में एफ, अब सेंटीमीटर में रखो, ऑलरेडी कन्वर्टेड ही है ये, है ना। समझे बात को? तो ये दोनों फॉर्मूले आपने ध्यान रखने हैं बेटा। मीटर के लिए वन बाय एफ लगाना है और सेंटीमीटर में दे रखा हो तो हंड्रेड बाय एफ लगा के सीधा कैलकुलेशन हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है ना। एक बात और ध्यान रखना बेटा, फोकल लेंथ जिस साइन में होती है पावर भी उसी साइन में होती है। आपको पता है कॉन्वेक्स की फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है, कॉन्केव की फोकल लेंथ नेगेटिव होती है, है ना। तो इसकी पावर भी पॉजिटिव में और इसकी पावर भी नेगेटिव में होती है, ध्यान रखना बेटा इस बात का, ठीक है। जिस साइन में फोकल लेंथ होगी उसी साइन में पावर होती है, ठीक है। जिस साइन में फोकल लेंथ उसी साइन में क्या होती है, पावर होती है, ठीक है। और बाकी पावर ऑफ द लेंस की परिभाषा मैंने आपको समझाई दी, लेंस की एबिलिटी कितनी है कन्वर्ज करने या डाइवर्ज करने की, है ना, थ्योरी है, ठीक है। आइए सवाल करते हैं इस पर।
देखो भाई, एक आई स्पेशलिस्ट है, उसने प्लस 4.5 डायप्टर के ग्लासेस लगाने के लिए किसी पर्सन को कहे, ठीक है ना। तो आपको बताना है क्या नेचर है लेंस का और क्या फोकल लेंथ है लेंस की। एक बात बताओ बेटा, अगर पावर प्लस में होती है तो फोकल लेंथ भी प्लस में होती है, हाँ कि ना? फोकल लेंथ प्लस कौन से लेंस में होती है बताओ? शाबाश, बढ़िया, पहले से आंसर दे दिया आपने, कॉन्वेक्स में। और कॉन्वेक्स का नेचर क्या है? कॉन्वेक्स तो नाम है। देखो what is the nature of lens का मतलब है कॉन्वेक्स की हरकतें, कॉन्वेक्स की आदत, नाम नहीं पूछ रहा। अगर वो बोलता ना नेम, नेम, तो हम बोलते फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है कॉन्वेक्स की, तो नेम क्या हो गया? कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। लेकिन उसने पूछा नेचर, उसने पूछा हैबिट बताओ, इसकी हैबिट है इकट्ठा करने की, हम बोलेंगे इसका नेचर है कन्वर्जिंग। समझे बात को? कन्वर्ज करता है, इकट्ठी करता है बेटा, है ना। कॉन्वेक्स लेंस इकट्ठी करता है, ऐसे लाइट आती है ना, ऐसे लाइट आती है ना, ऐसे इकट्ठी कर देता है, इकट्ठी कर रहा है, एकत्र कर रहा है एक पॉइंट पर, ठीक है ना। अच्छा, अब बारी आती है न्यूमेरिकल करने की। बोल रहा है फोकल लेंथ निकालो, ले भाई P is equal to one by F लगाओ अगर मीटर में निकालनी हो तो, लेकिन हमारी आदत है सेंटीमीटर में काम करने की, तो हम सेंटीमीटर में निकाल लेते हैं, क्या दिक्कत है। पावर है जी 4.5 is equal to 100 upon में एफ, एफ गया ऊपर साढ़े चार आया नीचे, 100 डिवाइड बाय साढ़े चार, है ना। अब ये जो आंसर निकल के आएगा ये अपने आप ही सेंटीमीटर में निकल के आएगा, कैलकुलेट कर लोगे आप, ठीक है ना। क्या आ रहा है? 22 सेंटीमीटर, ठीक है, 22 सेंटीमीटर आ रहा है, है ना। मीटर में भी लिख सकते हो आप इसको, जैसा लिखना चाहो लिख दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। हाइपरमेट्रोपिया है इसको, मायोपिया नहीं है, हाइपरमेट्रोपिया है इसको, है ना। कॉन्वेक्स लेंस यूज कर रहा है, ठीक है। लो, power of a lens of a myopic person is इतना, calculate the focal length of lens. तो भाई होमवर्क है आपके लिए, है ना, ये अभी भी कर सकते हो आप, लगे हाथ, लगे हाथ कर लो। P is equal to minus three point seven five dioptre है जी, तो फोकल लेंथ निकालनी है जी, तो P is equal to hundred by F होती है जी, लेकिन किसमें, सेंटीमीटर में। तो पावर क्या है, minus three point seven five is equal to hundred by F, तो एफ निकाल लोगे hundred divide by minus three point seven five, तो माइनस में जो भी आंसर आएगा सो आएगा, और सेंटीमीटर में उसको आप आगे लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक बात है, है ना। जो भी आएगा 32 आ रहा ठीक है, ठीक है, जो भी आ रहा ठीक है, है ना। अच्छा, अब बात करते हैं कॉम्बिनेशन की, है ना। ये टॉपिक का नाम है कॉम्बिनेशन।
कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज। और अच्छा टॉपिक है, मस्त टॉपिक है, कुछ नहीं है इसके अंदर, बहुत सिंपल है। देखो मान लो मेरे पास एक लेंस है कॉन्वेक्स, उससे बिल्कुल चिपका चिपकी मैंने एक कॉन्केव रखा हुआ है, उससे बिल्कुल चिपका चिपकी मैंने एक और कॉन्वेक्स रखा हुआ है, और उससे भी एक बिल्कुल चिपका चिपकी एक और कॉन्वेक्स, यानी बिना स्पेस दिए साथ के साथ कॉन्टेक्ट में रखे हुए हैं, है ना। तो ये चार लेंस है टोटल, P1, P2, या 1 2 3 4 लिखता हूं अभी इसको, है ना, 1 2 3 4, ठीक है। P1 है कॉन्वेक्स तो पॉजिटिव में 3 डायप्टर है मान लो, P2 है कॉन्केव तो कॉन्केव की पावर और फोकल लेंथ दोनों माइनस में होती है तो माइनस टू पॉइंट फाइव डायप्टर है मान लो। जो P3 है, है ना, वो प्लस का 2 डायप्टर है, है ना, और जो P4 है, है ना, वो प्लस का 1.5 डायप्टर है। और आपसे पूछा है इस पूरे कॉम्बिनेशन की टोटल पावर बता और टोटल फोकल लेंथ बता। मान लो ये दो चीजें पूछी हैं आपसे, ठीक है, तो क्या करोगे, तो क्या करोगे? देखो बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है। पावर टोटल करने के लिए आपने सब पावर को एरिथमेटिकली ऐड कर देना है, जितनी हो ना सबको रख दो, सीधा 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 सबको रख दो, ठीक है ना। तो P1 कितना है भाई, P1 कितना है, प्लस थ्री, अच्छा। P2 कितना है, P2 है माइनस ढाई, ओके ओके। P3 कितना है, P3 है प्लस टू, अच्छा जी। और P4 कितना है, P4 है प्लस डेढ़, ओके। तो भाई 3 और 2 हो गया 5, एक हो गया 6, साढ़े छह, तो प्लस में साढ़े छह है और माइनस में ढाई है, है ना। तो 6 में से 2 गए, आंसर आ गया 4 डायप्टर, वो भी प्लस का, ठीक बात है। तो पावर आ गई 4 डायप्टर प्लस की, सही है एकदम, बिल्कुल ठीक दे रहे हो आप आंसर, है ना। और फोकल लेंथ निकाली जाए तो फोकल लेंथ होती है power divide by F, sorry 100 divide by F. तो पावर है बेटा 4, 4 is equal to 100 by F, है ना। तो एफ निकल के क्या आ गया बेटा, 100 बाय 4, यानी कटा तो 25। तो फोकल लेंथ कितनी आ गई बेटा, 25 centimetre is the focal length, और इसी को हम लोग बोलेंगे net focal length, total focal length. ये थी टोटल पावर, समझ गए, समझ गए। टोटल, टोटल पावर निकल जाएगी, टोटल फोकल लेंथ निकल जाएगी, उसी को रख लियो फॉर्मूले में, क्या दिक्कत है, क्या ही दिक्कत है भैया, है ना। तो ये भी हो जाएगा अब तो सवाल, क्या सवाल है ये, ये क्या सवाल है, आओ करते हैं इसको। कह रहा है दो पतले पतले लेंस हैं, एक प्लस ढाई एक माइनस डेढ़, are placed in contact, calculate their power of the combination और फोकल लेंथ। तो पावर ऑफ द कॉम्बिनेशन निकालते हैं, पी टोटल प्लस का ढाई माइनस का डेढ़, कितना आ गया, दो में से एक गया, एक बचा, आधे में से आधा कट गया, तो प्लस का 1 डायप्टर आया। ये टोटल पावर है। और फोकल लेंथ निकालनी हो तो हंड्रेड बाय एफ, ये वन है ना भाई, तो हंड्रेड बाय एफ, एफ निकल के आ गया सौ सेंटीमीटर या फिर वन मीटर, जो मर्जी बोल लो, या सौ सेंटीमीटर बोल लो या वन मीटर बोल लो, दोनों ही आंसर है इसके, कोई दिक्कत वाली बात। सर सेंटीमीटर में क्यों होता है? बेटा कन्वीनियंस है आपकी, चाहो तो मीटर में ले लो, मैंने तो दोनों फॉर्मूले दे दिए, ठीक है ना। जनरली सेंटीमीटर के अंदर होती है, ठीक है ना, प्रैक्टिकल बात कर रहा हूं मैं तो, होमवर्क है, है ना, तो ज्यादा होमवर्क नहीं दिया, तीन चार सवाल होमवर्क में दिए बस, ठीक है, तो कर लेना इसको और कमेंट सेक्शन के अंदर आंसर करने हैं आपने, ठीक है। तो भाई मेरे हिसाब से लाइट के अंदर कोई भी ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं होगा जो कि हमने बिना प्रैक्टिस के छोड़ दिया हो, है ना। बेशक से हम लोग क्वेश्चन जितने भी ला पाए, है ना, विस्तार में हम लोगों ने उसको, उसके ऊपर चर्चा करी है, लंबी चौड़ी चर्चा हर एक पर करी है। पीछे जो ये नोट्स लिखे गए हैं, अगर ये नोट्स आपको चाहिए तो भाई नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है, वहां से आप जाकर के pw app पर पहुंच जाओगे। वॉरियर बैच फ्री में चलता है, जैसे चल रहा है यूट्यूब पर, है ना, तो आपको इसका जो पीडीएफ है वो अपलोड हुआ हुआ मिलेगा आज की डेट के नीचे Physics में जाकर के आप ढूंढ सकते हो लाइट में, ठीक है। हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कैसा लगा ये वॉरियर का सेशन जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर, जैसा कि आप हमेशा बताते ही हैं और ढेर सारा प्यार देते हैं हर एक टीचर को Physics Wallah के, है ना। तो भाई चलें चलें आज के लिए, आज के लिए केवल इतना ही। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास के अंदर एक और धुआंधार, धमाकेदार, शानदार चैप्टर के साथ, बिल्कुल इसी तरीके से इसी जोश के साथ हम लोग मिलेंगे फिर से एक बार। तब तक के लिए take care, tata, bye bye.